Hello guys, hello my dear lovely students, कैसे हैं आप लोग? I hope you guys are doing great और आशा करता हूं कि आप सभी का हेल्थ काफी अच्छा होगा। Welcome back once again to an very important and exciting another chapter of engineering mechanics. As you know that अभी हम लोग Engineering mechanics को स्टडी कर रहे हैं एंड आज के इस पर्टिकुलर लेक्चर में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं फ्रिक्शन के बारे में। मैं आज एक सिंगल लेक्चर में फ्रिक्शन का कंप्लीट जो आप लोग का थ्योरी है वो टोटल एक्सप्लेन कर दूंगा। ये लेक्चर जितना बड़ा हो, जब तक पूरा का पूरा कंप्लीट आप लोग का फ्रिक्शन कंप्लीट ना होगा तब तक ये लेक्चर चलते हुए रहेगा। तो आप लोग को एक सिंगल लेक्चर में फ्रिक्शन का सभी चीज पता चल जाएगा जहां से आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनता है। और एक मैं चीज आपको बता देता हूं, Engineering mechanics में अगर इंपॉर्टेंट कहा जाए टॉपिक्स तो दो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है जहां से क्वेश्चन हर बार देखने को मिलता है, हर एक एग्जाम में लगभग लगभग देखने को मिलता है। वो आप लोग का फर्स्ट फोर्स सिस्टम जिसको हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं एंड आपका फ्रिक्शन। ये दोनों का दोनों चैप्टर बोलो या फिर टॉपिक बोलो, ये दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट आप लोग का चैप्टर या टॉपिक है, because यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिलता ही मिलता है, राइट। इसके अलावा अगर आप इस चैप्टर को कंप्लीट कर लोगे तो और कई सारा अगर आप देखते हो ना न्यूमेरिकल वगैरह में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है, because friction से रिलेटेड कई सारा न्यूमेरिकल भी पूछा जाता है, इजी भी और थोड़ा मीडियम लेवल का भी और कुछ टफ लेवल का भी, तो न्यूमेरिकल में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है, राइट। तो हम लोग समझेंगे इससे थ्योरी क्वेश्चन भी बनता है, वन लाइनर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की तरह, एंड कुछ न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी बनता है। तो यानी दोनों लिहाज में ये काफी इंपॉर्टेंट आप लोग के लिए हो जाता है टॉपिक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फ्रिक्शन को समझना, है ना। मैं यहाँ पे कंप्लीट बताऊंगा, A to Z बताऊंगा, तो आप लोग को बने रहना है। लेक्चर थोड़ा बड़ा होगा तो आप लोग आराम से इसको देखिएगा, है ना। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखो सबसे पहले क्या कहा गया है, मैं यहाँ पे बता रहा हूँ कि फ्रिक्शन आखिर जनरेट कब होता है, फ्रिक्शन होता क्या है, उसका डेफिनेशन पहले जानना पड़ेगा कि सर आखिर फ्रिक्शन बोलते क्या है। वैसे देखो फ्रिक्शन मीन्स होता है घर्षण, हिंदी में क्या होता है, घर्षण होता है। और ऐसा कोई भी स्टूडेंट नहीं होगा जिनको नहीं पता होगा कि फ्रिक्शन क्या होता है, घर्षण क्या होता है। आपको पता है कि जब दो ऑब्जेक्ट आपस में टच करता है, फिजिकल कॉन्टेक्ट में आता है, तो उसके वजह से एक बॉडी अगर मूव करना चाहता है तो दूसरा बॉडी उसको अगेंस्ट में लगता है, उसको रोकना चाहता है, उसी को घर्षण कहते हैं, उसी को फ्रिक्शन कहते हैं। और ये आप लोग 8 9 10 है ना, 11 12 5 6 से ही पढ़ना स्टार्ट कर दो फ्रिक्शन के बारे में थोड़ा थोड़ा, है ना, राइट। हम लोग पढ़ते हैं लॉज ऑफ मोशन, जब पढ़ते हैं न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन, उसमें पढ़ते हैं घर्षण के बारे में, फ्रिक्शन के बारे में, अपोज करता है, every action is equal and opposite reaction, है ना, तो वो तो रिएक्शन होता है, लेकिन कहीं ना कहीं उसमें हम लोग पढ़ते हैं फ्रिक्शन के बारे में, वो तो थर्ड लॉ ऑफ मोशन हो गया, वो अलग चीज हो गया, ठीक है। तो बात यहाँ पे क्या करेंगे, अगर मैं फ्रिक्शन को डिफाइन करना चाहूंगा तो फ्रिक्शन क्या होता है, when two body are in contact, जब भी मेरा कोई दो बॉडीज, दो ऑब्जेक्ट, दो सरफेस कॉन्टेक्ट में आता है, have a tendency to oppose और resist any motion between the two surface. जब भी दो बॉडी, है ना, दो बॉडी कॉन्टेक्ट में आता है तो टेंडेंसी रहता है मोशन को, उसके गति को रोकने का, रेजिस्ट करने का या अपोज करने का, रोकने का, बिटवीन two surfaces. दो सरफेस के बीच में मोशन को रोकने का ट्राई करता है। जैसे कि अगर मैं बोलूंगा कैसे, एग्जांपल के तौर पे मैं ले लेता हूं, कैसे, सपोज करना कि मेरे पास क्या है इस तरह का, देखो ये मेरे पास एक जो ऑब्जेक्ट है, ये एक ऑब्जेक्ट है ये। अब मैं इस मोबाइल को अगर ऐसे ऐसे करना चाह रहा हूं ना, तो जितना स्पीड से होना चाहेगा ये होने नहीं देगा, कहीं ना कहीं ये कहीं ना नीचे वाला रोकेगा। अगर मैं उसको फिक्स रखता हूँ, नीचे वाला को फिक्स रखता हूँ, ऊपर वाले को मोशन कराता हूँ, तो ये नीचे वाला ऊपर वाले के मोशन को रोकना चाहेगा। और ये दोनों सरफेस के बीच में लग रहा है, इन दोनों के सरफेस के बीच में लग रहा है, तो दोनों सरफेस के बीच में एक रेजिस्ट या अपोज कर रहा मोशन को, इसी रेजिस्टेंस को, ये जो रोक रहा है मोशन को, मूवमेंट को जो रोक रहा है, उसी को हम लोग फ्रिक्शन कहते हैं। उसी को क्या कहा जाता है? फ्रिक्शन कहा जाता है। तो क्या समझे सिंपल कि सर मेरा फ्रिक्शन जो होता है वो एक टेंडेंसी होता है, है ना, एक टेंडेंसी होता है अपोज या रेजिस्ट करने का किसी भी मोशन को। जब दो बॉडी आपस में फिजिकल कॉन्टेक्ट में आता है और सरफेस में मोशन करना चाहता है तो रोकता है, राइट। इसी रेजिस्ट जो करता है, रोकता है, उसी को हम लोग फ्रिक्शन कहते हैं। नाउ अब बारी आता है सर इसके टाइप्स के बारे में जानना, कितना टाइप का पाया जाता है। वैसे तो अगर मैं टाइप्स के बात करूं तो कई तरह टाइप्स आता है, सबके बारे में डिस्कस करेंगे, लेकिन अगर बेसिक कहा जाए तो दो तरह होता है। मेनली इसको दो भाग में डिवाइड करा जाता है, एक हो जाता है स्टैटिक फ्रिक्शन, एक हो जाता है काइनेटिक फ्रिक्शन। स्टैटिक मीन्स क्या होता है, जब कोई बॉडी रुका हुआ रहता है, है ना, तो जब बॉडी रुका हुआ रहता है तब भी उसमें फ्रिक्शन लगता है, उसको कहते हैं स्टैटिक फ्रिक्शन। काइनेटिक कब, जब बॉडी मोशन करने लगता है तब जो फ्रिक्शन लगता है उसको कहते हैं काइनेटिक फ्रिक्शन। स्टैटिक फ्रिक्शन को पहले समझते हैं क्या कहा गया है। Friction which act such that the body will remain at rest, मतलब फ्रिक्शन का पावर इतना ज्यादा है, फ्रिक्शन का वैल्यू इतना ज्यादा है कि बॉडी को मोशन करने ही नहीं दे रहा है, बॉडी को मूवमेंट होने ही नहीं दे रहा है। इसको आप ऐसे समझो, जैसे मान लो मैं दो ही फोन ले लेता हूं, मेरे पास एक स्मार्टफोन है और मेरे पास दो स्मार्टफोन है। अब मैं एक के ऊपर एक रख दिया ना, एक आईफोन है एक सैमसंग है, ऐसे मैंने रख दिया। अब रख दिया इन दोनों को। अब मैं क्या कर रहा हूं, मान लेते हैं ऐसे करके पकड़ा, अब मैं इस तरह से इसको धकेल रहा हूं, लेकिन देखो ये मूव हो रहा नहीं मूव हो रहा। It means इसमें जो फ्रिक्शन है वो बहुत ज्यादा है। फ्रिक्शन का वैल्यू जो रोक रहा हूं, जैसे मैं इधर से अगर लगा रहा हूं फोर्स, ये जो मैं मान लेते हैं ये पेन से धक्का लगा रहा है, ये क्या है मेरा फोर्स है। तो फ्रिक्शन किधर लग रहा, फ्रिक्शन जस्ट अपोजिट लग रहा, इस डायरेक्शन में लग रहा है फ्रिक्शन। तो फ्रिक्शन का वैल्यू इतना ज्यादा है, मैं जितना लग रहा हूं, मान लो मैं अभी लगा रहा हूं, मान लेते हैं 10 किलो न्यूटन का, इधर से मान लो जैसे मैंने कहा ना, एक नीचे वाला मेरा सैमसंग का फोन है और ऊपर में एक मेरा आईफोन का है, ऊपर में लगा रहे हैं हम लोग पी फोर्स, तो यहाँ जो मेरा फ्रिक्शन फोर्स लग रहा है, ये फ्रिक्शन फोर्स मेरा यहाँ पे ज्यादा है then the load applied. तो फ्रिक्शन फोर्स का वैल्यू ज्यादा है, ये मेरा क्या है, this is your friction force. तो फ्रिक्शन फोर्स का मेरा वैल्यू ज्यादा है अप्लाइड लोड के, अप्लाइड लोड के, इसी के वजह से बहुत ज्यादा है, इसी के वजह से यहाँ पे ये मूवमेंट हो ही नहीं रहा है। समझ गए मेरी बात की नहीं? और सेकंड जब बात करेंगे काइनेटिक फ्रिक्शन, ये कहता है friction which act during the motion of the body. जब कोई मेरा बॉडी है ना मोशन करता, गति करता है, तब भी फ्रिक्शन लगता है, उस फ्रिक्शन को हम लोग बोलते हैं काइनेटिक फ्रिक्शन। और याद रखना ये कब बात कर रहा है, देखो इस तरह से, अब मैं इसको मोशन करवा रहा हूं, अब देखो इसको कैसे करे, ये देखो मोशन करते हुए जा रहा है ना, आगे जा रहा, आगे जा रहा, आगे जा रहा, आगे जा रहा, आगे जाते जा रहा है। क्या तब भी ये जब मोशन कर रहा तब क्या फ्रिक्शन लग रहा है? तब भी फ्रिक्शन लग रहा है, तब भी फ्रिक्शन लग रहा है, लेकिन फ्रिक्शन बहुत ही कम होता है। वो फ्रिक्शन क्या होता है, बहुत ही कम होता है, राइट। तो यानी कि क्या बोलेंगे कि ड्यूरिंग the kinetic friction का बात करेंगे, इस टाइम पे जो मेरा फ्रिक्शनल फोर्स होता है वो बहुत ही कम होता है, है ना। ज्यादा मेरा क्या होता है, ऑब्वियसली बात है, ज्यादा मेरा अप्लाइड लोड होता है। जो मेरा ये अप्लाइड लोड है, है ना, ये मेरा अप्लाइड जो लोड मेरा है, लोड है या अप्लाइड फोर्स बोलो, ये मेरा ज्यादा है than the frictional force, than the friction force. Friction force से ज्यादा, तभी तो ज्यादा हुआ, तभी तो इधर मूवमेंट करने लगा, नहीं तो वो मूवमेंट कर ही नहीं पाता। इस बात का ध्यान आप लोग को रखना है। याद रखना जो स्टेटिक फ्रिक्शन होता है ना, static friction is always greater than the kinetic friction. Static friction जो होता है, अगर कोई बोलेगा कि सर स्टेटिक फ्रिक्शन और काइनेटिक फ्रिक्शन में बड़ा कौन होता है, static friction is always always very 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 greater than kinetic friction. क्योंकि कोई बॉडी जब रुका हुआ रहता है ना, तब उसको मोशन करवाने के लिए बहुत मेहनत करना पड़ता है, यानी ज्यादा फोर्स लगाना पड़ता है। एक बार जब मोशन हो जाता है ना, फिर इजीली चलने लगता है। आप ट्राई करना कोई चीज को, कोई चीज अगर रखा हुआ आपके हाथ में, कोई चीज अगर मेरे हाथ में रखा हुआ, जैसे रफ सरफेस ले लेते हैं, ये आपके सरफेस कॉन्टैक्ट पे डिपेंड करता है, एरिया पे डिपेंड नहीं करता है। कॉन्टैक्ट, मेरा सरफेस कॉन्टैक्ट कैसा है, रेगुलर है या इनरेगुलर है, यानी रफ है या स्मूथ है, उस पर डिपेंड करता है। तो मेरा हाथ थोड़ा रफ रहता है, ऑब्वियसली बात है, क्योंकि इसमें भी देखोगे ग्रिप जैसा कटिंग कटिंग रहता है ना, जैसा आपके चप्पल में रहता है, टायर्स में रहता है, क्योंकि वो क्या करता है, रेजिस्टेंस प्रोवाइड करता है। तो इसके ऊपर मैं अगर फोन रख देता हूँ तो ये ज्यादा और मेरा फोर्स देखो कितना लगा रहे हैं, लेकिन ये मोशन मेरा नहीं कर रहा। लेकिन एक बार जब मोशन कर जाता ना, फिर ज्यादा फोर्स अप्लाई नहीं करना पड़ेगा। कहने का मतलब क्या है कि अभी मान लो कोई बॉडी इस तरह से है जो जमीन के साथ इस तरह फिक्स है, तो स्टार्टिंग जब आप फोर्स अप्लाई कर रहे हो ना, फोर्स जो आप लोग पी लगा रहे हो लोड, उसको मैं अप्लाइड फोर्स बोल देता हूं। अप्लाइड फोर्स अगर मान लो 20 किलो न्यूटन का लगाएं, जैसे ही ये बॉडी अब मेरा मोशन करने लगा, यानी अब ये बॉडी मेरा मोशन कर रहा, धीरे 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 ये मोशन कर रहा, उस समय पे अब आपको 20 किलो न्यूटन लगाने का जरूरत नहीं है, हो सकता है उससे कम, आपका 15 में ही काम चल जाए, 16 में ही काम चल जाए, 10 में ही काम चल जाए। मतलब कि जितना आपने स्टार्टिंग में लगाया ना फोर्स, उससे कम पे ही आपका काम चल जाता, बॉडी मोशन करने लगता, कंटिन्यूअस, है ना, कंटिन्यूअस।
कंटिन्यूअस मोशन करते रहता है। क्यों? क्योंकि स्टार्टिंग में जो फ्रिक्शन फोर्स होता है ना वो बहुत ज्यादा होता है, वो बहुत ज्यादा होता है। हो सकता है फ्रिक्शन फोर्स मेरा 30 तक था इसलिए हालत खराब आपका हो गया, वैसे 20 तक ही रहेगा, ऑब्वियसली बात है। अगर ये 20 में मोशन करने लगा, मान लेते हैं यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे इसका कितना था, सपोज करो 19 किलो न्यूटन तक था, इस तरह मान लो। जैसे ये 20 हुआ आपका मोशन कर गया, समझ गए। 20 से कम अगर लगता तो बॉडी रुका हुआ रहता, लेकिन 20 इसका फ्रिक्शन फोर्स है, अगर जैसे 20 लगा मोशन कर गया। लेकिन ये एक बार जब गति कर गया ना उसके बाद ये उतना लगाने का जरूरत नहीं, अब कम कम फोर्स में ही चल जाएगा। ये कभी आप ट्राई करना ना, कोई अगर पत्थर या कोई भारी भरकम सामान रखा हुआ लोहा का, उसका पहले जैसे गैस सिलेंडर हो गया, गैस सिलेंडर घर का होता है ना, गैस सिलेंडर को कभी क्या करना, ट्राई करना, उसको नीचे में, जैसे कभी कभार क्या होता है हम लोग गैस सिलेंडर को अगर ले जाना पड़ता है कहीं गैस भरवाने के लिए, खत्म हो जाता है तो, है ना, तो हम लोग क्या करता है उसको ले जाना पड़ता है, तो हम लोग ऐसे नॉर्मली क्या करते हैं रोल करके ले जाते हैं, क्योंकि बहुत वेट होता है तो रोल करने में ईजी रहता है। रोल करने में उसको धक्का लगा रहे तो स्टार्टिंग में धक्का अगर अटक गया ना, और धक्का लगाने में मेहनत लगता है, लेकिन एक बार जब रोलिंग कर जाता है ना, मोशन करने लगता है, फिर आप देखते हो जब रोल कर रहा है हल्का से टच करो चलते जाता है, चलते, ध्यान दिए होंगे, हल्का हाथ से अगर जैसे भी कर रहे हो हल्का से कर दो चलते जाएगा, फिर रुकना नहीं देना है, रुकेगा तो फिर फ्रिक्शन फोर्स ज्यादा लग जाएगा, फिर आपको ज्यादा फोर्स लगाना पड़ेगा। लेकिन अगर चलते रह रहा हल्का हल्का चल के चल जाता है। इसीलिए मैं कहा स्टैटिक फ्रिक्शन जो होता है बहुत ज्यादा होता है than the kinetic friction. Kinetic friction के टाइम पे फ्रिक्शन फोर्स लगता है, लेकिन उस टाइम उसका वैल्यू क्या होता है, बहुत ही कम होता है आपके अप्लाइड फोर्स। और इस टाइम पे अगर बात करा जाए तो फ्रिक्शन फोर्स का वैल्यू बहुत ज्यादा होता है then the applied load. और इन दोनों में कहा जाए तो स्टैटिक फ्रिक्शन मेरा ज्यादा होता है than the kinetic friction. Clear? चलो ये चीज आप लोग का हो गया, दो basic static friction and kinetic friction के बारे में समझ गए दो। लेकिन क्या सर यही दो रहता है फ्रिक्शन, क्या यही दोनों फ्रिक्शन का टाइप्स होता है और कोई फ्रिक्शन का टाइप नहीं होता? तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, कई तरह का फ्रिक्शन का टाइप देखने को मिलता है। तो चलिए डिस्कस करते हैं फ्रिक्शन टाइप के बारे में। अब फ्रिक्शन टाइप के बारे में दो बेसिस पे इसको डिवाइड करा गया, अलग करा गया। एक होता है friction type based on surrounding. Surrounding के बेसिस पे इसको हम लोग क्या करते हैं, चार भाग में डिवाइड करते हैं। सराउंडिंग के बेसिस में किस भाग में डिवाइड करते हैं, चार भाग में डिवाइड करा जाता है फ्रिक्शन को। चलिए जानते हैं क्या क्या हो जाता है सभी का ऑल फ्रिक्शन। सबसे पहले यहां बात करा गया है ड्राई फ्रिक्शन के बारे में। किसके बारे में बात करा गया है? ड्राई फ्रिक्शन के बारे में। फिर बात करा गया फ्लूइड फ्रिक्शन के बारे में, फिर बात करा गया स्किन फ्रिक्शन के बारे में, फिर बात करा गया है इंटरनल फ्रिक्शन के बारे में। क्या होता है चारों, चलिए समझते हैं। सबसे पहले बात करते हैं ड्राई फ्रिक्शन के बारे में कि सर ड्राई फ्रिक्शन मेरा क्या होता है। देखो ड्राई फ्रिक्शन क्या होता है, friction that acts between two solid surface in contact. जब दो मेरा सॉलिड सरफेस कॉन्टैक्ट में आता है, तो कोई भी दो सॉलिड, जैसे मैंने दोनों फोन लिया था ना, ये भी सॉलिड है, ये भी सॉलिड है। इन दोनों सॉलिड कॉन्टैक्ट, जब सॉलिड बॉडी आपस में कॉन्टैक्ट में आया और इसके बीच में जो फ्रिक्शन लग रहा है, यानी फ्रिक्शन वही जब मैं मोशन कर रहा हूं, मोशन करवाना चाह रहा पहला को, लेकिन होने नहीं दे रहा, या फिर अगर मोशन हो भी रहा तब भी फ्रिक्शन लग रहा, तो ये फ्रिक्शन क्या कहलाएगा, ड्यूरिंग स्टेटिक रहे या काइनेटिक रहे, मतलब ये बॉडी रुका हुआ तब फ्रिक्शन लग रहा ज्यादा, या मोशन करा तब कम फ्रिक्शन लग रहा, लेकिन लग रहा दोनों केस में, तो उस तरह के जो फ्रिक्शन होता है उसको कहा जाता है ड्राई फ्रिक्शन। क्या कहा जाता है, ड्राई फ्रिक्शन कहा जाता है। समझ गए, एक मेरे पहला बॉडी रहा, ये दूसरा बॉडी रहा, ए रहा, बी रहा, और इसके बीच में देख सकते हो कि क्या यहाँ पे है, एक मेरा यहाँ पे कॉन्टेक्ट है, दोनों सॉलिड बॉडी था, ये भी क्या है मेरा सॉलिड बॉडी है, सॉलिड ए बॉडी, और ये मेरा है सॉलिड बी बॉडी, और इसके बीच में जो कॉन्टेक्ट लग रहा है, इसके बीच में जो बीच में फ्रिक्शन जनरेट हो रहा है ना, फ्रिक्शन लग रहा है, है ना। अभी जिधर आप मोशन कराना चाहते हो, अगर मान लो इस ए बॉडी को आप इधर खींच के लेने जाना चाहते हो तो फ्रिक्शन फोर्स मेरा इधर लगेगा, जस्ट अपोजिट लगेगा अगर लोड इधर लगा रहे तो, समझ गए। तो ये कहलाता है मेरा ड्राई फ्रिक्शन। क्या कहलाता है, ड्राई फ्रिक्शन। ड्राई सॉलिड के लिए रखा गया क्योंकि फ्लूइड में भी फ्रिक्शन लगता है, इसलिए सेकंड पार्ट आ जाता है मेरा फ्लूइड फ्रिक्शन। अब फ्लूइड फ्रिक्शन क्या होता है, इसमें क्या रखा, friction which develop in flow of different layer of viscous fluid. भाई विस्कोसिटी आप लोग पढ़े होंगे फ्लूइड डायनामिक्स में, है ना, जब आप फ्लूइड पढ़ते हो फ्लूइड मैकेनिक्स, है ना, तो फ्लूइड मैकेनिक्स में पढ़ते हैं हम लोग विस्कोसिटी। विस्कोसिटी क्या होता है, रेजिस्टेंस टू फ्लो। विस्कोसिटी को डिफाइन कैसे किया जाता है, दो एक लाइन में अगर करना है तो रेजिस्टेंस, है ना, रेजिस्टेंस टू फ्लो। पहली बात तो सर फ्लूइड क्या होता है ये जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। Fluid dear student nothing but the flow behaviour. कोई भी ऐसा सबस्टेंस मटेरियल जिसमें फ्लो होने का प्रॉपर्टी है उसको हम लोग फ्लूइड कहते हैं, है ना। जिसमें भी क्या होता है, फ्लो होने का बिहेवियर है, फ्लो बिहेवियर है ना, जो मेरा बह सकता है उसको फ्लूइड कहते हैं। अब बह कौन कौन सकता है सर, मेरा एयर बह सकता है, एयर फ्लो करता है, बिल्कुल फ्लो करता है, तो फ्लो होने का प्रॉपर्टी एयर में ही पाया जाता है। फ्लो होने का प्रॉपर्टी सारे के सारे लिक्विड में पाया जाता है। अब ये लिक्विड में आप वाटर ले लो, इस लिक्विड में आप ग्रीस जो आता है ग्रीस ले लो, इस लिक्विड में आप ऑयल ले लो, इस लिक्विड में कोई और चीज ले लो जो फ्लो कर सकता है, उन सभी को हम लोग क्या कहते हैं, इन सबको हम लोग फ्लूइड कहते हैं। इसलिए फ्लूइड हम लोग जब पढ़ते हैं फ्लूइड मैकेनिक्स तो हम लोग एयर लिक्विड सब के बारे में पढ़ते हैं। नाउ जब मैं बात किया विस्कस फ्लूइड, तो मतलब ऐसा फ्लूइड जो रेजिस्टेंस टू फ्लो, मतलब एक दूसरे को लेयर को रोकते जाता है। अब बोलेंगे सर ये कैसे होता है, इसका मैं एग्जांपल आपको बताता हूं। आपके घर में आटा होगा, आटा जिससे रोटी बनता है घर में, है ना। आपने क्या करो, एक बीकर लो, है ना, एक बीकर में, या फिर मम्मी जैसे आटा बनाती है तो ध्यान देना, आपका ये मान लेते क्या है, मैं ले लेता हूँ ग्रीन कलर से, ये आटा है जो अभी सूखा हुआ है, पाउडर जैसा रहता है, ये मैंने डाल दिया।
और फिर मैं क्या कर दिया, यहाँ पे पानी डाल दिया। क्या कर दिया, इसमें मैंने वाटर डाल दिया। सोचो क्या डाल दिया, मैं वाटर इसमें डाल दिया, वाटर। ये मेरा क्या आ रहा, वाटर आ रहा है। तो जब वाटर के साथ ये मिक्स कर जाता है ना, तो देखना बहुत ईजी तरह से मूव करता है, बहुत आसान से मूव करता है। लेकिन जैसे डिफॉर्मेशन बढ़ते जाता है, डिफॉर्मेशन जैसे जैसे बढ़ता है ड्यू टू शेयर स्ट्रेस की वजह से, उस वो देखना उसके फ्लो भी रुकने लगता है, यानी मोटा हो जाता है। देखते हो ना, कुछ देर के बाद क्या होता है, पानी और आटा मिलके एक मोटा लेयर बनाता है, और फिर इसको चलाना बहुत ईजी होने, बहुत टफ होने लगता है, बहुत डिफिकल्ट होता है चलाने में। It means क्या हुआ कि धीरे धीरे इसका रेजिस्टेंस बढ़ने लगा, रेजिस्टेंस टू मोशन बढ़ने लगा। तो ये हो गया ना आपका क्या, विस्कस फ्लूइड। इसी को कहते हैं विस्कस फ्लूइड। विस्कस फ्लूइड यानी वैसा फ्लूइड जो रेजिस्ट कर रहा है फ्लो के साथ साथ, डिफॉर्मेशन के साथ साथ। डिफॉर्मेशन कब, जब ऑब्वियस ऐसे मूव करो, घुमाओगे, आटा गूंथोगे, कुछ देर के बाद क्या होता है, वो थिक होने लगता है, थिक होने लगता है। कुछ फ्लूइड ऐसा भी रहता है कि वो डिफॉर्मेशन के साथ साथ थोड़ा और पतला हो जाता है। जैसे कि आप घर में आपका क्या होता है, आपका होता है sauce, tomato ketchup. Tomato ketchup आप देखेंगे, टमेटो केचप का जो हम लोग आता है ना, इस तरह से बोतल आता है टमेटो केचप का, भाई साहब आजकल कौन नहीं यूज करता। आप लोग घर में हमेशा चाइनीज वगैरह बनता है, जैसे चाउमीन वगैरह हो गया, मैगी वगैरह बनाते हो, तो हम लोग क्या करते हैं, टमेटो केचप का यूज करते हैं। टमेटो केचप को बहुत दिन तक अगर आप यूज नहीं करते हो तो देखना अंदर में जम जैसा जाता है, जम जाता है। तो हम लोग क्या करते हैं, ऐसे मारते हैं, ऐसे लेते हैं, ऐसे ऐसे करके ठोकते हैं, ऐसे फिर थोड़ा हिलाते हैं। हिलाने की वजह से क्या हो जाता है, ऑटोमेटिकली वो मेरा डिफॉर्मेशन बेसिकली होता है, और डिफॉर्मेशन की वजह से उसका रेजिस्टेंस टू फ्लो थोड़ा कम हो जाता है और आराम से बाहर आने लगता है। शुरू में आपका बाहर ही नहीं करेगा सॉस, लेकिन कुछ देर बाद सॉस बाहर आने लगता है। तो यहाँ पे क्या हो गया, विस्कोस, ये भी मेरा विस्कस फ्लूइड हो गया। तो यानी कहने का मतलब क्या है कि वो सारे फ्लूइड जिसमें विस्कोसिटी पाया जाता है, उसमें जो मेरा वहां पे फ्रिक्शन डेवलप होता है, क्योंकि एक लेयर दूसरे लेयर को रोक रहा है, तो उसको हम लोग बोलते हैं फ्लूइड फ्रिक्शन। अच्छा सर एक चीज बताइए, क्या वाटर में भी पाया जाता है विस्कस? यस, वाटर में भी पाया जाता है, कम ज्यादा अलग बात है, लेकिन पाया जाता है, है ना। तो वाटर भी एक तरह से विस्कस फ्लूइड भी होता है, वो भी लेयर बाय लेयर फ्लो होता है। इसीलिए वाटर का भी हम लोग जब आप लोग फ्लूइड मैकेनिक्स पढ़ते होंगे तो हम लोग प्रोफाइल कैसे बनाते हैं, कुछ ऐसा प्रोफाइल बनाते हैं, ऐसा ऐसा, ये धीरे धीरे ऊपर ऊपर जाते जाता है ना, वैसे वैसे इसका वेलोसिटी या फिर बोल सकते हो स्पीड इसका बढ़ते हुए जाता है। यहाँ पे हम लोग ऑलमोस्ट जीरो ले लेते हैं इसका वेलोसिटी, है ना, वाटर का, और यहाँ जब जाता है तो यहाँ पे मैक्सिमम ले लेते हैं। तो ये धीरे धीरे बढ़ा क्यों भाई? यानी अगर कोई पाइप रहेगा, पाइप में कोई अगर फ्लूइड बह रहा है, अब ये फ्लूइड वाटर के जगह में कुछ भी हो सकता है, ऐसा कोई बात नहीं है, है ना। तो ये मेरा क्या पाइप है, पाइप है ऐसा करके, और इस पाइप में हम लोग को देखने को मिलता है जो पानी बह रहा है ना, आप देखोगे पानी का ही दे लो जी एग्जाम्पल, पानी अगर मान लो एकदम थोड़ा बह रहा, हल्का बह रहा, नीचे एकदम कम है, मतलब पाइप में पानी ना के बराबर एकदम कम है, तो आपको लगेगा वो पानी जिसे रुका हुआ है। और कभी कभार वो रुक जाता है। कभी कभार देखना कि पानी में पाइप तो थोड़ा है लेकिन वो पानी गिर ही नहीं रहा, इधर से एकदम नहीं गिरता है। क्यों नहीं गिरता है? एकदम रुका हुआ रहता है। क्यों? ड्यू टू विस्कोसिटी। क्योंकि जैसे नीचे होता है ना, नीचे विस्कोसिटी का वैल्यू इतना ज्यादा रहता है कि वहां पे मोशन हो ही नहीं पाता। इसीलिए you basically velocity को बता रहा है।
तो वेलोसिटी जीरो है। क्यों जीरो है? क्योंकि मोशन हो ही नहीं रहा है। वो ऑलमोस्ट क्या, या फिर बोल सकते हो कि वो रेस्ट कंडीशन पे, ऑलमोस्ट रेस्ट कंडीशन पे रहता है, रुका हुआ रहता है। जैसे जैसे पानी ज्यादा होते जाता, ज्यादा बढ़ाते जाओ, पानी बढ़ाते जाओ, पानी बढ़ाते जाओ, उसका वेलोसिटी बढ़ते जाएगा और वो मेरा मोशन करते जाएगा, मोशन करते जाएगा, मोशन करते जाएगा। पानी जब पूरा भर देते हो फिर देखना फटाफट इससे पानी गिरने लगता है। It means उस समय पे वेलोसिटी ज्यादा हो जाता है, तो यहाँ पे आराम से मोशन करते रहता है। तो यानी क्या देख रहे हैं यहाँ पे, यहाँ भी तो भाई नीचे पानी था लेकिन वो रेजिस्ट कर रहा है, है ना, रेजिस्ट कर रहा है, तो विस्कोसिटी धीरे धीरे घटता है। अब ये ऊपर के साथ साथ क्यों कि डिफॉर्मेशन बढ़ते जाता है, कि डिफॉर्मेशन के साथ साथ इसका वेलोसिटी कम होते जाता है, या फिर ये बोल सकते हो कि विस्कोसिटी जो रहता है वो कम होते जाता है। विस्कोसिटी कम, विस्कोसिटी मतलब रेजिस्टेंस टू फ्लो। अगर विस्कोसिटी बढ़ेगा, रेजिस्टेंस टू फ्लो बढ़ेगा, तो रेजिस्ट और करेगा, समझ गए? तो ये चीज हो जाता है। यानी इस सब में भी एक लेयर दूसरे लेयर को क्या करता है, रोकता है, रोकता है, समझ गए? एक दूसरे दूसरे लेयर को रोकता है तो वहां फ्रिक्शन जनरेट होता है और उस फ्रिक्शन को हम लोग विस्कस बेसिक कहते हैं। याद रखना, देखो फ्रिक्शन जो होता है, फ्रिक्शन को अगर बात करेंगे जैसे फिजिक्स की दुनिया में, फिजिक्स में, तो फिजिक्स में फ्रिक्शन को कहा जाता है फ्रिक्शन ही, फ्रिक्शन को फ्रिक्शन, क्योंकि इंजीनियरिंग में हम लोग पढ़ रहे हैं, इंजीनियर्स है, तो इंजीनियरिंग में हम लोग फ्रिक्शन ही कहते हैं। लेकिन जब इसको हम लोग पढ़ते हैं फ्लूइड में, जब हम लोग फ्लूइड में पढ़ते हैं, जैसे अभी हम लोग पढ़ रहे हैं Engineering mechanics, तो Engineering mechanics जो मैं स्टार्ट करा था तो आप लोग को याद है मैंने कहा था कि engineering mechanics is a part of physics, ये फिजिक्स का ही एक पार्ट होता है, राइट। इसीलिए मैं बोला यहाँ पे कि यहाँ पे फ्रिक्शन ही पढ़ते हैं। लेकिन जब फ्लूइड पढ़ते हैं तो फ्लूइड में इसी फ्रिक्शन का नाम हो जाता है विस्कस या फिर विस्कोसिटी, तो विस्कोसिटी इसका नाम पड़ जाता है। और इसी को जब इलेक्ट्रिकल वाले बच्चे पढ़ते हैं, है ना, या जो भी इलेक्ट्रिकल का चीज़ है वो भी आपका फिजिक्स का ही पार्ट आ जाता है। लेकिन सब जब इंजीनियरिंग की दुनिया में सबको डिवाइड डिवाइड अलग अलग सब्जेक्ट बन जाता है, घुमा फिरा का फ्लूइड भी तो हम लोग फिजिक्स में पढ़ते हैं और इलेक्ट्रिकल का चीज़ें भी आपको पढ़ते हैं वहीं पे। लेकिन फिलहाल अभी अगर आप इंजीनियर हो तो बहुत कोई आपका <clears throat> electrical का होगा और आप सब्जेक्ट इलेक्ट्रिकल का अलग पढ़ते हो। फिजिक्स के लिए आप अगर बात करें जाए इंजीनियरिंग मैकेनिक्स तो अलग पढ़ते हो और फ्लूइड मैकेनिक्स अलग सब्जेक्ट पढ़ते हो। तो यहाँ पे जब कोई रेजिस्ट करता है ना, इसमें क्या होता है भाई साहब, इलेक्ट्रॉन फ्लो करता है। इलेक्ट्रॉन के फ्लो को हम लोग बोलते हैं करंट, करंट हम लोग पढ़ते हैं करंट। और करंट कब माना जाता है, जब मेरा इलेक्ट्रॉन मेरा फ्लो करता है, है ना, फ्री इलेक्ट्रॉन पाया जाता है कंडक्टर में, तो उसको हम लोग बोलते हैं कि हाँ मेरा अच्छा कंडक्टर है। तो इलेक्ट्रॉन के फ्लो को हम लोग करंट बोलते हैं। तो जब उसको कोई रोकता है तो उसको कहा जाता है मेरा क्या, उसको कहा जाता है रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस। तो रेजिस्टेंस भी एक तरह से फ्रिक्शन ही कहलाता है। लेकिन यहाँ पे रोकता कौन है, वही बात है, ये मेरा किसको रोकता है, ये मेरा मोशन को रेजिस्ट करता है। किसको करता है, मोशन को रोकता है, मोशन को रेजिस्ट करता है। रेजिस्टेंस किसको रेजिस्ट करता है, ये मेरा रेजिस्ट करता है इलेक्ट्रिसिटी को, है ना, करंट को, इलेक्ट्रॉन को ये रेजिस्ट करता है।
करंट को ज्यादा बेटर करना रहेगा, करंट को रेजिस्ट करता है। और विस्कोसिटी किसको रेजिस्ट करता है? ये भी मोशन ऑफ the fluid को रेजिस्ट करता है, ये भी मोशन को रेजिस्ट करता है, motion of the fluid particles, fluid का जो पार्टिकल होता है उसको मेरा रेजिस्ट करता है, राइट। तो याद रखना ये सबका काम एक ही है, सब रोकता ही है मोशन को, है ना। तो ये फ्रिक्शन आ जाता है फ्लूइड में, इसको विस्कोसिटी करते हैं, और इलेक्ट्रिकल में इसको रेजिस्टेंस करते हैं। तीनों का काम सेम ही। इसीलिए फ्लूइड में हम लोग जब पढ़ेंगे तो विस्कस इसीलिए कहा गया क्योंकि विस्कस अगर नहीं रहेगा, अगर यहाँ पे बोलेंगे सर अगर यहाँ पे नॉन विस्कस रहेगा तो, नॉन विस्कस हो गया तो भाई साहब नॉन विस्कस मतलब वो रेजिस्टेंस उसमें है ही नहीं, रोकने का क्षमता है ही नहीं, तो उसमें फ्रिक्शन फिर डेवलप होगा ही नहीं। तो ध्यान रखना है, कोई अगर बोल दिया जाए कि मेरा नॉन विस्कस फ्लूइड है, it means उसमें किसी तरह का कोई भी फ्लूइड में फ्रिक्शन आएगा नहीं, कि जब तक वो विस्कस नहीं बोलेगा तब तक फ्रिक्शन नहीं आएगा। तो ये हो गया क्या आपका, ये सब हम लोग सराउंडिंग के बेसिस पे देख रहे हैं कि किसके साथ कनेक्ट हो रहा है एक बॉडी, है ना। तो ये हो गया फ्लूइड फ्रिक्शन। अब बारी आता है स्किन फ्रिक्शन। आपको लगेगा सर ये स्किन मतलब क्या मेरा हाथ का इस तरह इंसान के बारे में बात कर रहा है क्या, इंसान का कोई बॉडी पार्ट किसी के साथ, कोई एयर के साथ, वाटर के साथ, नहीं, ऐसा नहीं है। तो समझते हैं कि आखिर मेरा स्किन फ्रिक्शन क्या होता है। तो कहा गया है friction felt by a solid body surfaces when it is dragged into the fluid environment. अब देखो क्या कहा गया कि कोई भी सॉलिड बॉडी का सरफेस, जैसे सॉलिड बॉडी, जैसे मेरा मान लेते हैं हाथ ही ले लो, हम लोग का हाथ है, है ना, ऐसा क्या है मेरा हाथ है, ठीक है, अच्छा बना हाथ, चलो ठीक है जैसा बना, ये मेरा क्या हैंड है, हैंड है, राइट। हैंड को हम लोग वेव कर रहे हैं हवा में, ऐसे ऐसे कर रहे हैं, तो हवा के साथ कहीं ना कहीं फ्रिक्शन लग रहा है, लग रहा है, मानते हो। ये मान लेते हैं ये मेरा वाटर में है, वाटर के अंदर है, और वाटर के अंदर बच्चे लोग खेलते नहीं है, तो ये मेरा क्या है, पानी के अंदर है, ये मेरा वाटर है, तो वाटर के अंदर कोई हाथ को ऐसे ऐसे मूव कर रहा है, तो आप देखोगे जितना स्पीड हवा में कर सकते हो, क्या पानी में उतना स्पीड से आप हाथ को मूव कर सकते हो? नहीं। तो बोले सर रोक कौन रहा है? वाटर रोक रहा है। वाटर एक तरह से रेजिस्टेंस क्रिएट कर रहा है आपके मोशन को, राइट। तो यानी कि एक मेरा सॉलिड बॉडी का सरफेस हो गया, यानी कि सॉलिड बॉडी हम लोग का हाथ हो गया, उसका सरफेस, और दूसरा आ गया फ्लूइड इन्वायरमेंट, उसके बीच में जो फ्रिक्शन आ रहा है उसको हम लोग बोलते हैं स्किन फ्रिक्शन। अब ये जरूरी नहीं कि आपका वाटर में, ये एयर में भी हो सकता है। यही हाथ को, है ना, अगर मेरा हैंड है और ये हैंड मेरा एयर है, क्या है मेरा इस बारी एयर है, तो एयर भी इसको रोकेगा। अब बोलेंगे सर एयर कितना रोक पाएगा, एयर थोड़ा ना रोकेगा। आपको समझ में ऐसे तो नहीं आता है, लेकिन अगर मैं आपको बताऊंगा क्रिकेट के नजरिए से, आप लोग क्रिकेट, टेनिस बॉल, है ना, टेनिस खेलते होंगे, बैडमिंटन खेलते होंगे, कुछ ना कुछ तो खेलते होंगे, राइट, ठीक है। इन सब में क्या देखते हो, जैसे अगर आपका कॉर्क है, है ना, ये रहा मेरा कॉर्क है, इस तरह से कॉर्क है। बैडमिंटन अगर आप खेलते होंगे तो कॉर्क एक टाइम के पीरियड क्या होता है, हवा में उड़ता है, हवा में उड़ा उड़ा और फिर ये गिर जाता है। नीचे क्यों गिरा भाई? ये तो भाई चलते जाना चाहिए, चलते जाना चाहिए, जल्दी जाना चाहिए, एकदम जिस डायरेक्शन में भेजा जाए, लेकिन गिरता क्यों है? इसका वेलोसिटी कहीं ना कहीं ड्रॉप करता है, इसकी स्पीड कम होता है, स्पीड जैसे जैसे कम होता है ये आपका क्या होता है, कुछ देर के बाद ये गिर जाता है। सिमिलरली अगर आप क्रिकेट का बॉल देखे होंगे, क्रिकेट का जो बॉल होता है वो भी अगर चौका छक्का मारा जाता है तो एक टाइम पीरियड के बाद उसका भी स्पीड कम होते रहता है, स्पीड कम होके कम होके फिर नीचे गिर जाता है। सब गिरता क्यों है? क्योंकि air, due to air resistance की वजह से जो एयर आता है इधर से वो इसको रोकते चला जाता, रोकते चला जाता, रोकता रोकता, एयर जो होता है उसको रोकता, तो एयर यहाँ पे रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। तो यहाँ भी जो ये बॉडी दोनों हो गया, ये दोनों क्या हो गया, एक तरह से सॉलिड बॉडी हो गया, और एयर रहे या पानी रहे, ये किसका काम कर रहा है, ये कर रहा मेरा फ्लूइड इन्वायरमेंट का। तो इन दोनों के बीच में फ्रिक्शन आ रहा है। और अच्छा एग्जाम्पल इसका अगर देखते हो ना, कभी आप देखेंगे मूवी वगैरह, Indian south movie, Indian movie या हॉलीवुड मूवी, आप देखोगे कभी बुलेट जब चलाया जाता ना तो उसको कभी स्लो मोशन में दिखाया जाता है। जो गन से बुलेट निकलता है ना, इस तरह का मान लेते हैं कि मेरा अगर गन रहता है, गन से जब बुलेट निकलता मेरा है ना, इस तरह से अगर मान लो बुलेट निकलता है तो दिखाया जाता है स्लो मोशन में कि इधर से एयर को चीरते हुए जा रहा है, ये मेरा एयर है, एयर को चीरते हुए जा रहा है, यानी एयर रोक रहा तभी ना उसको दिखाया जा रहा है। एयर अगर आराम से आता तो वो दिखाता नहीं, यानी एयर को चीर रहा तो एयर को उसको भी चीरते हुए मतलब उसको रोकते, उसका कुछ ना कुछ तो होगा फोर्स, उसको अपोज कर रहा है तो कुछ ना कुछ तो उसका कम होगा वेलोसिटी, तो वो तो दिखा रहा है ना, समझ गए, यानी वो रोकना चाह रहा है। तो ये एयर और बॉडी के बीच में जो होता है उसको हम लोग बोलते हैं स्किन फ्रिक्शन। अब बारी आता है last, that is called your internal friction. Internal मतलब मॉलिक्यूल के बीच में लगने वाला फ्रिक्शन। तो ये कह रहा है molecular friction when solid body under deformation. इसका एग्जांपल क्या है? इसका एग्जांपल ये है कि इस तरह का लोहा का मैं ले लिया हूँ एक तरह से बार, ये क्या है मेरा एक लोहा का बार है, लोहा का बार है। अब लोहा का बार को क्या कर रहा हूं मैं, हथौड़े से पीट के इसको मैं चादर बनाना चाहता हूं। हथौड़े से पीट को क्या करना चाह रहा हूं, चादर बनाना चाह रहा हूं। ये मेरा हथौड़ा हैमर है, है ना, ये क्या मेरा हथौड़ा है, हैमर है, ठीक है। अब इस क्या कर रहे हैं, हैमर से इस बार को पीट के हम लोग को चादर जैसा बनाना है, ऐसा बनाना है। यानी ये डिफॉर्मेशन कैसा होगा, ये इस डायरेक्शन में फैलेगा और इस डायरेक्शन में फैलेगा, दोनों फैल जाएगा, पीटते जाएंगे पीटते जाएंगे फैल जाएगा, समझ गए। तो लेकिन ये क्या इजीली फैल जाएगा? जैसे कि अगर मैं बोलूंगा कि मेरा एल्युमिनियम है, यही एक बार है, एक बार मेरा एल्युमिनियम का है और दूसरा मेरा है जो मेरा है मान लेते हैं कास्ट आयरन का। एल्युमिनियम को आप पीटोगे तो जल्दी चादर बन जाएगा, लेकिन क्या कास्ट आयरन उतना जल्दी बन पाएगा? नहीं बन पाएगा। ऐसा क्यों? कि कास्ट आयरन का जो होता है हार्डनेस बहुत ज़्यादा है, वो ज़्यादा ब्रिटल मटेरियल है, ये थोड़ा डक्टाइल मटेरियल होता है। ये कैसा होता है मेरा डक्टाइल मटेरियल, और ये मेरा होता है ब्रिटल मटेरियल। ब्रिटल मटेरियल को शेप एंड साइज को चेंज करने में ज़्यादा बल लगाना पड़ेगा, ज़्यादा फोर्स अप्लाई करना पड़ेगा, ये जल्दी हो जाएगा। तो ये जल्दी हुआ, रेट क्यों हुआ? क्योंकि रेजिस्ट किया। इसके जो इंटरमोलिकुलर आपका है, इंटरमोलिकुल्स, ये रेजिस्ट कर रहा है डिफॉर्मेशन को, तो वो जो डिफॉर्मेशन को रेजिस्ट कर रहा है वो भी तो एक तरह से फ्रिक्शन ही कहलाएगा, उसको लगा इंटरनल फ्रिक्शन। क्योंकि इसका मान लेते दो दे लो ऑब्जेक्ट, मान लो इस तरह से एक है और ये दो ऑब्जेक्ट है इस तरह से, जैसे आप पीटना चाहोगे तो ये जो आपका है ना पहला वाला मॉलिक्यूल मैं ले लेता हूँ, ये पहला मैंने मॉलिक्यूल मान लिया। एक सेकंड थोड़ा इसको मैं बड़ा करके आपको समझाता हूँ किस तरह से होता है। यहाँ मैं दो ऑब्जेक्ट लिया, इस तरह से लिया, एक मॉलिक्यूल दो है, ये पहला है दूसरा है। तो अगर मैं जैसे पीटूंगा तो ये जाना चाहेगा इधर फैलना चाहेगा इसका पार्ट, या फिर ये भी फैलना चाहेगा, दोनों, क्योंकि फैलो फोर्स लग रहा है। लेकिन इसके अंदर का जो इंटरनल रेजिस्टेंस है वो इसके हाफ पोर्शन को बोलेगा नहीं मैं नहीं फैलने दूंगा, ये इधर और इधर आपका उसको रेजिस्ट करेगा। तो रेजिस्ट करेगा, उसके वजह से जो यहाँ पे जनरेट होगा ना फ्रिक्शन, उसी को बोलेंगे हम लोग। समझ गए मेरी बात कि नहीं? इस तरह हर दो मॉलिक्यूल के बीच में लगेगा तो फ्रिक्शन जनरेट वहां पे होता है, उसको कहा जाता है इंटरनल फ्रिक्शन। सेम चीज देखा जाता है, कोई भी एटम ले लो, जैसे कोई भी ऑब्जेक्ट उठा लो दुनिया में, कोई भी मटेरियल है जो ऑक्यूपाई करता है स्पेस को, जिसका कुछ वजन होता है, वो सारे के सारे जब डिफॉर्मेशन होगा तो वो रेजिस्टेंस क्रिएट करेगा ही करेगा। सिमिलरली एटम में भी, एटम में इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन रहता है, उस तरह कई सारा मॉलिक्यूल्स रहता है, वो भी रेजिस्टेंस क्रिएट करता है, वो सब कहलाता है मेरा इंटरनल फ्रिक्शन, जो उसमें रेजिस्टेंस आ रहा है। समझ गए? तो हो गया friction on the basis of surrounding, ये हम लोग जान गए यहाँ पे। अब देखेंगे friction types on the basis of inertial state. तो अब स्टेट के बेसिस पे, अवस्था के बेसिस पे देखेंगे कि मेरा फ्रिक्शन कितना टाइप का होता है। देखो friction on the basis of inertial state, ठीक है। चलिए देखते हैं इनर्शियल स्टेट के बेसिस पे, मेनली अवस्था के बेसिस पे किस तरह का पाए। स्टेट समझ गए ना कि कोई मोशन में है या कोई मेरा रुका हुआ है, उस बेसिस पे है ना। तो इसके बेसिस में क्या करा जाता है, तीन भाग में डिवाइड किया जाता है। एक हो जाता है मेरा स्टेटिक फ्रिक्शन, एक हो जाता है मेरा लिमिटिंग फ्रिक्शन, एक हो जाता है मेरा डायनेमिक फ्रिक्शन। ये तीन तरह का फ्रिक्शन देखने को आपको मिलता है। तो चलिए वन बाय वन करके समझते हैं क्या होता है। अभी हम लोग दो के बारे में तो देख लिए थे, एक मेरा स्टेटिक देख लिए थे और डायनेमिक देख लिए थे, लेकिन फिर भी उसको भी एक्सप्लेन मैं कर देता हूँ और एक बारी। तो जब मैं बात करता हूँ किसके बारे में, स्टेटिक फ्रिक्शन के बारे में, तो स्टेटिक फ्रिक्शन आप समझ गए होंगे, जब बॉडी कोई रुका हुआ रहता है तब जो फ्रिक्शन लगता है उसको हम लोग बोलते हैं स्टेटिक फ्रिक्शन, उसका वैल्यू बहुत ज्यादा रहता है। वही कहा गया friction experience by a body in a rest. जब रेस्ट में फ्रिक्शन एक्सपीरियंस करता है ना उसको हम लोग बोलते हैं। बोले ऐसा नहीं है, अब बोलेंगे सर बॉडी कोई मैं अगर इस तरह करके हाथ में रख दिया, हाथ में रख दिया तो सर ये क्या मेरा अभी भी फ्रिक्शन लग रहा है, अभी तो कोई फोर्स ही नहीं लग रहा है इसको मोशन करवाने के लिए। हाँ तब भी लग रहा है, तब भी लग रहा है। क्यों? क्योंकि इसी के जगह में अगर मैं कुछ ऐसा रख देता हूं ना जिसमें आपका फ्रिक्शन है ही नहीं, कोई चिकना है एकदम, जैसे कि एक सेकंड, अगर मेरे पास ऐसा कोई चीज है तो मैं आपको दिखा रहा हूं, है ना। देखो एक चीज मेरे मुझे मिल गया, उस चीज को बेटर एक्सप्लेन करने के लिए कि क्या वो चीज होता है कि नहीं। देखो ये मेरे पास इस तरह का कुछ करके है, अब मैं इसको बस ऐसे रख दूंगा ना, रख दूंगा तो ये चलने लगेगा, समझ रहे? देखो ये चल रहा है ना, समझ गए? ये बस यहाँ पे अगर मैं रख देता हूँ ना, केवल बस ऐसे करके रख दिया कि भाई तुम रुक जा, लेकिन ये चलते रहेगा चलते रहेगा। क्यों? ये बिल्कुल चिकना है और इसके वजह से क्या हो रहा है, जल्दी चल जा रहा है। लेकिन ये इस तरह का सरफेस ऐसा बनाया गया है, रेक्टेंगुलर टाइप से है, आयतकार टाइप से है, तो इसी के वजह से रखे ना इसी की वजह इसको अगर मैं ऐसे भी कर रहा, देखो ऐसे कर रहा है, ऐसे कर रहा, फिर भी नहीं जा रहा। एक टाइम पीरियड के बाद देखो धीरे धीरे अब ये मेरा ये देखो आने लगा, आने लगा, आने लगा, आने लगा, आने लगा, आने लगा, आने लगा। क्यों? इस समय पे जो मोशन में लग रहा है ग्रेविटी फोर्स, इसका वेट आपको पता ना, हर एक बॉडी का जो वजन होता है वो डायरेक्शन डाउनवर्ड डायरेक्शन में एक्ट करता है। तो जब मैं सीधा रखा था तब इसका बॉडी क्या इधर किधर क्या रखता है, इसका वेट जो होता है बिल्कुल डाउनवर्ड डायरेक्शन में वेट कर रहा है, एक्ट कर रहा है डाउनवर्ड डायरेक्शन में। तो डाउनवर्ड में तो मेरा तो ये हाथ भी है, तो हाथ इसको जाने नहीं दे रहा है, इसलिए। लेकिन जैसे मैं ऐसे कर दिया ना तो इसका ग्रेविटी इधर आने लगा, इधर आने लगा, थोड़ा सा शिफ्ट करने लगा, इधर से थोड़ा इधर आने लगा, इधर आने लगा, तो बस बस इधर आने लगा। नहीं, हमेशा डाउनवर्ड डायरेक्शन में ही एक्ट करेगा, लेकिन अब ऐसे थोड़ा जाने लगा तो अब देखो निकलने लगा, फिसलने लगा, राइट। तो रेस्ट तब भी उसमें कहीं ना कहीं फ्रिक्शन लग ही रहा है। जरूरी नहीं कि आप जब अप्लाई करोगे तभी सर इधर लगा रहे तभी फ्रिक्शन लग रहा है, तब भी लग रहा है, नहीं तो इधर उधर घूमते रहेगा, है ना, उसका अगर बस चले तो। चलिए, हवा से हल्का, हवा भी तो चल रहा है, हवा चला तो चल दिया, उधर चल दिया, तो वो तो एयर भी तो एक फोर्स लगा रहा है, लेकिन ड्यू टू इनरेगुलर सरफेस है उसके वजह से वो चिपका हुआ, चिकना अगर रहेगा तो फिर फिसलने लगेगा, ठीक है। चलिए वही कहा गया यहाँ पे, it is equal to the push and pull apply to the body in trying to move from the rest. वही कहा गया है कि जब पुश एंड पुल करते हो तो वो इक्वल टू the force हो जाता है, फ्रिक्शन फोर्स हो जाता है, तभी तक वो नहीं जाता है, है ना। अब बात करते हैं लिमिटिंग फ्रिक्शन, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है लिमिटिंग फ्रिक्शन, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। पता है लिमिटिंग फ्रिक्शन कब लगता है? लिमिटिंग फ्रिक्शन में आपको समझाने के लिए क्या करूंगा, आपको मैं ऐसे कुछ ऑब्जेक्ट चीज लेता हूं जो मैं आपको समझा सकूं। जस्ट अ मिनट, हाँ, इसके लिए मैं क्या करूंगा, जस्ट अ मिनट, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, इस चीज को समझना आप लोग, इस चीज को आप लोग समझना अच्छी तरह से। एक सेकंड, कोई मैं यहाँ पे ब्लैक चीज लूंगा ना तो ज्यादा बेटर तरीके से आपको विजुअलाइज हो पाएगा, ठीक है। देखो समझना है, किसी तरह से समझना है। देखो ये मैं चार्जर उठा लिया हूँ फोन का, ठीक है। इसको मैं क्या करता हूँ, इसके जगह में रख देता हूँ। ये ब्लैक ब्लैक शायद आपको नजर ना आए तो मैं व्हाइट ले लेता हूँ। चलो देखो मेरे पास ये फोन है और फोन के ऊपर मैं क्या कर दिया, इस व्हाइट को इस तरह करके रख दिया हूं मैं, ठीक है, रख दिया ना। अच्छा, क्या ये मोशन मेरा कर रहा है? नहीं कर रहा है। इसको मैं थोड़ा टिल्ट कर रहा हूँ, है ना, थोड़ा देखना टिल्ट कर रहा हूँ, अभी थोड़ा टिल्ट किया। क्या ये मेरा देखो अगर आप ध्यान से देखोगे तो थोड़ा टिल्ट हुआ है। क्या मोशन कर रहा है? अभी भी नहीं कर रहा, अब कर रहा नहीं। लेकिन जैसे एक टाइम होगा, जैसे मैं करूंगा ना यहाँ पे एक टाइम के बाद ये मोशन करने लगे। ये बहुत ज्यादा चिकना सरफेस है इसलिए बहुत ज्यादा फिसल जा रहा है। मुझे कोई ऐसा रफ लेना पड़ेगा ताकि मैं आप लोग का एग्जाम्पल को बेहतर तरीके से समझा सकूं। उसके लिए मैं क्या लूंगा, चलो ठीक है, मैं इसको थोड़ा ले लेता हूँ, माइट भी ये मेरा काम कर जाए जो मैं एक्सप्लेन करना चाह रहा हूँ। चलो ये माचिस मैंने लिया है ना, माचिस लिया है, ओके। और इसके अंदर लाइट कुछ है भी नहीं ना, तो ये थोड़ा सा इसको वेटनेस मुझे देना पड़ेगा, वेट देना पड़ेगा। चलो अब इसके अंदर थोड़ा वजन हो गया। अब ये आप लोग ये मत समझना कि मैं कुछ जलाता वलाता हूँ, इससे काम ये किया जाता है, पूजा वगैरह करते हैं ना, जब लोग क्लास होता है उससे पहले मैं पूजा करता हूँ, ठीक है, उसके लिए यूज़ करा जाता है अगरबत्ती जलाने के लिए। चलो देखो यहाँ पे ये रख दिया मैं, है ना, रख दिया हूँ मैं। अभी देखो मोशन कर रहा, मोशन कर रहा, नहीं कर रहा, लेकिन देखो एक टाइम पीरियड के बाद ये मोशन करने लगेगा, है ना। जब तक ये मोशन मेरा नहीं कर रहा है, जब तक मेरा मोशन नहीं कर रहा, एक टाइम पीरियड के बाद मोशन करने लगेगा, तो उस टाइम तक जब तक ये मेरा मोशन नहीं किया, है ना, मोशन नहीं किया, यानी कि हल्का सा एक टाइम देखो अभी नहीं कर रहा, नहीं कर रहा ना, अभी मान लेते हैं अभी कर दिया ना, नहीं कर रहा, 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 रुका हुआ है। अब इसके बाद थोड़ा सा भी अगर मैं फोर्स दे लगाता हूं ना, फोर्स को इसके वजह से फोर्स भी तो लग रहा है और हल्का लगा कर गया, इसको कहते हैं लिमिटिंग फ्रिक्शन। या फिर ये तो लग रहा है सर लिमिटिंग फ्रिक्शन फोर्स नहीं लगा रहा, आप ऐसे समझ लो कि इसके ऊपर एक रखा गया है और मैं इस तरह से फोर्स अप्लाई कर रहा हूं, अभी मोशन नहीं कर रहा, नहीं कर रहा, नहीं कर रहा, नहीं कर रहा, अब कर गया। मतलब मैं एकदम इतना लगा दिया हूं कि मुझे पता है कि अब थोड़ा सा भी लगाएंगे ना तो अब कर जाएगा, अब कर जाएगा। जैसे मान लो कोई कार को धक्का लगा रहा है, कोई कार को धक्का लगा रहा है, और कार को धक्का लगाने के लिए पता डेली उसको पता कि एक इंसान का है कार जो है हमेशा डेली जाके उसको फंस जाता कीचड़ में, कहीं सामने उमने है, वो आएगा यहाँ पे दो इंसान धक्का लगा रहा है, उसको पता कि तीन इंसान से धक्का लग जाता है, तो कोई आया और एक इंसान बच्चा लेकिन आया, वो बोलता है भाई कोई थोड़ा सा और आ जाओ लग जाएगा। उसके बाद आया कोई तीसरा इंसान और धक्का लगा निकल गया। तो आपको पता कि किस फोर्स के बाद मैं लगाऊंगा तो मेरा बॉडी मोशन करने लगेगा। वही फोर्स जिसके बाद मेरा मोशन जस्ट मूव कर जाता है उसको कहते हैं लिमिटिंग फ्रिक्शन, उसी को कहते हैं लिमिटिंग फ्रिक्शन। फिर आप बोलेंगे सर लिमिटिंग फ्रिक्शन के टाइम पे क्या ये बॉडी मेरा अभी रेस्ट में है या फिर इसका मतलब है कि मोशन कर गया? नहीं, ये मेरा अभी रेस्ट में ही है, लेकिन रेस्ट के उस पीक में है कि कोई हल्का सा भी अगर कुछ करे तो चल जाएगा। समझ गए? ये अभी फिलहाल रेस्ट में ही है। लिमिटिंग फ्रिक्शन में बॉडी मेरा, अगर बोलेंगे सर बॉडी मेरा अभी रेस्ट में है, तो बॉडी मेरा रेस्ट में ही रहता है, लेकिन रेस्ट के उस कंडीशन पे है कि हल्का सा भी इसमें अगर फोर्स लगा तो ये बॉडी मेरा मूव कर जाएगा। समझ गए? उसी को कहते हैं लिमिटिंग फ्रिक्शन। लिमिटिंग फ्रिक्शन तो देखो कैसे इसको एक्सप्लेन करा गया है। Friction experience by a body when, देखो जब it is just to move from the rest. देखो इस लाइन को मैं फिर से ग्रीन कलर से दिखा रहा हूं, क्या कहा गया? When it is just to move from the rest.
वो वैसा एक्सपीरियंस है कि एक्सपीरियंस मतलब एक्सपीरियंस दम तोड़ने वाला एक्सपीरियंस, बस बोलेगा भाई साहब अब मैं हार गया, फोर्स ज्यादा आपने लगा लिया, फ्रिक्शन हार मान जाता है इस पॉइंट के बाद। तो just to move from the rest. अब ये मूव कब करेगा? ऑब्वियसली बात है जब फ्रिक्शन फोर्स मेरा कम हो जाएगा और लोड, अप्लाइड लोड मेरा ज्यादा हो जाएगा, तभी तो बॉडी मेरा मूव करेगा। तो उस पॉइंट जब मेरा फ्रिक्शन इक्वल टू लोड होता है उसको बोलते हैं हम लोग लिमिटिंग फ्रिक्शन। इस टाइम पे ये दोनों एकदम बराबर होते हैं, एकदम बराबर। हल्का सा 0.01 भी अगर ज्यादा कर देंगे लोड तो ये मेरा हार मान जाएगा, छोटा हो जाएगा और मूव कर जाएगा। इस टाइम पीरियड में दोनों एकदम इक्वल रहता है, जस्ट अबाउट टू मूव होता है, उसी को लिमिटिंग फ्रिक्शन कहते हैं। समझ गए? इसलिए कहा गया it is the equal to the maximum possible value of the static friction. मतलब कि जो भी फ्रिक्शन लग रहा है स्टैटिक फ्रिक्शन, उसका मैक्सिमम वैल्यू इस टाइम पीरियड में लोड को अप्लाई करता है। उसके बाद मैक्सिमम ज्यादा ज्यादा अपना जो भी दम खम है सब झोंक देता है उस बॉडी को रोकने के लिए, क्योंकि उसके बाद थोड़ा सा भी अगर लगा तो फिर मूव कर जाता है। समझ गए? वो चीज आपका हो जाता है लिमिटेड फ्रिक्शन। और लास्ट आ जाता है डायनेमिक। डायनेमिक क्या आता है? Friction experience by a body when it is in motion. जब बॉडी मेरा गति में रहता है, मोशन चलते रहता है, जैसे मतलब बाइक चल रहा, कार चल रहा, कोई और चीज चल रहा है ना, चलते चलते भी एक मेरा फ्रिक्शन लगता है, उसको बोलते हैं मतलब डायनेमिक फ्रिक्शन। डायनेमिक फ्रिक्शन उसको कहा जाता है। क्लियर? चलिए ये चीज हो गया। अब डायनेमिक फ्रिक्शन को भी दो भाग में डिवाइड करा जाता है, एक को कहा जाता है रोलिंग, एक को कहा जाता है स्लाइडिंग। रोलिंग क्या होता है? जब कोई बॉडी मेरा रोल करता है, रोल मतलब क्या हो गया, ये रहा मेरा, ये देखो इससे करके रोल कर रहा, रोल, रोलिंग, रोलिंग, इसको कहते हैं रोलिंग। रोलिंग मतलब समझना, मेरे देखो ये मैं पकड़ा हो ना, ये भी साथ साथ से मूव कर रहा है, क्योंकि एक होता है रोलिंग के साथ स्लाइडिंग। स्लाइड मतलब जो स्लाइड करता है, देखो अब मेरा हाथ जहां पे पकड़ा हुआ मैं, जैसे ये देखो हाथ, इसको मैं यहाँ पकड़ा हूं, ये यहीं का यहीं रहेगा क्योंकि ये स्लाइड कर रहा है, फिसलते हुए जा रहा है। लेकिन रोलिंग क्या होता है, जो देखो इसके साथ साथ ये भी मूव कर रहा है, ये पूरा चारों 360 में ऐसे ऐसे करके घूमते हुए जाएगा, समझ गए? उसको कहते हैं रोलिंग। जैसे रोलिंग करेगा कोई सर्कुलर ऑब्जेक्ट ही, जैसे मैं बोलूंगा इसको अगर रोल करना चाहता हूं, ये रोल कैसे करेगा, ऐसे ऐसे करके रोल करेगा, ऐसे ऐसे, ये हो गया रोल। लेकिन अगर स्लाइड कर रहा है तो ये रहा, ये जैसा का तैसा बस स्लाइड करेगा, फिसलेगा, स्लाइडिंग। तो रोलिंग के टाइम में क्या होता है, friction experience by a body when it is in rolling motion. जब रोलिंग करता है इस तरह रोल करते हुए जाता है, रोल करता है, रोल करते रहता है, उस टाइम पे जो भी फ्रिक्शन मेरा फेस करता है ऑब्जेक्ट के साथ, सरफेस के साथ, उसको फ्रिक्शन बोलते हैं, रोलिंग फ्रिक्शन कहते हैं। और स्लाइडिंग जब करता है तो स्लाइडिंग ऑब्जेक्ट और सरफेस के साथ जो फ्रिक्शन फेस करता है उसको हम लोग स्लाइडिंग फ्रिक्शन कहते हैं। नहीं, friction experience by a body when it is in sliding motion. तो हो गया स्टेट के बेसिस पे कैसा स्टेट है, कोई बॉडी रुका हुआ है या जस्ट अबाउट टू मूव है या मोशन कर रहा है तब मेरा स्लाइड कर रहा है या रोलिंग कर रहा है, उसके बेसिस में इनको बांट कहा गया है तीन भाग में, फिर इसके दो भाग में, और कुल मिला के 5 हो गए यहाँ पे, और यहाँ पे हम लोग देखें 4, यानी कि 9 तरह का हम लोग फ्रिक्शन के टाइप के बारे में पढ़े। बेसिक तो मैंने कहा था दो के बारे में, स्टेटिक एंड काइनेटिक, लेकिन हाँ उन सब के बारे में अगर आ जाए तो बेसिक बेसिक चीजें अगर आपको पता रहेगा तो it will be very easy to choose the correct option, है ना। Out of the wrong statement जो भी रहेगा उससे आपको करेक्ट स्टेटमेंट को चूज करने में बहुत हेल्प होगा। चलिए आगे बढ़ता हूं मैं, आगे बढ़ता हूं। अब यहाँ पे क्या बात करा गया है, अगर मैं इसको जूम करके आप लोग को दिखाता हूं, ठीक है, यहां ध्यान देना, यहां ध्यान देखो फ्रिक्शन कहा गया, फ्रिक्शन को बताया गया कि कौन किस में डिपेंड करता है और कौन किस में डिपेंड नहीं करता। फ्रिक्शन में सबसे पहले क्या कहा गया, Irregularities of surface cause it. Irregularities मतलब सरफेस कैसा है इस पे बहुत डिपेंड करता है। पहला नंबर समझ रहे हो ना मेरा बात, है ना। अगर आप पहला नंबर देख रहे होंगे, इस पहला नंबर को ध्यान देना, इस वाले को मैं बात कर रहा हूं। इसमें क्या कहा गया डियर, इनरेगुलरिटीज, इन मतलब कि सरफेस मेरा रेगुलर है या इनरेगुलर है, या चिकना है या उबड़ खाबड़ है। जैसे कि अगर मैं जैसे ये देखो मेरा पास हाथ में यही बहुत अच्छा एग्जांपल है, देखो मेरा फोन का स्क्रीन, देखो फोन का स्क्रीन ये पूरी तरह से देखोगे चिकना पूरा है ना, हर आप फोन का देखोगे पूरा फिसल रहा। इसी के वजह से आप देखो ना किसके वजह से जब भी मैं इस तरह का रखता हूं, देखो हल्का सा रखा, ये मेरा मैं रखा चार्जर को, है ना, ये भी लगभग चिकना है, इसको मैं ऐसे जस्ट रखा और हल्का सा भी ऐसे किया ना, देखो फिसल के नीचे गिर गया। लेकिन इसी के जगह में मेरा हाथ भी तो सरफेस है। अब इस हाथ के ऊपर मैं अगर रखता हूं ऐसे करके, देखो इतना तक हो गया, लेकिन मेरा गिर रहा नहीं गिर रहा, नहीं गिर रहा, समझ गए, इतना तक कर दिया नहीं गिर रहा, लेकिन देखो इतना कर दिया फिर भी नहीं गिर रहा, इतना कर दिया फिर भी नहीं गिर रहा। जबकि इसमें देखो, इसमें मैं जब रखा इतना थोड़ा कर रहा हूं, जस्ट इतना थोड़ा, देखो फिसल गया, इतना तो दूर की बात है, समझ गए। तो ये किस पे डिपेंड कर रहा, सरफेस के आपके नेचर में, कि सरफेस का नेचर कैसा, नेचर ऑफ the surface, कि मेरा रेगुलर है या इनरेगुलर है, समझ गए। तो जितना ज्यादा इनरेगुलर रहेगा यानी सरफेस खराब रहेगा, उतना ज्यादा फ्रिक्शन का वैल्यू बढ़ेगा। Clear my point. जैसे मेरा हाथ में यहाँ पे मेरा फ्रिक्शन ज्यादा हो रहा है, समझ गए। चलिए ये चीज आपका हो गया। वही कहा गया independent of the area of the contact. Second number में आप ध्यान दोगे तो सेकंड नंबर में क्या कहा गया है, ग्रीन कलर से देखो, एरिया ऑफ कॉन्टेक्ट पे डिपेंड नहीं करता है, एरिया ऑफ कॉन्टेक्ट में डिपेंड नहीं करता है। इस बात का ध्यान आप समझ रहे हो कि नहीं। एरिया ऑफ कॉन्टेक्ट पे, एरिया बड़ा है या छोटा उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। जैसे मैं मेरा हाथ है, ये हाथ की जगह मैं दो हाथ कर लेता हूं, फिर भी ये बॉडी थोड़ा ना स्लाइड कर जाएगा, पहले एरिया बढ़ गया तो स्लाइड कर जाएगा, नहीं, तब भी स्लाइड नहीं करेगा क्योंकि सरफेस खराब है। अब इस ये फोन देख लो, इस फोन को मैं इतना बड़ा लिया हूं, अब इसके जगह मैं कोई छोटा भी चीज लेता हूं, लेकिन वो अगर चिकना है तो फिसल ही जाएगा। तो एरिया ऑफ कॉन्टेक्ट पे मेरा डिपेंड नहीं करता, इंडिपेंड होता। किस पे डिपेंड करता, नेचर पे, नेचर पे डिपेंड करता। तो यहाँ पे वही कहा गया कि नेचर में चाहे तो इसको मैं लिख सकता हूं कि डिपेंड किस में करता है, आप यहाँ पे कर देना कि depend on nature of surface, surface के नेचर पे डिपेंड करता है। और फिर कहा गया है और एक चीज क्या लास्ट का क्या कहा गया, थर्ड नंबर में देखो यहां कहा गया क्या, directly proportional to the normal force.
नॉर्मल फोर्स के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। इसका क्या मतलब हुआ भाई, इसका क्या मतलब हुआ, जैसे यहाँ कहा गया है, अगर आप ध्यान दे रहे हो कि direction to the normal force, यानी कि जो भी मेरा ऑब्जेक्ट है, ये जो मेरा नॉर्मल फोर्स लग रहा है, सरफेस के नॉर्मल लग रहा फोर्स, इसके डायरेक्टली फोर्स मेरा होता है फ्रिक्शन, फ्रिक्शन फोर्स। मतलब F अगर मेरा बढ़ रहा है, ये लोड अगर बढ़ रहा है तो ये भी बढ़ेगा, ये डायरेक्टली ये अगर बढ़ेगा तो ये भी बढ़ेगा, ऑब्वियसली बात है। अगर आप लोड बढ़ा रहे हो ज़्यादा तो ज़्यादा फ्रिक्शन लगाएगा, सिंपल सा लॉजिक है। अलग बात है कि जब बहुत लोड बढ़ा दिए, जितना फ्रिक्शन ये नहीं लगा पाए तब तो मोशन कर जाएगा, लेकिन जब तक आपका लोड बढ़ेगा तब तक फ्रिक्शन भी बढ़ते हुए जाएगा, है ना। और हाँ, अगर आप बोलेंगे सर फ्रिक्शन कब बढ़ता है, तो फ्रिक्शन आपका बढ़ता है वेट के साथ साथ, वजन के साथ साथ। जितना ज़्यादा वजनदार कोई चीज़ रहेगा उसको फोर्स लगाने में ज़्यादा मेहनत लगता है, क्यों? फ्रिक्शन फोर्स ज़्यादा। जैसे कि अगर मैं इस चार्जर को बात करूं, देखो चार्जर को मैं चाहूँ तो इस पेन से ही धक्का देके इसे मूव करवा सकता हूँ। देखो मूव हो रहा ना, ये फिर मान लेते हैं इसके ऊपर रख देता हूँ मैं, देखो यहाँ पे रखा है ना, यहाँ पे रखा, इसका वजन कम है तो फ्रिक्शन फोर्स यहाँ कम लगेगा, तो देखो कितना इजीली चल गया। ऊपर से सरफेस चिकना है और इजी हो गया। इसको मैं रखा, माचिस को रखा, इसको किया ऐसे चल गया। लेकिन सेम चीज को अगर मैं क्या करता हूँ, ये देख सकते हो पिस्टन है, ये लोहा का है पूरा, इसको मैं रख दिया, मेरा फोन ना खराब हो जाए, इसको मैं वजन उठा नहीं पा रहा हूँ, ये मैं पेन तो दूर की बात है, हाथ से भी धक्का देके नहीं जाएगा क्योंकि बहुत वजनदार है, वजन के बेसिस पर फ्रिक्शन भी ज़्यादा लगता है, समझ गए। चलिए अब चलिए ये हो गया। अब बात करते हैं आगे, आगे क्या कहा गया, फर्स्ट नंबर ध्यान दे रहा, ओवर हीटिंग का बात करा गया है। सेकंड नंबर देखो यहाँ पे टेम्परेचर का बात करा गया है, और थर्ड नंबर बात क्या है, अप्लाइड फोर्स का वेस्ट जो होता है, तीन नंबर देखना। अब इन तीनों के बारे में डिस्कस करते हैं। चलिए देखो क्या क्या कहा गया। पहला अगर आप ध्यान दोगे, कहा गया over heating, evil effect of friction, यानी फ्रिक्शन का जो इवल इफेक्ट है, है ना, ओवर हीटिंग मतलब इसका बुराई क्या क्या है, फ्रिक्शन जब अप्लाई करते हो उसका खराबी क्या क्या है वो जान लेते हैं। खराबी ये है कि ओवर हीटिंग बहुत करता है। जब दो चीज आपस में फ्रिक्शन होता है, रगड़ता है, आप हाथ को ये काम करा रगड़ो तो देखो कुछ देर के बाद आपका हाथ गर्म हो जाता है, ओवर हीटिंग हुआ ना। तो ओवर हीटिंग का बहुत, कोई भी मेटल पीस जब जो धातु आपस में रन करता है तो फ्रिक्शन जनरेट होता है, तो फ्रिक्शन की वजह से गर्म होता है, और गर्म की वजह से मेल्ट कर सकता है। आयरन ही तो है, आयरन मेल्ट कर सकता है, और आयरन मेल्ट ना करे लेकिन आपको पता लोहार लोग क्या करता है, आयरन को गर्म करे तो उसका शेप एंड साइज को ढाल देता है, बेंड कर सकता है। तो अगर आप ओवर हीटिंग करोगे, ज़्यादा गर्म कर दोगे तो ओवर हीटिंग की वजह से बेंड भी हो सकता है, डिफ्लेक्शन हो सकता है, या फिर मेल्ट हो सकता है, कई तरह का दिक्कत आ सकता है। तो ये फ्रिक्शन का डिसएडवांटेज है, बुराई है। इसके अलावा टेम्परेचर कहा गया है कि temperature of the surface increase, अगर कोई फ्रिक्शन किसी चीज में चल रहा तो उस पार्ट को भी गर्म कर देता है, ये भी खराब बात है। अगर आप उसको गर्म नहीं करना चाहते हो तो गर्म होने से वजह से दिक्कत आ सकता है, है ना। अप्लाइड फोर्स is wasted. और समटाइम क्या होता है कि मान लेते हैं जैसे इस तरह का चीज है, ये मेरा इतना बड़ा पिस्टन है, लोहा का पूरी तरह से कास्ट आयरन का है, अब इसको मैं हाथ में रखा हूँ, अब मैं अगर सोच रहा हूँ इस पेन से इसको धक्का दे दूँ ना तो इम्पॉसिबल है, धक्के नहीं दे पाऊँ, इतना वर्ड। तो मैं यहाँ पे लगा रहा हूँ, पूरा वजन लगा रहा हूँ, तो भाई साहब कितनों में वजन लगा रहा हूँ, हिल ही नहीं पा रहा।
It means मेरा जो फोर्स लगाए वो तो वेस्ट हो गई। मान लो कोई बड़ा सा ट्रक है, वो खराब हो गया, कोई दो आदमी आकर धक्का लगा रहा, सुबह से लेकर शाम तक धक्का लगा रहा, हिला नहीं पाया, तो वहां पे उन दोनों का जो एनर्जी वो तो वेस्ट हुआ। कोई मोटर चला दिए जनरेटर के थ्रू उसको खींचना चाह रहा है, या फिर कोई क्रेन से खींचना चाह रहा है, लेकिन इतना बड़ा भारी भरकम वो चीज़ है, वाले वो ट्रेन है, क्रेन का भी पूरा वजन हो जाएगा, वेस्ट जाएगा, पावर एनर्जी सब बर्बाद होगा, तो बर्बाद होता फ्रिक्शन की वजह से, है ना, समझ गए। चलिए अब थर्ड नंबर यहाँ पे बात करा गया है कि आप फ्रिक्शन को रोक कैसे सकते हो, रोकने का क्या उपाय है, रिड्यूसिंग the friction, friction को रोकने के लिए क्या क्या कर सकते हैं। तो देखो पहला नंबर में कहा गया है लुब्रिकेशन का अप्लाई करना, है ना, लुब्रिकेशन का अप्लाई करना। सेकंड नंबर कहा गया है सोप, साबुन का सॉल्यूशन जो होता है उसको लगाना। तीसरा नंबर में कहा गया पाउडर अप्लाई करना, और चार नंबर में कहा गया स्ट्रीमलाइन का लगाना। तो इन चारों को देखो क्या क्या कहा गया, ध्यान दो। सबसे पहले क्या कहा गया है यहाँ पे, अगर आप ध्यान दे रहे होंगे, अप्लाइड लुब्रिकेशन। लुब्रिकेंट कोई भी, जैसे ग्रीस लगा लो, तेल लगा दो, वो अगर लगा दोगे तो ऑटोमेटिकली कोई चीज़ अगर फिसल नहीं रहा तो फिसल नहीं लगेगा, तो आपका क्या होगा, फ्रिक्शन कम हो गया। सेकंड चीज का आ गया सॉफ्ट सॉल्यूशन। सॉफ्ट सॉल्यूशन का भी यूज करोगे, अगर रफ सरफेस है, कोई चीज आपको लेके जाना है, भारी भरकम चीज है, उसको सॉफ्ट सॉल्यूशन लगा दो, सॉफ्ट सॉल्यूशन तो फिसल जाएगा। नहाते होंगे ना, कभी नहाते होंगे आप बाथरूम में, तो बाथरूम में अगर जब नहाते हैं तो कभी देखना फिसलने की वजह से किसी को चोट लगता है, बच्चा को खासकर, है ना, क्योंकि वो क्या करता है, फिसल जाता है, ज़्यादा बैलेंस नहीं कर पाता है। आप भी कभी ना कभी फिसले होंगे, अगर साबुन उबुन रह जाता है और नहा रहे हो और कहीं चल के आ जा रहे हो कोई, है ना, तो पता चला कि फिसला और फिसल के चोट लग जाता है, है ना। ऐसा तो कई बार ऐसा हुआ है, हम लोग एक बुजुर्ग दादी थी जिसको चोट लगने की वजह से सिर फट गया था, ठीक है, उसी के वजह से कि गए टाइल्स लगा हुआ था, उसमें फिसला और फिसल के सिर चोट लग गया। समझ सकते हो फ्रिक्शन को क्या करता है, तो पूरा रिड्यूस कर देता, समझिए। एक तो टाइल्स में वैसे भी चिकना रहता सरफेस, जिसके वजह से सरफेस फिनिश क्या हो जाता, चिकना की वजह से फ्रिक्शन और कम हो जाता है, उसमें साबुन आ गया तो और चिकना कर दिया, ठीक है। इसलिए आज के टाइम पे जो टाइल्स पाया जाता है वो भी अलग अलग तरह का टाइल पाया जाता है ना, शायद विट्रिटिएट और क्या क्या पाया जाता है, तो आपको उस तरह का यूज़ करना चाहिए जिसमें फ्रिक्शन जो है थोड़ा बहुत रहे, ताकि वो अगर आप घर में भी लगा रहे हो तो घर में भी बहुत ज़्यादा देखा जाता है ऐसा कि घर में टाइल्स लगा दिया गया, मार्बल लगा दिया गया और फिसल रहा बहुत कोई, है ना, तो वो भी ध्यान रखना चाहिए आज के टाइम पे कि कैसा आप लगा रहे हो, है ना। Applying powder on the surface, surface को ओवर पाउडर, जैसे आप ये कहाँ पे यूज़ करते हैं अप्लाइंग पाउडर थर्ड नंबर का, आप लोग कैरम बोर्ड खेले होंगे ना, कैरम का गोटी जो होता है ना वो समटाइम ऐसे करके मारा जाता है तो बहुत ही रुक रुक के चलता है, तो क्या किया जाता है, पाउडर हमेशा लगाया जाता है, पाउडर इस तरह करके बोर्ड में लगा के और फिर गोटी में भी लगाया जाता है और फिर लगा मारा जाता है। इससे क्या हो जाता है, फ्रिक्शन कम हो जाता है, जिसकी वजह से जल्दी स्लाइड कर जाता है, स्पीड स्लाइड करता है, राइट। तो वही मोशन को क्या करता है, मोशन को रोकता था, वो नहीं रोकने लगा तो जल्दी जाएगा, स्पीड जाने लगता है। By streamlining the body, streamlining करके एकदम सीधा स्ट्रेट करके, है ना, वो भी आप कर सकते हो, राइट। स्ट्रीम लाइनिंग मतलब क्या होता है, स्ट्रीमलाइनिंग मीन्स क्या होता है कि एक पर्टिकुलर डायरेक्शन पे अगर कोई जा रहा है बॉडी, उसको भेज रहे हो तो उसके वजह से ही फ्रिक्शन मेरा कम होता है। ऐसे से कोई बॉडी जाएगा उसके वजह से और इसके वजह से फ्रिक्शन इसमें आपका कम लगेगा इस वाले में, समझ गए। चलिए ये हो गया। और यहाँ पे कहा गया फ्लूइड जो है लिक्विड और गैस दोनों को कहा रहा है। ये तो मैं आपको पहले बता रखा हूँ कि भाई फ्लूइड कौन होता है, जो फ्लो करता है, लिक्विड भी फ्लो करता है, गैस भी फ्लो करता है, तो इन दोनों को हम लोग फ्लूइड कहते हैं। इन दोनों को क्या कहा जाता है मेरा, फ्लूइड कहा जाता है। तो यहाँ से ये सभी चीजें हो गया ना, फ्रिक्शन का टाइप्स हो गया। अब बात करते हैं यहाँ पे क्या रीजन। रीजन यहाँ पे इस चीज को मैं समझा रहा हूं, मैंने कहा था ना इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट आ जाता है लिमिटिंग फ्रिक्शन। लिमिटिंग फ्रिक्शन क्या था, जब बॉडी अबाउट टू मूव करता है तब तक कहा गया था कि जो फ्रिक्शन लगता है, है ना, फ्रिक्शन एक्सपीरियंस है by a body when it is just about to move. और इस केस में क्या होता है, ये equal to the maximum possible friction लगता है, स्टैटिक फ्रिक्शन मैक्सिमम लगाता है। इसके बाद थोड़ा सा भी अगर फोर्स लगाया जाए तो बॉडी मेरा मूव कर जाता है। तो उसका यहाँ पे है ना, इसको हमने मैं समझाया स्टेट लिमिटिंग फ्रिक्शन है। साथ ही साथ ये मेरा स्टैटिक फ्रिक्शन था, स्टैटिक फ्रिक्शन और नीचे में डायनेमिक फ्रिक्शन, इन तीनों को इस ग्राफ के थ्रू से आपको समझाया गया है। इन तीनों को क्या करा गया है, ग्राफ के थ्रू से आपको समझाया गया है। तो चलिए समझते हैं कि इन तीनों जो है ना वो क्या कहने का बोल रहा, क्या कहने का ट्राई कर रहा है, इन तीनों को चलिए समझते हैं, राइट। चलो वन बाय वन करके देखते हैं। सबसे पहले देखोगे अगर ग्राफ किसकी किस में बीच में लिया गया, पहले ये देखोगे तो इस डायरेक्शन में अगर आप देखोगे वर्टिकल डायरेक्शन पे तो आपको फ्रिक्शन नजर आ रहा है, और अगर आप देखते हो किसमें हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन पे, तो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में आपको लोड दिख रहा है, है ना। इधर आपको फ्रिक्शन नजर आ रहा है, फ्रिक्शन, इधर आपको लिख रहा है अप्लाइड लोड, जो लोड अप्लाई करता है ना उसको लगाया गया, क्लियर। अच्छा, अब यहाँ पे क्या होता है, ये ग्राफ क्या बता रहा है, ये ग्राफ ये बता रहा है जैसे जैसे लोड आप मान लो कोई इस तरह का मेरा हाथ में पिस्टन को रख दिया गया, अब इसको मैं धक्का दे रहा हूँ, लोड लगा रहा, लोड लगा रहा, तो फ्रिक्शन भी बढ़ते जा रहा है। फ्रिक्शन भी तो बोल रहा कि नहीं मैं जाने नहीं दूंगा, नहीं जाने दूंगा, नहीं जाने दूंगा। एक टाइम पीरियड के बाद हारना तो पड़ेगा ही और थोड़ा सा इस तरह से मूव करेगा ही। मैं कर नहीं पा रहा हूँ क्योंकि सच में बहुत वजनदार है, मुझे लग रहा है ये कम से कम आपका 1.5-2 किलो तो होगा ही, है ना। तो एक उंगली से इस तरह करके लगाना तो it's not possible, है ना, नहीं तो गिर भी सकता है। और मैं यहाँ पे लैपटॉप वैपटॉप इतना सारा चीज रखा हुआ, पता चला गिरा और आपका क्लास तो अभी गया ही गया, सारा मेरा डिवाइस टूट फूट गया, तो इसीलिए मैं नहीं कर रहा हूँ ज़्यादा। तो कहने का मतलब क्या है कि जब आप फोर्स अप्लाई करते हो, है ना, तो मान लो लोड अप्लाई करते हो, लोड ये बढ़ाते जा रहे हैं। जैसे मान लो 10 किलो न्यूटन का लोड लगा रहे हैं, 10 किलो न्यूटन, फिर बढ़ाएं 20 किलो न्यूटन बढ़ाएं, तो जब ये बढ़ाएं तो मैंने पिछला में कहा था पिछला स्लाइड में कि फ्रिक्शन भी बढ़ते जाता है, तो हमें फ्रिक्शन भी कुछ ना कुछ बढ़ेगा। मान लो x1 ले लेते हैं, कुछ भी फ्रिक्शन बढ़ रहा है ना। फिर ये मैंने बढ़ाया लोड, तो यहाँ पे x2 और बढ़ा, है ना। इसको भी कुछ यूनिट में ले लेता हूँ मैं, xy क्यों ले लेता हूँ, इसको भी समझ लो कि कुछ आपका जो भी है, है ना, ये भी एक तरह से फ्रिक्शन फोर्स ही होता है। तो ये भी मान लेते इस तरह से लगा, 12 किलो न्यूटन ही लगा, 20 किलो न्यूटन ही लगा, वो भी इसको बैलेंस करके रख रहा है, है ना। ये बढ़ते जा रहा है, बढ़ते जा रहा, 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 बढ़ते जा रहा है। एक टाइम पीरियड होता है, जैसे हमने कहा था लिमिटिंग फ्रिक्शन, कि भाई सर लिमिटिंग फ्रिक्शन क्या होता है, इसके बाद वो बॉडी मेरा मूव कर जाता है। देखो ये कैसा पॉइंट है, ये वैसा पॉइंट है कि इस पॉइंट के बाद, पहली बात तो इस पॉइंट में देखो मैक्सिमम का फ्रिक्शन फोर्स लगता है, इस टाइम में जो फ्रिक्शन लगा है वो मैक्सिमम लगा है, मैक्सिमम फ्रिक्शन फोर्स लगा है। और उस टाइम पे लोड भी देखो, लोड कहीं इतना तक हम लोग अप्लाई कर दिए, तो लोड अभी मैक्सिमम नहीं है, लोड और लगाएंगे, लेकिन लोड समझो यहाँ तक लग चुका है, मेरा लोड यहाँ तक लग चुका है। उस टाइम पीरियड में मैक्सिमम फ्रिक्शन मतलब फ्रिक्शन का वैल्यू मैक्सिमम हो चुका है, वो हार मान जाएगा। इसके बाद जैसे मैं लोड बढ़ाया, इसके बाद अब मैं डायरेक्ट इसी पॉइंट पे जा रहा हूँ, इस पॉइंट पे, इस पॉइंट के बाद जैसे मैं लोड बढ़ाया, देखो यहाँ बढ़ाया, मान लेते यहाँ तक हम लोग 100 किलो न्यूटन तक लोड लगा दिया, अब यहाँ पे 110 लगा दिए, 110 किलो न्यूटन जैसे लगाए ना, मैक्सिमम लिमिट के बाद आपका ये तो मैक्सिमम फ्रिक्शन लग चुका था, फ्रिक्शनल फोर्स, अब ये हार मान जाएगा और फ्रिक्शन अब घटने लगेगा, घट गया, यानी अब जो होगा मोशन स्पीड को होने लगेगा। तो उसके बाद फट से क्या होता है, आपका नीचे गिर जाता है। अब देखो आराम से मोशन करने लगेगा। अब देखोगे तो लोड, अब देखो लोड लगा रहे, लोड लगा रहे, लोड लगा रहे, लोड अप्लाई कर रहे हैं, लेकिन फ्रिक्शन अब नहीं बढ़ रहा है, फ्रिक्शन जस का तस उतने हैं। फ्रिक्शन एक तरह से बोलोगे कि यहाँ जो मेरा फ्रिक्शन लग रहा है वो एक तरह से फिक्स हो गया, फिक्स्ड हो गया, ना बढ़ रहा है ना घट रहा है। या फिर ये बोल सकते हो कि यहाँ फ्रिक्शन मेरा कांस्टेंट हो गया, कांस्टेंट मतलब अब आपका जो, इसीलिए मैंने कहा ना कि जब आप इनिशियली स्टार्ट करोगे, धक्का लगाओगे, तो आपको ज्यादा फोर्स अप्लाई करना पड़ेगा लिमिटिंग तक। जब लिमिटिंग हो जाता है, जैसे इसी पिस्टन को अगर आप देखोगे ना, इस पिस्टन को मैं किसी ऊपर में करके रखूंगा ना तो ज्यादा, चलो ठीक है ठीक है, गिरने नहीं देंगे, इधर मैं कर लेता हूँ। देखो अब ज्यादा लग रहा है, ज्यादा लग, एक बार जब चलने लगेगा ना, फिर देखो आराम से इस तरह करके एक उंगली से भी, उसके बाद चलने के बाद एक उंगली से भी चल जाता है। स्टार्टिंग में बहुत फोर्स लगा, लेकिन जब मोशन करने लगता तो फिर इजीली चल जाता है, है ना, क्योंकि उसके बाद फ्रिक्शन फोर्स कम हो जाता है और कम ही लगता है। क्योंकि देखो ना, ये देखो यहाँ पे अचानक यहाँ था इतना मेरा फ्रिक्शन, फ्रिक्शन ये ड्रॉप कर गया। यहाँ मेरा क्या था, ये मेरा फ्रिक्शन मैक्सिमम था, ये फ्रिक्शन जो यहाँ पे कम है, क्योंकि ये फ्रिक्शन यहाँ आ रहा है तो फ्रिक्शन यहाँ पे कम लग रहा है। अब ये कांस्टेंट हो गया। अब देखो चलते जा रहा है, चलते जा रहा है, चलते जा रहा है, लोड बढ़ते जा रहा है, ये सब लोड बढ़ा रहे, लोड बढ़ा दे रहे, मोशन कर रहा है, मोशन कर रहा है, लेकिन फ्रिक्शन बढ़ नहीं रहा है। तो ये चीज देखने को मिलता है। अब यहां से लेकर इतने इस रीजन को क्या कहा जाता है, इस रीजन को कहा जाता है स्टैटिक फ्रिक्शन। क्यों? यहां तक बॉडी मेरा रेस्ट कंडीशन पे था, लोड लग रहा था, फ्रिक्शन भी लग रहा था, लेकिन मेरा मोशन नहीं हो रहा था। इस टाइम पीरियड के बाद मेरा मोशन हुआ, ये ध्यान रखना। आपको अगर लग रहा है सर ऊपर जा रहा तो फ्रिक्शन में लग रहा है, इधर लोड लग रहा तो मोशन नहीं हो रहा, यहां तक बॉडी मेरा रुका हुआ है, यहां तक रुका हुआ बॉडी रुका हुआ है, समझ गए। इसके बाद देखो कहा गया बॉडी टेंस टू मूव। अब यहां के बाद जब होता है ना तब बॉडी मूव करता है, इसीलिए स्टेटिक फ्रिक्शन कर रहे हैं यहाँ पे, ये लिमिटिंग, इसके बाद मूवमेंट स्टार्ट हो जाता है और मूवमेंट के बाद इधर आ जाता है काइनेटिक फ्रिक्शन। मतलब अब यहाँ पे बॉडी मेरा मोशन कर रहा, फ्रिक्शन तो लग रहा है लेकिन फ्रिक्शन बहुत ही कम लग रहा है, मैक्सिमम से तो कम ही लग रहा है, है ना, समझ गए। इसीलिए यहाँ पे कहा गया कि स्टेटिक फ्रिक्शन जो होता है वो very very greater than the kinetic friction है, जो मैं आपको पहले समझाया था इस केस में कि भाई स्टेटिक फ्रिक्शन बहुत ज्यादा लगता है काइनेटिक से। अभी आप समझ गए होंगे प्रोफाइल के बेसिस पे भी कि स्टेटिक फ्रिक्शन देखो यहाँ तक मैक्सिमम लग रहा है, जबकि काइनेटिक फ्रिक्शन कहाँ लग रहा है, यहाँ तक लग रहा है। तो this is your kinetic friction और यहाँ लग रहा क्या आपका स्टेटिक फ्रिक्शन। तो स्टेटिक फ्रिक्शन आपका बहुत ज्यादा होता है than the kinetic friction. And the maximum limit of friction is called limiting friction. और ये जो लिमिटिंग फ्रिक्शन होता है ये कौन होता है, मैक्सिमम लिमिट फ्रिक्शन होता है, जहां पे मैक्सिमम फ्रिक्शन फोर्स अप्लाई किया जाता है उस बॉडी को रोकने के लिए, उसके बाद मूव कर जाता है। क्लियर, ये चीज क्लियर हो गया। चलिए अब देखिए बात करते हैं किसके बारे में, लॉज के बारे में। ये जो मैंने लिमिटिंग फ्रिक्शन के बारे में आपको कहा कि जस्ट अबाउट टू मूव होता है, इसका कुछ क्या होता है, कुछ लॉज हो जाता है। वैसे लॉज के बारे में आप लोग कुछ पता होगा, है ना, या अभी आपने पढ़ लिया, लेकिन आपको ये पूछा जाता है, ऑप्शन में दिया जाता है कि which one of is not a laws of limiting friction, इनमें से कौन मेरा लिमिटिंग फ्रिक्शन का लॉ नहीं है, तो आपको पता होना चाहिए। देखो तो कहा गया these are the law govern the limiting friction between any two surfaces. किसी दो सरफेस के बीच में लिमिटिंग फोर्स ऑफ फ्रिक्शन का जो लॉ लगता है वो क्या कहता है उसके बारे में कहा गया। सबसे पहले कहा गया है limiting friction always oppose the motion of the body over another. एक अगर इस तरह की बॉडी है, ए बॉडी, और कोई बॉडी मेरे यहाँ पे बी बॉडी है, तो कहा गया लिमिटिंग फ्रिक्शन जो होता है ऑलवेज अपोज the motion. हमेशा अगर ये बॉडी मान लो मूव करना चाह रहा है, है ना, मूव करना चाह रहा है ड्यू टू लोड के वजह से करना चाह रहा, लोड मोशन नहीं बोलूंगा, मोशन मतलब हो सकता है आपको लगा मोशन कर दिया, मान लो लोड यहाँ पे लगा रहे हैं हम लोग, क्या लगा रहे हैं यहाँ पे, अगर लोड लगा रहे हैं तो इसको जो रोकने का ट्राई करता है ये मेरा फ्रिक्शन करता है, अपोज करेगा हमेशा, है ना, समझ गए, ऑलवेज अपोज करता है, रोकता है इसको। सेकंड कहा गया है the limiting friction force act in the direction of opposite to the friction. वही देखो अपोजिट लग रहा है, ये अगर इधर जा रहा तो ये मेरा इधर जा रहा, अपोजिट लगता है। थर्ड कहा गया है limiting friction is independent of the area of the contact between the surface. ये जो होता है ना एरिया, इसके एरिया ऑफ कॉन्टेक्ट जितना है उस पर डिपेंड नहीं करता, एरिया पे तो कभी डिपेंड नहीं करता है। तो डिपेंड किस में करता है, ये मेरा करता है देखो फिफ्थ नंबर में नेचर ऑफ the surface पे, कि नेचर इसका कैसा है, क्या इन दोनों के बीच में जो चिकना सरफेस है ये इन दोनों के सरफेस खराब है, रफ है, उस पर डिपेंड करता है। और फोर्थ नंबर में कहा गया है limiting friction increase, limiting friction जो होता है वो मेरा इंक्रीज करता है with increasing the weight of the body समझ गए? यानी अगर बॉडी मेरा बढ़ेगा, ये मैं आपको पहले बताया हूं कि ज़्यादा वजनदार अगर कोई चीज़ रहेगा उसको मोशन करवाने के लिए ज़्यादा लोड अप्लाई करना पड़ता है, क्यों? उसमें ज़्यादा फ्रिक्शन है। और वजनदार है उसमें और आपको मेहनत करना पड़ेगा, क्योंकि जैसे जैसे वेट बढ़ता है वैसे वैसे उसका फ्रिक्शन भी बढ़ते हुए चला जाता है, फ्रिक्शन फोर्स भी बढ़ता है। वही कहा गया कि limited friction increase with increasing in the weight of the body. मतलब कि लिमिटेड फ्रिक्शन क्या हो जाए, जहां पे मैक्सिमम फोर्स अप्लाई करेगा, मैक्सिमम फ्रिक्शन फोर्स अप्लाई करने का उस बॉडी को रेजिस्ट करने के लिए, रोकने के लिए, तो जितना ज़्यादा वजन उतना ज़्यादा लिमिटिंग, उतना ज़्यादा वहां पे ज़्यादा आपको फोर्स लगाना पड़ेगा मोशन करवाने के लिए, यानी लिमिटिंग फ्रिक्शन फोर्स ज़्यादा बढ़ गया है। क्लियर? तो ये आपका कुछ 4-5 पॉइंट है जिसको ध्यान रखना है। ये सारे के सारे क्या होता है, लॉज होता है लिमिटिंग फ्रिक्शन का। क्लियर हो गया? चलिए नाउ अब लॉज के बारे में क्या करेंगे, लॉज के बारे में थोड़ा डिफाइन करते हैं, इन सबसे और कुछ कुछ क्वेश्चन बनता है इसके बारे में समझते हैं। इसमें हम लोग 3 लॉ के बारे में डिस्कस करेंगे। फर्स्ट लॉ ऑफ फ्रिक्शन देखेंगे, then हम लोग सेकंड देखेंगे, सेकंड लॉ ऑफ फ्रिक्शन, और फिर देखेंगे थर्ड लॉ ऑफ फ्रिक्शन। तो चलिए डिस्कस करते हैं लॉज ऑफ फ्रिक्शन। आखिर लॉज ऑफ फ्रिक्शन क्या कहता है sir? First law of friction क्या कहता है, सेकंड लॉ ऑफ फ्रिक्शन क्या कहता है, थर्ड लॉ ऑफ फ्रिक्शन क्या कहता है, और इनसे कहां कहां से आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनता है, इन सबको चलिए डिस्कस करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं फर्स्ट लॉ ऑफ फ्रिक्शन का। तो देखो फर्स्ट लॉ ऑफ फ्रिक्शन क्या कहता है, सिंपल ये कहता है कि friction always oppose the motion, हमेशा मोशन को अपोज करता है। अगर मोशन हो रहा है तो उसको रोकता है, कहने का मतलब ये है मोशन करना चाह रहा है तो उसको रोकता है, इधर जाएगा तो उसको क्या करेगा, रेजिस्ट करेगा, उसको क्या करता है, अपोज करता है। And comes into play when body urge to move, और ये हमेशा कब लगता है, जब कोई बॉडी मूव करना चाहता है। अर्ज टू मूव मतलब चाहता है, जब कोई बॉडी मेरा मोशन करना चाहता है तब ये मेरा एक्शन में आता है। जब तक बॉडी मेरा एक्शन में नहीं, मोशन नहीं करवाना चाहेगा तब वो रखा हुआ रहने दो, रखा हुआ रहने दो। एयर के वजह से भी अगर इसको धक्का लग रहा है तो फट से फ्रिक्शन फोर्स उसमें लगेगा ही तुरंत। जब भी कोई बॉडी मूव करना चाहता है तब मेरा एक्शन में आता है, मतलब तब तक वो सोया हुआ था, अचानक बॉडी कोई मूव कर रहा, हवा या कोई लगा, अरे हाँ कैसे जाने देंगे, ऐसे कैसे जाने देंगे, इसका वजन इतना ज्यादा है, तब आता है। और हमेशा अपोज करता है, जिधर मोशन हो रहा है उसके अपोजिट में लगता है। तो ये कहलाता है मेरा फर्स्ट लॉ ऑफ फ्रिक्शन। ध्यान रखना, ये पूरा स्टेटमेंट पूछा जाता है, ये पूरा स्टेटमेंट आपको पूछा जाएगा। सेकंड चीज, इसी से क्या निकलता है फर्स्ट लॉ ऑफ फ्रिक्शन से, that friction force जो होता है always direction opposite to motion, जिधर आपका मोशन रहता है उसके जस्ट अपोजिट में एक्ट करता है। तो ये आपको पता पहले से ही, तो दो हो गया। तीसरा ये क्या कहता है, तीसरा ये क्या कहता है, that according to first law of friction the frictional force increase with increasing in normal force. जैसे जैसे मेरा यहाँ पे क्या होगा, नॉर्मल फोर्स जो रहता है सरफेस के नॉर्मल फोर्स मेरा बढ़ेगा, वैसे वैसे फ्रिक्शन फोर्स भी बढ़ेगा। जैसे मान लो आप कम लगा रहे ताकत तो कम फ्रिक्शन लग रहा है, ज्यादा लगा तो ज्यादा लगाएगा।
अब बहुत ज्यादा लगेगा तब तो हार मान जाएगा, क्योंकि मैक्सिमम लिमिट के बाद हार, लेकिन हाँ जब तक उसका मैक्सिमम लिमिट ना पहुंच जाए, जहां पे उसका मैक्सिमम फ्रिक्शन फोर्स ना करे, तब तक मेरा लोड के साथ साथ नॉर्मल फोर्स के साथ मेरा फ्रिक्शन फोर्स भी बढ़ते जाता है, है ना, जब तक कि हार ना मान जाए। हार कब मानता है? मैक्सिमम लिमिटिंग फोर्स में, समझ गए, जहां पे ये मैंने कहा था इस जगह पे ये हार मान जाता है लिमिटिंग फोर्स ऑफ फ्रिक्शन पे, जहां पे क्या होता है कि मैक्सिमम आपका फ्रिक्शन फोर्स लगता है, क्योंकि उसके बाद जैसे काइनेटिक आ जाता है, गति करने लगता है, तो फ्रिक्शन फोर्स यहाँ पे क्या हो जाता है, मिनिमम हो जाता है, कम हो जाता है, यहाँ पे मैक्सिमम लगता है फ्रिक्शन फोर्स। इस तक यहाँ तक मेरा बॉडी रेस्ट कंडीशन में रहता है, लेकिन इसके बाद मेरा मोशन करता रहता है, इसलिए इसको स्टैटिक फ्रिक्शन कहा गया था, बॉडी रुका हुआ रहता है, समझ गए। चलिए ये चीज हो गया। तो this is all about the first law of friction. अच्छा यहाँ पे लिखा हूँ काइनेटिक, मतलब ये काइनेटिक के बारे में बताता है। क्यों बताता है? क्योंकि देखो ये क्या बोला, friction always oppose to the motion when it's come into the play, समझ गए, play only when the body urge to move, मतलब ये तभी लगता है, हमारा बात समझना, फर्स्ट लॉ ऑफ फ्रिक्शन मेरा, फर्स्ट लॉ ऑफ फ्रिक्शन तभी लगेगा जब, है ना, ओनली when, देखो कहा गया है ओनली when, जब बॉडी मेरा मूव करना चाहेगा, तो मूव करेगा तब फर्स्ट लॉ ऑफ फ्रिक्शन लगेगा, यानी काइनेटिक मोशन के बारे में बात कर रहा ना, काइनेटिक के बारे में बात कर रहा, तो इसीलिए इंपॉर्टेंट है कि बोला जाए कि जो मेरा फर्स्ट लॉ ऑफ फ्रिक्शन है वो किसके बारे में बात करता है, स्टेटिक के बारे में या काइनेटिक के बारे में। तो याद रखना ये काइनेटिक के बारे में बात करता है। बहुत कोई सोचता है पहले फर्स्ट लॉ काइनेटिक के बारे में बात करता है, है ना, क्योंकि ये रोकता है, लेकिन रोकता है सही बात है, ये मेरा रोकता अपोज करता है मोशन को, लेकिन कब अपोज करता है, जब काइनेटिक होगा तब, जब बॉडी अर्ज मूव करना चाहेगा तभी लगेगा, इसलिए काइनेटिक में आ गया। काइनेटिक होगा, काइनेटिक करना चाहेगा जब तक रुका हुआ है, कि अगर ये हो जाता सर ये स्टेटिक के बारे में बात कर रहा है, तो जब बॉडी पत्थर को कहीं रख दो आप एकदम वैक्यूम में, कोई एयर वगैरह भी नहीं है, तो कोई दिक्कत नहीं है, फिर यहाँ पे फर्स्ट लॉ ऑफ फ्रिक्शन लगेगा ही नहीं। ये फर्स्ट लॉ ऑफ फ्रिक्शन तभी लगेगा जब इसको कोई धक्का लगाना चाहेगा, खींचना चाहेगा, तब लगता है, नहीं जब काइनेटिक का बात करेगा तभी लगेगा, इसलिए इसको काइनेटिक के बारे में कहा गया। फिर बात करते हैं सेकंड लॉ ऑफ फ्रिक्शन के बारे में। सेकंड लॉ ऑफ फ्रिक्शन क्या बोलता है, ये बोलता है that the magnitude of limiting friction is enough to prevent the motion of the body. आप लोग को पता है कि जो मेरा लिमिटिंग फ्रिक्शन हो तो क्या होता है, इस तरह ग्राफ में लिया था, इधर लिया था मैं फ्रिक्शन का, है ना, इधर लिया था मैं लोड का, तो ऐसे ऐसे करके लोड अप्लाई कर रहे हैं तो फ्रिक्शन भी बढ़ते जा रहा बढ़ते जा रहा, एक टाइम पीरियड के बाद क्या होता है, मैक्सिमम होता है, उस टाइम के बाद एक घट जाता है और फिर मोशन करने लगता है। ठीक है, क्या करने लगता है आपका, मोशन करने लगता है, कुछ इस तरह से, ऐसा कुछ, ऐसा कुछ होता है, राइट, ऐसा कुछ होता है। ये होता है लिमिटिंग फ्रिक्शन, यहाँ पे होता है लिमिटिंग फ्रिक्शन, यहाँ पे आपका मैक्सिमम फ्रिक्शन फोर्स लगता है, फ्रिक्शन फोर्स जो लगता है वो मैक्सिमम लगता है। इसके बाद बॉडी रोक नहीं पाता है बॉडी को, है ना, अगर उससे ज्यादा अगर आपने लोड अप्लाई किया, ये आप फोर्स अप्लाई कर रहे हो, ये जो धीरे धीरे बढ़ते जा रहा बढ़ते जा रहा, ये मान लो 10 है, 20 है, 30 है, 50 है, मान लो 50 किलो न्यूटन का आपने लगाया, उस समय तक बॉडी मूव कर रोक पाया। इसके बाद जैसे आपने 60 किया, इस पॉइंट तक गया 60 किलो न्यूटन, बॉडी मेरा आप रोक नहीं पाया, अब इसका फ्रिक्शन फोर्स कम होने लगेगा, और आप बढ़ाते जाओगे लोड को और फ्रिक्शन फोर्स कम होने लगेगा, और फिर उसके बाद एक कांस्टेंट हो जाता फ्रिक्शन, और घटता भी नहीं है बढ़ता भी नहीं है, और आपका चलते हो जाता, मोशन करते रहता बॉडी। तो ये हो जाता काइनेटिक आपका फ्रिक्शन हो गया, काइनेटिक जैसे यहाँ पे समझा गया ना, ये आपका काइनेटिक फ्रिक्शन हो गया।
इस टाइम पे बॉडी मूव करने लगता है, यहां मोशन करता है। लेकिन इससे पहले अगर बोलेंगे सर इससे पहले क्या बॉडी मूव करता? नहीं, अभी बॉडी रुका हुआ है, यहां रेस्ट कंडीशन पे रहता है। तो यानी कि वही कहा गया कि लिमिटिंग फ्रिक्शन जो होता है ये इनफ होता है बॉडी को रोकने के लिए। बिल्कुल सही बात है कि उससे पहले पूरी तरह से रेस्ट कंडीशन में रहा ये पूरा कंडीशन, इसलिए इसको हम लोग क्या कहते हैं, मैंने आपको कहा था इसको स्टेटिक फ्रिक्शन कहा जाता है। क्यों? क्योंकि इस समय पर बॉडी मेरा रेस्ट कंडीशन में रहता है, यहां तक आपका बॉडी रेस्ट में ही रहता है। तो लिमिटिंग फ्रिक्शन मेरा अब मतलब ये जो होता है ये इनफ मतलब बहुत होता है बॉडी को रोकने के लिए। और ये ऑब्वियसली बात है रोकने का काम करा कि लिमिटिंग फ्रिक्शन तक बॉडी को रोके हुए रहेगा, उतना दम है। जैसे कोई वो बोलूंगा इसका लिमिटिंग फ्रिक्शन कितना है, तो बोलेंगे 500 किलो न्यूटन, मतलब कि 500 किलो न्यूटन तक कोई भी आ जाए, कोई भी महाबली आ जाए, कोई आ जाए, उसको हिला नहीं सकता। उसके ज्यादा कोई लगाता है तब हिला पाएगा। यानी स्टेटिक का बात कर रहा है कि हिला नहीं सकता सर इतना किलो न्यूटन तक, इतना लिमिट तक, लिमिटिंग फ्रिक्शन तक कोई बॉडी को हिला नहीं सकता है। तो स्टेटिक का बात कर रहा है। तो सेकंड लॉ मेरा स्टेटिक का बात करता है और ये बोलता है कि लिमिटिंग फ्रिक्शन तक बॉडी को आप हिला नहीं सकते हो, बस सिंपल सा लॉजिक है, मोशन को रोक सकता है, इनफ है बॉडी में इतना फोर्स, राइट। अब बात करते हैं किसके बारे में, थर्ड लॉ ऑफ फ्रिक्शन का। देखते हैं कि आखिर मेरा थर्ड लॉ ऑफ फ्रिक्शन क्या कहता है। तो थर्ड लॉ ऑफ फ्रिक्शन ये कहता है dear that the normal force जो मेरा लगता है, नॉर्मल रिएक्शन, जैसे कि समझना मेरी बात, यहाँ पे कोई मेरा इस तरह से बॉडी है, कोई मेरा एक बॉडी है, इस बॉडी का अपना वजन होगा और वो वजन हमेशा किधर डायरेक्शन करेगा, डाउनवर्ड डायरेक्शन में लगेगा, है ना। ऑलवेज याद रखना ये ऑलवेज मेरा, कि ग्रेविटी के वजह से हमेशा ये डाउनवर्ड डायरेक्शन पे ही एक्ट करता है। क्या होता है, ये वेट होता है, weight of the body always act on downward direction due to gravity. अच्छा, इसको अपोज करने के लिए, बैलेंस करने के लिए एक मेरा नॉर्मल फोर्स, नॉर्मल रिएक्शन लगता है। नॉर्मल है ये, क्या है मेरा नॉर्मल रिएक्शन फोर्स है, रिएक्शन है। और नॉर्मल रिएक्शन ऑलवेज क्या होता है, परपेंडिकुलर टू the surface होता है, सरफेस के परपेंडिकुलर ऊपर लगता है। ये जा रहा तो उसको बैलेंस करने के लिए बिल्कुल स्ट्रेट लगेगा तभी तो बैलेंस करेगा। क्लियर my point not, है ना, क्लियर my point not. ये मेरा अगर इस तरह करके लग रहा है तो अगर मेरा बात समझ रहे, ये देखो नीचे आना चाह रहा है, देखो मैं छोड़ूंगा नीचे आया, छोड़ू नीचे आया, तो नीचे क्यों आया, वेट के चलते, इसका वजन है, वजन के चलते, ग्रेविटी के चलते नीचे जा रहा है। लेकिन मेरा हाथ क्यों रोका, हाथ ऊपर की तरफ इतना ही लोड लगा रहा है, इसको रोक दिया। यहाँ पे कितना लगा, एकदम अपोजिट डायरेक्शन में लगा और एकदम सेम लगा, तो नॉर्मल रिएक्शन लगा रहा है उसको, वही हो गया। और अगर ये बॉडी मूव करना चाहता है तो इधर ऑब्वियसली बात है एक इस तरह करके क्या लगेगा, एक पी फोर्स लगेगा जिसको मूव करवाना चाहेगा लोड लगा के। और इसको अपोजिट कौन करता है, अपोज कौन करता है, इसको अपोज करता है मेरा फ्रिक्शन फोर्स। ये मेरा फ्रिक्शन है, फ्रिक्शन जो फोर्स होता है वो मेरा क्या करता है, जो अप्लाइड फोर्स होता है उसको रोकने का ट्राई करता है। अभी डिपेंड करता है फ्रिक्शन फोर्स लिमिट तक रोकेगा, उसके बाद मोशन हो जाएगा तो हो जाएगा। ये चार कंडीशन है। तो this is your free body diagram किसी भी ऑब्जेक्ट का लेंगे। अब on the basis of that third law of friction क्या कहता है आप समझ में आ जाएगा कि जो नॉर्मल रिएक्शन होता है एन, नॉर्मल रिएक्शन एल होता है, ये ऑलवेज में ना नॉर्मल टू the surface लगता है। सरफेस के क्या लगता है, नॉर्मल 90 डिग्री लगता है, ये कहा गया। एंड और जो रेशियो होता है किसका, applied force to the normal reaction. Applied force मेरा क्या पी है, तो अप्लाइड फोर्स है यहाँ पे क्या पी है, है ना। एक सेकंड, अप्लाइड रिएक्शन बोलूंगा, सॉरी, है ना, एक सेकंड। जो अप्लाइड यहाँ पे मेरा अप्लाइड फोर्स ऑफ फ्रिक्शन है to the normal reaction is equal to the coefficient of friction. जो अप्लाइड मेरा यहाँ पे फोर्स का आगे नहीं, फोर्स ऑफ फ्रिक्शन है, फोर्स ऑफ फ्रिक्शन है, ये फोर्स ऑफ फ्रिक्शन है, ये F लिखा गया है, इसीलिए ध्यान रखना ये F, ये वाला F है। तो एक तरह से क्योंकि ये भी फोर्स ही तो है, ये भी फोर्स है और ये P जो है ये भी फोर्स है। अंतर क्या है कि ये मेरा अप्लाइड फोर्स है और ये मेरा ये फ्रिक्शनल फोर्स है। मैं यहाँ पे अप्लाइड फोर्स लिए, अप्लाइड फ्रिक्शन फोर्स बोलेंगे, यहाँ पे अप्लाइड फ्रिक्शन फोर्स बोलेंगे। तो अप्लाइड फ्रिक्शन फोर्स जो होता है और नॉर्मल जो होता है मेरा, नॉर्मल जो मेरा होता है नॉर्मल रिएक्शन, इसके जो रेशियो होता है इसको हम लोग कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन म्यू कहते हैं। कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन क्या कहते हैं, म्यू कहा जाता है। इसलिए देखो यहाँ पे लिख दिया। अच्छा, और कोई अगर बोला जाए कि सर अभी फिलहाल ये बॉडी जो है वो रेस्ट में ही है, क्योंकि जब मैं आपको समझा रहा हूँ तो बैलेंस है, बैलेंस है, चारों तरफ से बैलेंस है, इक्विलिब्रियम में, मोशन रेस्ट कंडीशन पे है, रेस्ट में। तो रेस्ट में कब तक रहता है सर? जब तक रहता है जब तक ये मेरा जो फोर्स लग रहा है ना फ्रिक्शन फोर्स, ये मेरा जो फ्रिक्शन फोर्स है ये मैक्सिमम लगेगा, क्योंकि आपको पता है कि जो लिमिटिंग फ्रिक्शन होता है वो इनफ होता है प्रिवेंट करने के लिए बॉडी को मोशन को। कब तक? जब तक बॉडी मेरा मूव ना करे, जस्ट अबाउट टू मूव, तब तक वो रोके रहेगा, है ना। तो अगर जब तक रोके रह रहा तब तक, यानी कि ये जो मेरा एफ है nothing but the limiting friction force. और ये लिमिटिंग फ्रिक्शन फोर्स कब लगता है? When the maximum force is applied, maximum friction force is applied. इस समय में क्या होता है कि आपका फ्रिक्शन फोर्स जो होता है, फ्रिक्शन फोर्स मैक्सिमम होता है, है ना। तो maximum friction force upon normal reaction लेते हैं, वो मेरा कहता है कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन। यहां से हम लोग क्या कर सकते हैं, एफ निकाल सकते हैं कि friction force equal to mu into N. और ये बहुत काम आएगा आपका, ये जो है ना, ये F equal to mu into N, this is very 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 important, very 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 important. इसीलिए देखो मैं कितना VVI जोड़ दिया, 3 VI कर दिया, very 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 important. Why this equation is going to be important in upcoming classes. अभी मैं जितना आपको बताऊंगा हर जगह पे आपको यही यूज करेंगे। जब भी कोई बोलेगा फ्रिक्शन फोर्स, तो फ्रिक्शन फोर्स जो है वो म्यू इंटू एन ही लेके चलोगे, F equal to mu into N। तो अगर वो कोई बोलेगा फ्रिक्शन फोर्स जो होता है वो का किसका किसका रेशियो होता है, इंटू होता है, तो एक तो नॉर्मल रिएक्शन का और कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन का, कि this is your coefficient of friction, है ना, coefficient of friction into this is your normal reaction, normal reaction. तो नॉर्मल रिएक्शन और कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन का मल्टीप्लाई कर देते तो मेरा फ्रिक्शनल फोर्स मेरा निकल जाता है। समझ गए? ये चीज आप लोगों को क्लियर यहाँ पे होना चाहिए, which is very very important. तो यहां से हम लोग क्या देख लिए, सभी तरह का लॉज ऑफ फ्रिक्शन के बारे में समझ लिए, जहां से आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनता है। क्लियर? चलिए अब इसके बाद हम लोग देखेंगे फ्री बॉडी डायग्राम के बारे में। फ्री बॉडी डायग्राम बहुत जानना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि फ्री बॉडी डायग्राम यूज करेंगे जो न्यूमेरिकल्स वगैरह बना जाता है उसमें यूज करेंगे और कई सारे चीजों में करते हैं। जैसे अभी हम लोग बात करेंगे दो एंगल्स के बारे में जो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। एक हम लोग बात करेंगे एंगल ऑफ फ्रिक्शन के बारे में, ये आपको इसी से समझ में आएगा फ्री बॉडी डायग्राम से। और इसी से और एक चीज हम लोग आगे चलकर समझ में आएगा क्या, इंक्लिनेशन एंगल के बारे में, एंगल ऑफ इंक्लिनेशन। और साथ ही साथ और एक आ जाता है जिसको हम लोग बोलते हैं क्या है, उसको हम लोग बोलते हैं एंगल ऑफ रिपोज। तो एंगल ऑफ रिपोज हो गया, एंगल ऑफ इंक्लिनेशन हो गया और एंगल ऑफ फ्रिक्शन हो गया, ये तीनों के बारे में हम लोग समझेंगे। और एक आ जाता है कोन ऑफ फ्रिक्शन। ये चार है, इन चारों के बारे में हम लोग अभी देखने वाले हैं, इन चारों के बारे में हम लोग देखने वाले हैं। ये कब समझ आएगा, जब आपको फ्री बॉडी डायग्राम समझ में आ जाएगा। अच्छा, फ्री बॉडी डायग्राम क्या होता है? फ्री बॉडी डायग्राम क्या करता है, सिंपल सा बात है, कोई भी जो ऑब्जेक्ट लगता है, ऑब्जेक्ट जो आपका रहता है, कोई बॉडी रहता है, उसमें कई तरह का फोर्सेस वगैरह लगता है, तो उस बॉडी को हटा के उसमें केवल एक्सटर्नल फोर्स को अगर दिखाया जाए, है ना, कि कैसे कैसे लग रहा है, वो हो जाता है मेरा फ्री बॉडी डायग्राम। इसलिए क्या कहा, फ्री बॉडी, बॉडी को हटा के उसका डायग्राम बनाना, है ना, बॉडी को हटा के उसका डायग्राम बनाना, एक्सटर्नल फोर्सेस को शो करना, is called your free body diagram. समझते हैं, देखो कैसे है, सेम चीज है। इस बारे में सिंपल क्या है, कोई रेक्टेंगुलर है या क्यूब टाइप का एक मेरा ऑब्जेक्ट है जो सरफेस में मेरा रखा हुआ है, ठीक है, सरफेस के ऊपर क्या हुआ है, रखा हुआ, ठीक है। सबसे पहली बात सर, इसका कुछ ना कुछ वजन होएगा, तो वजन मेरा किधर रहेगा, ऑलवेज डाउनवर्ड डायरेक्शन में लगेगा। देखो वेट जो लग रहा है वो ऑलवेज डाउनवर्ड डायरेक्शन में एक्ट कर रहा है। और सर इसके जस्ट ऊपर साइड में मेरा क्या लगेगा, ऑब्वियस बात है नॉर्मल मेरा फॉर रिएक्शन लगेगा, जिसको मैं देखो येलो कलर से आप लोग कह रहा हूँ, ऊपर डायरेक्शन में क्या लग रहा है, एन नॉर्मल रिएक्शन। और ये नॉर्मल रिएक्शन रहेगा, ये always perpendicular to the surface, यहाँ पे पहले कहा गया था always normal to the surface, normal surface के परपेंडिकुलर, ये थर्ड लॉ ऑफ फ्रिक्शन के द्वारा कहा गया पहले ही, है ना, ये समझ लो ना, ये थर्ड लॉ ऑफ फ्रिक्शन के द्वारा पहले कहा गया है, तो ये ध्यान रखना आप लोग हमेशा नॉर्मल के सरफेस। बाद में आप लोग ये मत बोलना क्यों लगा क्यों नहीं बोलना, क्योंकि लॉ कहा दिया गया है, लॉ कहा कि वेट के जस्ट अपोजिट मतलब सरफेस के परपेंडिकुलर मेरा लगेगा, खेल खत्म। दो क्लियर हो गया। अब और दो चीज आपको पता है कि लोड अगर इधर लग रहा है मेरा, है ना, लोड जो लग रहा है इसके जस्ट अपोजिट मेरा फ्रिक्शन फोर्स लगेगा, एफ लगेगा, पता है आपको, पता है सर, ठीक है।
नाउ इतना चीज आपको अगर पता चल गया, अब मैं क्या करता हूं, एक मेरे यहाँ पे हम लोग देखते हैं दो आप लोग को यहाँ पे फोर्स नजर आ रहा है, एक नॉर्मल रिएक्शन, क्योंकि नॉर्मल जो मेरा यहाँ पर रिएक्शन है it's a type of N जो ये भी तो एक तरह का फोर्स ही है, फोर्स ही एक तरह का, और एक फोर्स मेरा क्या लग रहा है, फ्रिक्शन फोर्स लग रहा है। देखो दोनों हम लोग क्या किए, जो अप बैलेंस करने में लग रहा है, जैसे कि एक मेरा जो बॉडी है, बॉडी में हम लोग क्या कर रहे हैं सर, हम लोग यहाँ पे फोर्स पुल कर रहे हैं, हम लोग अप्लाई कर रहे हैं फोर्स, इसको बैलेंस करने के लिए या फिर बैलेंस करने के लिए ताकि बॉडी मूव ना करे, क्या लगा सर, एक फ्रिक्शनल फोर्स लगा, एफ लगा, तो उसको हम लोग कंसिडर कर रहे हैं। और दूसरा इसका वजन सर होगा ही होगा, तो वजन हमेशा सर नीचे की ओर लगेगा, और इसको बैलेंस करने के लिए बॉडी ऑटोमेटिकली क्या लगा रहा है, ऑटोमेटिकली एक रिएक्शन लगा रहा है, समझ गए। ये दोनों अपने आप जनरेट हुआ है। ये जब हम लोग कुछ किए ना इसके साथ छेड़खानी, जैसे होता ना आज के टाइम में देखो ग्लोबल वार्मिंग इतना बढ़ गया अर्थ में, है ना, अर्थ में क्यों बढ़ गया, क्योंकि हम लोग भाई साहब हम लोग को अर्थ दिया गया है इतना, जो भी कोई ना कोई एनर्जी बनाया, कोई ना कोई गॉड बनाया है, दिया है कि भाई अच्छा से यूज करो। हम लोग इसको क्या कर रहे हैं, यूज नहीं कर रहे, इसके ऊपर अत्याचार कर रहे हैं। तो अत्याचार कर रहे हैं तो ये भी अपने आप ना कुछ ना रेजिस्टेंस क्रिएट करेगा ना, भाई ग्लोबल वार्मिंग है, तुम भी जलो तुम भी मरो, है ना। तो भाई साहब क्योंकि हम लोग सिर्फ अपने आप को तो खत्म कर ही रहे हैं, सारे जीव जंतु को खत्म कर रहे हैं, सबके लिए जीना मुश्किल हो गया है, पता नहीं है। लेकिन आज के टाइम में ना हर एक चीज विलुप्त होते जा रहा है, सारे के सारे एनिमल हो गया, सारे के सारे बर्ड हो गए। और आपको जान के हैरानी होगा, हम लोग का जितना जनसंख्या है, इंसान का जितना जनसंख्या है, पूरे इकोसिस्टम को चलाने में ना इंसान से ज़्यादा रोल प्ले करता है बर्ड्स वगैरह, एनिमल वगैरह, इंसेक्ट वगैरह, जिसको हम लोग कोई इज्जत ही नहीं करते। हम लोग को लगता है जो है सो हम ही लोग हैं, और उसी की वजह से पूरा इकोसिस्टम बचा हुआ है। ये जो सारा सीजन है ना, सही टाइम पे ठंडा आना, सही टाइम पे गर्म होना, बारिश होना तो ज़्यादा नहीं होना, हर जगह पे इक्वल होना। आज के टाइम में देखो कहीं सूखा, कहीं पे बाढ़ आ जा रहा है, है ना, कहीं पे अगर देखोगे गर्मी, कहीं पे गर्मी लग ही नहीं रहा, और कहीं पे इतना लग रहा है कि आदमी का जीना मुश्किल है। ये सब क्यों हो रहा है? इकोसिस्टम बिगड़ गया है। क्योंकि इकोसिस्टम में सिर्फ हम लोग तो इकोसिस्टम को बिगाड़ते हैं, इंसान कभी इकोसिस्टम को ठीक नहीं करता है। क्यों? हम लोग ये देखो फैक्ट्री खोल दिए, दिस खोल दिए, दैट खोल दिए, और इंसान को पता रहने के बावजूद भी ये नहीं बोल रहे हैं कि सर हम लोग रोकते हैं तो हम लोग ट्राई तो करते हैं। आप एजुकेट हो जाते हो ना तो ज़्यादा खराब करते हो, एजुकेट हो जाते हो ज़्यादा, एजुकेट हो जाते हो कि अभी फिलहाल आप स्ट्रगल कर रहे हो। जब तक हम लोग मिडिल क्लास रहते हैं तो थोड़ा बहुत समझते भी हैं, हायर क्लास जब चल जाता है ना उन लोग ज़्यादा एक्चुअल में सही बात है यही है, क्योंकि देखो वो भाई पैसा फैक्ट्री खोल दिया, धुआं निकल रहा वो बर्ड को खराब कर रहा है, इन्वायरमेंट को, एयर पोल्यूशन कर रहा है, है ना। आपको पता है कि भाई ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ता कौन है, आपका सारे के सारे बर्ड छोड़ता। सोचो कि सारे जो आपका ट्रीज होता है वो ऑक्सीजन रिलीज करता ताकि हम लोग ले सके, और वो कार्बन डाइऑक्साइड को ऑब्जॉर्ब करता है। लेकिन आप रखोगे पेड़ पौधा तब तो कार्बन डाइऑक्साइड ऑब्जॉर्ब करेगा। हम लोग पेड़ पौधे को काटते हैं, जबकि वो एक तरह समझो कि नहीं होता, जिस तरह माँ होती है वो सारे दुख को लेती है और अपना सुख देती है, तो पेड़ पौधा भी सेम है। वो क्या करते हैं, आपकी जो बुराई चीज है बुराई को सोखता है, है ना, क्योंकि वो कार्बन डाइऑक्साइड, जो कार्बन डाइऑक्साइड हम लोग छोड़ते हैं जो एनवायरनमेंट के लिए खराब है, उस चीज़ को सोचो ऑब्जर्व कर लिए। तो भाई हम लोग तो दुनिया में इसलिए क्योंकि खराब कर रहे हैं। हम लोग अगर कुछ इंसान मर जाए तो अच्छा होगा ना कि हम लोग कार्बन डाइऑक्साइड कम निकलेगा तो ग्लेशियर कम पिघलेगा और आगे वाले जनरेशन के लिए अच्छा होगा। लेकिन पेड़ पौधा तो होना चाहिए कि वो क्या कर रहा है, जितने भी हम लोग कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ रहे हैं वो उसको ले रहा है, ऑब्जर्व कर रहा है, और वो ऑब्जर्व करने के करके और निकाल क्या रहा है, वो प्रोड्यूस कर रहा है ऑक्सीजन, ताकि हम लोग के बेनिफिट। सोचो हम लोग तो ऑक्सीजन प्रोड्यूस नहीं कर सकते हैं, हम लोग डिपेंडेंट है पेड़ पौधे पे कि पेड़ पौधे रहेगा वो ऑक्सीजन छोड़ेगा तब लेंगे। सोचो अगर पेड़ पौधे ही नहीं रहा, जो दोनों काम कर रहा है, हम लोग का खाना भी बना रहा है, ऑक्सीजन भी दे रहा है, जिसकी वजह से सांस ले पा रहे हैं, और हम लोग जो छोड़ रहे हैं, जो हम लोग फैला रहे हैं गंदगी, कार्बन डाइऑक्साइड, वो चीज़ को ऑब्जर्व कर रहा है। सोचो कितना अच्छा बात है, लेकिन नहीं है ना। तो जान का हैरानी ये होगा ना कि इंसानियत से ज़्यादा जो पेड़ पौधा का जनसंख्या था वो दिन के दिन बहुत कम हो चुका, बहुत कम हो चुका है। तो अगर इंसान दो मर जाए, 100 मर जाए ना, तो हम लोग को बहुत बुरा लगता है कि यार मर गया है ना, आप ऐसा बात कर रहे हैं सर। भाई साहब कितना जानवर मर रहे हैं, और जबकि वो इकोसिस्टम को सुधारते हैं, हम लोग बिगाड़ रहे हैं, वो सुधार रहा है, ठीक कर रहा है, वो मरते जा रहे हैं। लेकिन बस इंसान का जान का कीमत है क्या? अच्छा, जीव में रहने वाले, समुद्र में रहने वाले जीव जंतु का जो वैल्यू है, I mean ratio है, बहुत कम हो चुका है, जनसंख्या बहुत कम हो चुका है। अच्छा से अच्छा वेल मछली पहले बहुत देखने को मिलता था, फिशेस देखने को मिलता, कई तरह का और भी जीव जंतु पाया जाता नीचे में, है ना, पेड़ पौधा भी पाया जाता पानी में, वो धीरे धीरे डिक्लाइन हो रहा है, धीरे धीरे खत्म हो रहा है। तो वो भी तो जान है। अगर आप जान मान के चलोगे तो जान, अगर मैं हूं तो जान भी एक कुत्ता के पास भी, तो वो भी तो जान है, उसमें भी तो जान है, तो वो भी तो मर रहा है, तो इंसान ही मर जाए तो क्या हो जाएगा? तो वही बात है। ये नहीं कि क्या मैं बोल रहा हूँ, कहने का मतलब ये है कि मैं ज़्यादा फ्लो कर गया, एक्चुअल में ये सब चीज़ सोचा नहीं जाता ना, तो बहुत मुझे बुरा लगता है, है ना। चलिए देखो, मैं जहाँ तक ट्राई करता हूँ आप लोग भी करना चाहिए। मैं कुछ भी करता हूँ, जैसे मैं, मेरे पास कार है, बाइक है, लेकिन मैं हमेशा ट्राई करता हूँ, मार्केट कभी जाता हूँ, कहीं जाता हूँ, तो मेरा उस चक्कर में आपको बिलीव नहीं होगा कि मैं आपको बता दूँ, कार बाइक के रहने के बावजूद भी मैं 6-6 महीना 4-4 महीने तक चलाता नहीं हूँ। कि मुझे लगता है कि मैं चूँकि पढ़ाता हूँ तो अपने सेटअप में पढ़ाता हूँ, स्टूडियो में पढ़ाता हूँ, मुझे बाहर जाने का जरूरत नहीं पड़ता। बाहर जाता हूँ तो मार्केट जाता हूँ, कुछ काम से जाता हूँ, तो मुझे लगता है 1-2 किलोमीटर 4 किलोमीटर है तो मैं पैदल ही चल जाता हूँ, उस वजह से मेरा एक्सरसाइज भी हो जाता है और थोड़ा बच भी जाएगा, है ना। फालतू का क्यों कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करना और कई तरह का और हार्मफुल चीज़ रिलीज करना, है ना। ऊपर से आदमी तो हर कोई एक ही धुन में चलता, कोई आकर ठोक देगा, पता नहीं क्या कर जाना, है ना। तो बेटर कम चलाओ। हाँ, जहाँ पे नेसेसरी रहा, धूप दे रहा, बारिश हो रहा, कहीं दूर जाना है, तब आप चलाओ, है ना। कुछ तो ये हो जाता है, इसको भूल के वो हीरोगिरी करने लगते हैं ना, दूसरे को भी हार्म करते हैं। कहने का मतलब क्या है कि अर्थ अपने आप को बचाने के लिए ये सभी कर रहा है, ग्लोबल वार्मिंग को बढ़ा रहा है, कुछ ना कुछ तो उसको अपना करना ही पड़ेगा। सिमिलरली इस बॉडी में जब लोग लोड अप्लाई किए तो उसको बचाने के लिए फ्रिक्शन फोर्स अप्लाई कर दिया, और जब हम लोग यहाँ पे वेट अप किए, है ना, नीचे में क्या किए, जैसे हम लोग वेट लगाएं, क्योंकि वेट तो लगा ही लेगा, लगाए नहीं हम लोग, ऑब्वियसली बात है वेट लगेगा, तो इसको रिएक्शन में आपका आ गया क्या, रिएक्शन नॉर्मल फोर्स लगा। तो अब हम लोग को इन दोनों को नहीं देखना है, इन दोनों को नहीं देख रहा, जो हम लोग वेट लगाए और जो वजन लगा, इसके वजह से जो रिएक्शन दोनों बना, इसका रिजल्टेंट मुझे चाहिए, क्योंकि ये दोनों क्या हो गया, इसके जस्ट इक्वल हो गया, इसके जस्ट इक्वल होगा, क्योंकि जब तक मेरा मैक्सिमम लिमिटिंग फोर्स आपको पता है कि लोड की इक्वल होता है, इसके और इसके इक्वल होता है, P equal to F होता है, कब, जब मैक्सिमम लिमिटिंग फोर्स लगता है, राइट। तो इसके बराबर ये ले लिए, और इस वजन को अगर बॉडी मेरा रुका हुआ है तो वजन नीचे क्यों नहीं जाने दे रहा, क्योंकि जस्ट नॉर्मल रिएक्शन उतना लग रहा है, तो मेरा बोल सकते हैं कि W equal to N है, P equal to F है, इसलिए इन दोनों को मैं छोड़ के केवल इन दोनों का मैं रिजल्टेंट फाइंड करना चाहता हूँ। तो याद करो रिजल्टेंट फाइंड आउट कैसे करते हैं, दो के बीच में एक मेरा रिजल्टेंट आ जाता है, है ना, रिजल्टेंट आ जाता है। और यहाँ रिजल्टेंट जब आप देखो दोनों के बीच में 90 डिग्री है, तो दोनों के बीच में 90 डिग्री आप पैरेललोग्राम लॉ ऑफ थ्योरम अगर लगाओगे तो आपको पता कि R equal to क्या लेते थे, P square plus Q square plus 2PQ cos theta, याद है कि नहीं? बिल्कुल याद है सर। लेकिन यहाँ पे आपका क्या N और F है, तो आप लिख सकते हो यहाँ पे कैसे कि F square plus आपका N square plus आपका F into N 2FN cos theta. और जब 90 डिग्री लेते हैं तो आपको पता है ये पूरा खत्म हो जाता है, बचता ओनली क्या है, P square plus F square, है ना, P square plus N square. तो देखो R equal to वही निकल गया, समझ गए, उसी तरह से निकल गया, तो रिजल्टेंट निकल गया। और आपको पता है कि फोर्स होता है वेक्टर क्वांटिटी, और वेक्टर क्वांटिटी में ये तो मेरा वैल्यू निकला, क्योंकि वेक्टर क्वांटिटी केस में आपको क्या क्या चाहिए, डायरेक्शन रिजल्टेंट दोनों, डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड। तो ये मैग्नीट्यूड जो बेसिकली है वो रिजल्टेंट है, तो इसका डायरेक्शन क्या होगा, डायरेक्शन के हम लोग क्या लेते थे, टेन फाई लेके चलते थे। फाई क्या होता था, फाई सर होता था मेरा रिजल्टेंट और एक फोर्स के बीच का एंगल। तो इसमें हम लोग कोई भी ले सकते हो, आप एफ के बीच में भी ले सकते हो, हम लोग लिए नॉर्मल वाला लिए, नॉर्मल वाला। तो नॉर्मल फोर्स के साथ जो रिएक्शन मेरा एंगल बना उसको थीटा का ले चले, तो टेन थीटा इक्वल टू हम लोग क्या लेके चलते हैं, एफ बाई एन लेके चलते थे। तो सेम चीज यहाँ पे लिखा गया एफ बाई एन। ये एफ कौन सा लिया गया, ये एफ को हम लोग यहाँ ले सकते हैं, एफ बाई एन लिया गया, समझे, एफ बाई एन यहाँ पे लिया गया। क्लियर, ये चीज समझ गए मैं मेरी बात? चलो वेरी नाइस। ये देखो ना, ये एफ इंटू एन निकला था ना, तो एफ बाई एन कर देंगे, एफ बाई एन कर देंगे, समझ गए, क्लियर, ओके। तो ये चीज यहाँ पे मेरा हो गया निकालने का तरीका। टेक फ्रिक्शन, अच्छा और एक चीज यहाँ पे लिख दिया गया कि फ्रिक्शन आपको लेना है when body tends to move, वो मैं आपको पहले बता दिया हूँ कि फ्रिक्शन तभी लगेगा, आपका फर्स्ट लॉ ये कहता था, है ना, फर्स्ट लॉ फ्रिक्शन कहता था कि टेक फ्रिक्शन ऑलवेज अपोज कब लेना है, when only when the body urge to move, जब मेरी बॉडी मेरा मूव करेगा तभी फ्रिक्शन को लेना है, जो कि अपोजिट डायरेक्शन में लेना है, समझ गए। ये सारे वही लॉज ऑफ मोशन का ही हर जगह पे यूज किया जाएगा। जब आप फ्री बॉडी डायग्राम इतना समझ गए, यही जो थीटा होता है डियर, इसी थीटा को हम लोग बोलते हैं एंगल ऑफ फ्रिक्शन। इसी को क्या कहते हैं, एंगल ऑफ फ्रिक्शन कहते हैं, समझ गए, क्या कहते हैं, एंगल ऑफ फ्रिक्शन कहा जाता है। तो अगर कोई पूछा जाए कि बताओ एंगल ऑफ फ्रिक्शन किसके किसके बीच में एंगल बना रहा है, तो आप क्या बोलोगे, it's an theta is the angle of friction, angle between the normal reaction and the reaction, reaction force and the normal reaction, ठीक है, सॉरी रिजल्टेंट, Resultant and the normal reaction. तो रिजल्टेंट एंड नॉर्मल रिएक्शन के बीच का जो एंगल मुझे मिला उसी को हम लोग कह रहे हैं एंगल ऑफ फ्रिक्शन। वही सेम चीज लिखा गया है, क्या लिखा गया अगर आप ध्यान दोगे यहाँ पे देखो, angle between resultant and the normal reaction, और you can say it resultant makes angle theta with the normal reaction, या फिर आप क्या कर सकते हैं, रिजल्टेंट जो है ना वो एंगल थीटा बना रहा है, रिजल्टेंट जो है ना, रिजल्टेंट वो एंगल थीटा बना रहा है किसके साथ, नॉर्मल रिएक्शन के साथ। दोनों तरीके से डिफाइन कर सकते हो, तो दोनों तरह से यहाँ पे मैं और करके लिख दिया हूँ, है ना। चलिए now the value of angle of friction, बोला गया कि एंगल ऑफ फ्रिक्शन का जो वैल्यू होता है, है ना, when friction force become maximum. मान लेते हैं यहाँ पे क्या है, जैसे आप लोग को पता है कि यहाँ पे हम लोग क्या लेके चले, यहाँ पे हम लोग एफ लेके चले थे, ये एफ मैंने कहा था कि इसका वैल्यू अगर मैक्सिमम लेंगे तब ये कब होता है, लिमिटेड फ्रिक्शन के टाइम पे मैक्सिमम वैल्यू होता है। उस केस में कहा गया है कि ये एफ अगर मैक्सिमम ले लिया तो, एफ अगर मैक्सिमम ले लिया तो देखो यहाँ पे क्या करें, एफ अगर मैक्सिमम ले लिया जाता है तो उस टाइम पीरियड में क्या हो जाता है, तो एंगल ऑफ फ्रिक्शन होता है ना, उसको हम लोग लैम्डा कह देते हैं। तो बस थीटा का जगह में लैम्डा आ जाता है, क्या आ जाता है, लैम्डा आ जाता है। बस लैम्डा और थीटा में अंतर क्या है, अंतर ये है कि ये हम लोग अभी जो थीटा लिया एंगल, ये जरूरी नहीं है कि अभी फिलहाल मैक्सिमम फ्रिक्शन लग रहा है, मतलब अभी हो सकता है कि देखो, अभी हो सकता है कि लिमिटेड फ्रिक्शन में इस वैल्यू है, हो सकता है अभी वैल्यू का लिमिट यहाँ पे है, यहाँ पे है, यहाँ पे है, कहीं भी हो सकता है, कहीं भी आ सकता है फ्रिक्शन। लेकिन जब आपका लिमिटेड फ्रिक्शन में चल जाएगा, मैक्सिमम हो जाएगा, तो उस टाइम पे थीटा को हम लोग लैम्डा से कन्वर्ट कर देते हैं और tan lambda equal to हो जाता है एफ मैक्सिमम, मतलब कि maximum friction force upon normal. Maximum friction force समझ गए, ये एफ के जगह में है ना, एफ क्या है मेरा, एफ यही है फ्रिक्शन फोर्स, वो मेरा मैक्सिमम हो गया अपन the normal reaction जो मेरा लगता है। Clear my point note, clear my point note. अब ये जब आपको पता चल गया तो यहाँ से एक चीज निकलता है, इक्वेशन निकलता है, उसको देखो कैसे। चूंकि अभी हम लोग को पता क्या था, नॉर्मली हम लोग जानते थे tan theta equal to F by N, जानते हैं सर, बिल्कुल जानते हैं। अगर इसको मैं मैक्सिमम कर दिया, इसको मैं अगर मैक्सिमम कर दिया है ना, अगर मैक्सिमम हो गया, मान लेते हैं कि लिमिटेड फ्रिक्शन मेरा पहुंच गया, तो क्या कर देंगे, एफ के जगह में एफ मैक्स कर दिया अपन एन, और एफ मैक्स इक्वल टू क्या आ जाता है, एफ इक्वल टू हम लोग क्या जानते हैं, अभी हम लोग देखे थे कि एफ इक्वल टू हो जाता है, और मैं आपको पहले बताया था, क्या मैं ये चीज आपको बताया था कि सर यहाँ पे एफ क्या होता है, ये लिमिटिंग फ्रिक्शन होता है। देखो यहाँ कहा गया ना लिमिटिंग फ्रिक्शन, लिमिटिंग फ्रिक्शन है भाई। अच्छा लिमिटिंग फ्रिक्शन मतलब सर ये बेसिकली एफ नहीं, एफ मैक्स ही है, कि लिमिटिंग फ्रिक्शन क्या होता है, एफ मैक्स ही होता है। तो बेसिकली जो यहाँ पे F equal to U N लिखा गया ना, ये एफ मैक्स ही है, तो F max equal to U N, तो एफ मैक्स के जगह में U N value put कर सकते हैं, और नीचे में पहले से एन है तो एन से एन जाता है कट के, तो बचता ओनली क्या, म्यू है, यानी कि tan theta equal to mu आ गया, tan theta equal to mu आ गया। अब यहाँ पे रिलेशन किसके किसमें बीच में क्या आया, तो यहाँ पे रिलेशन अगर आप देखोगे तो ये जो थीटा है इसका एंगल ऑफ फ्रिक्शन, और म्यू है, म्यू मैंने आपको क्या बताया था, this is the coefficient of friction, तो ये आ गया कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन। तो अगर कोई बोलेगा कि what is the relationship between the angle of friction and coefficient of friction, या कभी कभार आपको बोल जाएगा what is the angle of friction when the coefficient of friction this, आपको दे देगा। और ये अधिकतर दिया जाता है कि ये आपको एक मैं क्वेश्चन भी बताऊंगा कि न्यूमेरिकल सॉल्यूशन करवाऊंगा आप लोग को, है ना, जिसमें आपको दिया रहेगा कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन, आपको अगर डायरेक्ट दिया रहेगा कि ये है मेरा कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन, तो फाइंड आउट करो एंगल ऑफ फ्रिक्शन कितना होगा, एंगल ऑफ फ्रिक्शन कितना होगा, तो डायरेक्ट आप इस फॉर्मूला का यूज करके आप सॉल्यूशन कर दोगे। आपको दिया रहेगा, अधिकतर आपको ये क्वेश्चन मिलेगा, दो तीन क्वेश्चन आया है कई बार एग्जाम में कि म्यू इक्वल टू दिया रहेगा 0.2, 0.3, तो आपको लोग बताइए कि एंगल ऑफ फ्रिक्शन कितना होगा, तो आपका निकल जाएगा यहाँ पे। क्लियर, ये चीज समझ गए, और ये रिलेशन भी समझ गए कि एंगल ऑफ फ्रिक्शन के बीच में और कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन के बीच में क्या रिलेशन एस्टेब्लिश होता है, क्या रिलेशन मेरा बनता है, समझ गए। चलिए तो बढ़ते अब हम लोग आगे। नाउ अब बात करते हैं क्या, जैसे एक हम लोग समझे अभी क्या एंगल ऑफ फ्रिक्शन के बारे में। अब एंगल ऑफ फ्रिक्शन के साथ साथ और एक एंगल होता है जिसको कहा जाता है एंगल ऑफ रिपोज, और इन दोनों के बीच में रिलेशन भी होता है। क्यों? अच्छी बात यह होता है कि एंगल ऑफ जो रिपोज होता है, जिसको हम लोग दिखाते हैं अल्फा से, ये बराबर हो जाता है एक टाइम पीरियड में थीटा के साथ, और थीटा क्या हो जाता है, एंगल ऑफ फ्रिक्शन होता है। एंगल ऑफ फ्रिक्शन में थीटा था, देखो थीटा मेरा एंगल ऑफ फ्रिक्शन था, तो ये जो थीटा होता है ना, जो एंगल ऑफ फ्रिक्शन होता है, ये बराबर हो जाता है मेरा क्या, एक सेकंड, क्या हो जाता है एंगल ऑफ जो फ्रिक्शन होता है, ये क्या मेरा एंगल ऑफ फ्रिक्शन है, ये मेरा है एंगल ऑफ फ्रिक्शन, ये मेरा बराबर हो जाता है अल्फा के साथ, यानी कि एंगल ऑफ रिपोज के साथ, रिपोज एंगल के साथ। आपको पूछा जाता कब होता है, क्यों होता है, कैसे होता है, और सर एंगल ऑफ रिपोज क्या होता है, पहले आप ये समझाइए। चलो पहले मैं आपको समझाता हूं इजी तरीके से कि एंगल ऑफ रिपोज आखिर होता क्या है। पहली बात, एंगल ऑफ रिपोज जो है ना, एंगल ऑफ रिपोज बना एंगल ऑफ इंक्लिनेशन से, एंगल ऑफ इंक्लिनेशन से बना। जब भी कोई ऑब्जेक्ट कोई इंक्लाइंड सरफेस में रहता है, तो जितना इंक्लाइंड सरफेस में रहता है ना हॉरिजॉन्टल सरफेस के साथ, जैसे ये मेरा हॉरिजॉन्टल है, ये मेरा क्या हॉरिजॉन्टल है, है ना, हॉरिजॉन्टल, तो हॉरिजॉन्टल लाइन के साथ ये मेरा इस तरह का कोई सरफेस है जिसके ऊपर कोई मेरा एक ऑब्जेक्ट को रखा गया, जिस तरह से इस तरह का एक बॉक्स को रखा गया है। सपोज करो क्या है, मेरा एक बॉक्स है, इस बॉक्स को इस तरह से इंक्लाइंड में रखा गया है, तो ये जो हॉरिजॉन्टल के साथ जो एंगल पे रखा गया ना, इसी को हम लोग बोलते हैं एंगल ऑफ इंक्लिनेशन। अभी इंक्लिनेशन है, अभी रिपोज नहीं, रिपोज बाद में बनेगा। एंगल ऑफ इंक्लिनेशन, इंक्लिनेशन। जैसे मैं अगर बोलूंगा कि आप मेहनत करो, इतना पढ़ाई करो, फिर शादी करोगे, फिर आप पापा बनोगे। अभी कोई बोलेगा कि पापा है ना, पापा अभी आप तो नहीं हो ना, अभी आप एक लड़का हो, शादी कर लेते हो देना पापा बन जाते हो, या फिर अगर आप पापा हो तो अच्छी बात है, है ना, समझ गए। तो आप पहले लड़के थे, फिर आप स्टूडेंट थे, फिर यंग बॉय बने, फिर पापा बने। या मम्मी लोग हैं तो पहले आप लेडीज है, I mean पहले स्टूडेंट हो, फिर आप यंग लड़की हुए, then आपका शादी हुआ, then आप माँ बन जाते हो, है ना। और दोनों बिल्कुल अलग होता है।
दोनों बिल्कुल अलग होता है, दोनों का कंपेयर नहीं कर सकते हो। वैसे तो है वही लेडीज, लेकिन आपको पता ना थॉट, थिंकिंग है ना, उसका इमोशन, उसका आपका जो नेचर हो जाता है, कर्तव्य होता है, बहुत अलग हो जाता है, बहुत अलग हो जाता है। आप बहुत रिस्पॉन्सिबल मान जाते हो। एक लड़का कोई जो शादी नहीं होता है उसको कैसे बोलते हैं, अरे उसके साथ मत रहा करो, है ना, उसके साथ मत रहा करो। वही लड़का का शादी हो जाता है उसको बोला जाता है। जैसे अगर कल मेरा शादी हो जाएगा, अगर मैं ऐसे लड़का के साथ हैंग आउट करूंगा जिसका शादी वगैरह नहीं हुआ, तो मेरी बीवी या फिर मेरे घर वाले या कोई रिलेटिव बोले अरे उसके साथ क्यों करो, उसका शादी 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 ब्याह नहीं हुआ, तुम उसके सब साथ मत रहो। क्योंकि रीजन ये नहीं है, ये नहीं है कि भाई उन लोगों को क्या ही टेंशन है दुनियादारी का, को बच्चे आपको देखना है, घर को देखना है, रिस्पॉन्सिबिलिटी आपका है, है ना, आप गार्जियन बन चुके हो आप। सिमिलरली सेम कहानी वही है कि यही एंगल ऑफ इंक्लिनेशन बाद में एंगल ऑफ रिपोज बन जाता है। कब बनता है समझो, कब बन जाता समझो। इसके लिए मैं क्या करूंगा, मैं लूंगा थोड़ा आईपैड, सरफेस थोड़ा मुझे बड़ा चाहिए समझाने के लिए आप लोग को, है ना। देखो मैं हर एक चीज़ आप लोग को कर रहा हूं ताकि आप लोग समझो। देखो ये मेरा आईपैड है, इसका मैं इस स्क्रीन को लूंगा, यहाँ पे लूंगा, इधर आपका स्क्रीन क्योंकि आपका नहीं लगा हुआ, ठीक है। ये मैं ऐसे करके लिया। अब मैं यहाँ पे किसी चीज़ को रखूंगा, क्या ये चीज़ दिख रहा है या थोड़ा बड़ा कोई मैं ले लूँ ऑब्जेक्ट, चलो इसको मैं ले लेता हूँ, ठीक है। ऐसे करके रख दिया, ऐसे करके रख दिया, ठीक है, ऐसे करके रख दिया, रख दिया। अब ये देखो एक मेरा इंक्लाइन पे है। अभी देखो सर, अगर मैं स्ट्रेट दिखाऊं ना इस तरह से, देखो ये स्केल से देखना, ये स्केल से देखो थोड़ा इंक्लाइंड है कि नहीं, बिल्कुल इंक्लाइंड है सर, इंक्लाइंड है, इंक्लाइंड है ना, नजर आ रहा है आप लोग को इंक्लाइंड, ये स्केल आपको नजर इंक्लाइंड है। लेकिन अभी जो अगर एंगल बन रहा है हॉरिजॉन्टल के साथ, ये क्या है, एंगल ऑफ इंक्लिनेशन है, ये एंगल ऑफ इंक्लिनेशन है। लेकिन एक पीरियड के बाद देखो अभी बढ़ रहा है, देखो अब ये मूव करने लगा, देखो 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 ये मोशन करने लगा ना, यहां तक आ गया। जब ये बॉडी मेरा, जब ये मेरा बॉडी ऊपर का जो बॉक्स है, ये जब बॉक्स मेरा मूव करने लगे तो मेरा एंगल ऑफ इंक्लिनेशन हो जाता है। उस पॉइंट तक जब मेरा बॉडी मूव नहीं करता तब तक वो एंगल ऑफ इंक्लिनेशन ही कहलाता है, लेकिन जैसे बॉडी मेरा मूव करने लगेगा वो एंगल ऑफ रिपोज बन जाता है। देखो मैं समझा रहा हूं, अभी इसके साथ चिपका हुआ है, अभी हल्का हुआ तो हल्का सा भी जो दिख रहा है ना, ये एंगल ऑफ अभी क्या इंक्लिनेशन है, अभी angle of inclination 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 inclination, अब ये रिपोज बन चुका है। यानी क्यों? क्योंकि अब ये मूव करने लगा। समझ गए मेरी बात की नहीं? तो उसी तरह से आपका ये चीज हो जाता है। चलिए अगर आप ये चीज समझ गए तो अब थोड़ा मैं आपको समझाता हूँ with the help of diagram के बेसिस पे। देखो देखो यहाँ पे क्या कहा गया, देखो यहाँ पे एंगल है, इस तरह से बॉडी था, अभी मैंने रखा था आईपैड, ये रखा था, this is my iPad था, ये मेरा आईपैड था, और ये मेरा नीचे में क्या था, स्केल था ये।
इसके बीच में एंगल बन रहा था तो उसके एंगल ऑफ इंक्लिनेशन कहते हैं। और ऊपर मेरा बॉक्स रखा हुआ था, एक क्या था मेरा, एक बॉक्स था, रेस्ट कंडीशन में था। जैसे जैसे बढ़ाते गया बढ़ाते गया, एंगल बढ़ाते गया बढ़ाते गया बढ़ाते गया, एक टाइम के बाद वो मेरा मोशन करने लगा, गति में आ गया, नीचे आने लगा, वो मेरा बन गया एंगल ऑफ रिपोज। तो वही कहा गया, ध्यान दो यहाँ पे डेफिनेशन लिख दिया गया, क्या लिखा गया है, when body tends to move, फिर कहा in this condition angle of repose, और इसी कंडीशन पे एंगल ऑफ रिपोज जो होता है वो equal to angle of friction हो जाता है इसी टाइम पे। और क्या समझ आया, और क्या समझ आया कि इस टाइम पीरियड में ये जो आपका अल्फा है ना, ये अल्फा ऑफ थीटा के बराबर हो जाएगा। कब? जब मेरा बॉडी टेंस टू मूव करेगा तब। अभी तक नहीं, इसको मैं नहीं बोल सकता कि ये क्या थीटा के बराबर होगा, नहीं, ये बिल्कुल नहीं होगा। ये एंगल ऑफ इंक्लिनेशन ये अलग चीज है, ये मेरा अलग चीज होता है। लेकिन जैसे ही मेरा बॉडी उस एंगल में चल गया, उसके बाद थोड़ा सा भी एंगल अगर बढ़ाएंगे तो बॉडी मेरा मूव कर जाएगा। उस कंडीशन को हम लोग बोल रहे हैं एंगल ऑफ रिपोज, उस एंगल को, उस एंगल को। अच्छा आप बोलेंगे सर एंगल ऑफ रिपोज में क्या बॉडी मेरा मूव कर जा रहा है? नहीं, टेंस टू मूव है। मतलब कि मेरा बात समझना, पहली बात तो आप लोग ये समझ रहे हो सर आप ये बोल रहे हो कि ये जो आपका एंगल ऑफ रिपोज हो गया, इस एंगल ऑफ रिपोज में बॉडी मूव कर रहा है, नहीं, मैं बोल रहा हूं कि मतलब कि मेरा बॉडी, ये मैं बोल रहा हूं एंगल ऑफ रिपोज कौन सा, समझना मेरी बात। एंगल ऑफ रिपोज में बॉडी मेरा मूव नहीं कर रहा है, लेकिन वो मैक्सिमम एंगल, उसके बाद थोड़ा सा भी अगर मैं दूंगा ना, एंगल बढ़ाऊंगा तो बॉडी मेरा मूव करने लगेगा। तो उस पॉइंट को कर रहे, देखो अभी तक नहीं, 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 अब नहीं, लेकिन अब हमको लग रहा है ना अब बॉडी मूव करेगा, अब बॉडी मूव करेगा। अब अगर मैं थोड़ा सा भी, अब ये एंगल ऑफ रिपोज बन चुका, क्यों? एकदम लिमिट में, इसके अगर नहीं होता धागा जैसा, एक धागा जैसा भी अगर मैं बढ़ाऊंगा ना तो बॉडी मूव कर जाएगा। तो जो वो मैक्सिमम लिमिट, जैसे याद है मैंने कहा था लिमिटिंग फ्रिक्शन, लिमिटिंग फ्रिक्शन क्या था? लिमिटिंग फ्रिक्शन में क्या बॉडी मेरा मूव करता था? नहीं, मूव नहीं करता था, लेकिन वो मैक्सिमम फ्रिक्शन था, उसके बाद बॉडी मेरा मूव कर जाएगा हल्का सा ही फोर्स देने पे। उसी तरह से ये ऐसा एंगल है, एंगल ऑफ रिपोज ऐसा एंगल है, उसके बाद थोड़ा सा भी एंगल अगर बढ़ाएंगे तो बॉडी मेरा मूव कर जाएगा, उसको बोलते हैं क्या हम लोग, एंगल ऑफ रिपोज। और उसी टाइम पीरियड में ये जो होता है मेरा थीटा के बराबर हो जाता है, एंगल ऑफ फ्रिक्शन के बराबर हो जाता है। When body tends to move, इसीलिए कहा गया टेंड्स टू मूव, मूव करने वाला रहेगा, उस एंगल को हम लोग बोलते हैं एंगल ऑफ रिपोज। क्लियर हो गया? क्लियर हो गया। यहाँ पे ये चीज भी समझना बहुत ही इंपॉर्टेंट आप सभी के लिए है। क्लियर? चलिए अब देखो, तो देखो इससे इसको मैं थोड़ा सा आपको समझा देता हूँ यहाँ पे क्या क्या कहा गया। वैसे हम लोग तो फ्री बॉडी डायग्राम में समझे थे, फिर भी समझो। That is my body. आपको पता है कि वेट जो होता है वो हमेशा डाउनवर्ड लगता है, क्योंकि ग्रेविटी के चलते वेट हमेशा डाउनवर्ड ही रहेगा एनी केस, चाहे बॉडी मेरा किधरों रहे, देखो डाउनवर्ड ही लग रहा, वेट मेरा किधर लग रहा है, डाउनवर्ड लग रहा है, तो ये मेरा सबसे पहले डाउनवर्ड मेरा वेट आ गया, वेट आ गया, राइट, ठीक है, वेट आ गया।
अब यहाँ पे नॉर्मल जो लगता है वो बॉडी के सरफेस के लेकिन पैरेलल जाता है, मेरा सरफेस के याद है, लेकिन नॉर्मल कैसे जाता है समझना। नॉर्मल जो जाता है वो always perpendicular to the surface होता है, ये ऊपर वाला नॉर्मल, यानी कि जो मेरा नॉर्मल लगेगा, ये नॉर्मल लगेगा तो सरफेस के परपेंडिकुलर होगा, सरफेस के परपेंडिकुलर। और जो नॉर्मल फोर्स मेरा लगता है जो सरफेस के परपेंडिकुलर होता है, ये किसके अपोजिट होता है, वेट के अपोजिट। तो वेट को मुझे इधर कैलकुलेट करना पड़ेगा, इसलिए देखो आप देखो यहाँ पे दिया गया अल्फा, ये अल्फा दिया गया एंगल, तो इसको मैं करूंगा क्या, हॉरिजॉन्टल वर्टिकल में, मतलब इधर को करूंगा मैं, तो अल्फा के साथ हो तो जिसके साथ बनता हो कॉस आ जाता, तो ये जाता डब्लू कॉस अल्फा हो गया, और इधर वाला जो आएगा ये क्या आ जाता, डब्लू साइन अल्फा हो गया, है ना। तो W cos alpha W sine alpha, ये हो गया, ये हो गया। और अगर मैं ये बॉडी मूव इधर कर रहा तो इधर मेरा फ्रिक्शन कुछ लगेगा, इधर मेरा कुछ फ्रिक्शन लगेगा। तो फ्रिक्शन इक्वल टू हम लोग क्या जानते हैं, अगर मैं बात करूंगा तो फ्रिक्शन इक्वल टू देखो म्यू इंटू एन जानते हैं कि नहीं सर, म्यू इंटू एन लगता है। तो देखो यहाँ पे क्या आ गया, म्यू इंटू एन आ गया, राइट। अगर ये बॉडी मेरा मूव कर रहा है, मूव कर रहा है इस वेट के चलते, इस वेट ये जो डब्लू लगा था, इस वेट को जब मैं इधर किया तो ये वेट आ गया डब्लू साइन अल्फा। तो सर साइन अल्फा के अगर ये मोशन करेगा तो मेरा इधर क्या लगेगा, फ्रिक्शन फोर्स लगेगा म्यू इंटू एन, राइट। और अभी ये एंगल जो इंक्लिनेशन अगर मान लो मोशन नहीं कर रहा है, एंगल ऑफ इंक्लिनेशन मान लो, और वो पॉइंट जिसके बाद मेरा मूव करेगा तो फिर एंगल ऑफ रिपोज हो जाएगा, एंगल ऑफ रिपोज हो जाएगा। और एक चीज क्या है कि ये जो एंगल मेरा होता है अल्फा, सेम ये चीज हम लोग इसके साथ अल्फा एंगल लेके चलते हैं, <coughs> सो सॉरी, है ना। क्या समझे कि ये जो होता है वो फिलहाल अभी हम लोग मान लेते हैं कि बॉडी मूव नहीं किया है, बस ये सभी एंगल हम लोग दिखा दिए। तो अभी फिलहाल क्या ये मेरा एंगल ऑफ इंक्लिनेशन ही है अल्फा, अल्फा क्या है, एंगल ऑफ इंक्लिनेशन ही है। तो एंगल ऑफ इंक्लिनेशन यहाँ भी मेरा बनता है। तो सेम चीज को यहाँ पे लिख दिया गया है कि थीटा मेरा क्या है, एंगल ऑफ फ्रिक्शन है, जो कि F equal to mu into N है, और जो अल्फा वो एंगल ऑफ मेरा इंक्लिनेशन है। ये एंगल ऑफ फ्रिक्शन है, थीटा एंगल ऑफ फ्रिक्शन, और ये एंगल ऑफ फ्रिक्शन आपका इंक्लिनेशन है। और F equal to मुझे पता है म्यू इंटू एन होता है, जहां पे आप ये मैक्सिमम लेके चलते हैं, मैक्सिमम फ्रिक्शनल फोर्स लेके चलते हैं, ठीक है, आपको पहले से पता। नाउ हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, सिंपल सिंपल ये करेंगे, रेजोल्यूशन करेंगे। रेजोल्यूशन करेंगे मतलब क्या है कि देखो ऊपर में क्या लग रहा है सर, एन लग रहा है, उसको बैलेंस कौन कर रहा है, डब्ल्यू कॉस फाई अल्फा। तो भाई साहब यहाँ पे सिंपल वही चीज कर दिया गया है कि भाई एन इक्वल टू, देखो n equal to cos alpha, ये पहला हो गया। और दूसरा बैलेंस कौन कर रहा है sir, W sine alpha equal to mu N, तो W sine alpha equal to mu N, और म्यू एन क्या है मेरा फ्रिक्शनल फोर्स है, आप भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, कर सकते हैं। दोनों को जब मैं क्या कर देता हूँ, डिवाइड कर देता हूँ, तो W sine alpha upon cos alpha, तो डब्ल्यू डब्ल्यू कट जाएगा, डब्ल्यू डब्ल्यू कट जाएगा, sine upon tan equal to tan, sine by cos equal to tan आ गया अल्फा, है ना। और ये दोनों का यहाँ पे क्या लेंगे, ये एफ था और आपका एन था, तो घुमा फिरा के आप जो भी करो, चाहे तो आप म्यू एन ले लो, F equal to mu N होता, म्यू एन इंटू एन, तो एन से एन खत्म हो जाएगा, बचेगा म्यू ही, बचेगा आपका म्यू ही बचेगा, है ना, म्यू आप ले सकते हो। और म्यू इक्वल टू मुझे पता है टेन थीटा होता है, म्यू इक्वल टू क्या लेते हैं, टेन थीटा लेते हैं। आप चाहे तो ऐसे भी ले सकते हो, क्यों, क्योंकि देखो मेरा बात समझ रहा, म्यू यहाँ बच गया और sine by cos equal to tan theta आ ही गया था यहाँ पे, तो मैं यहाँ पे क्या कर सकता हूँ कि टेन आया और tan phi equal to tan theta, ये समझे ना। ये बोलेंगे सर टेन थीटा कहाँ से आया, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। देखो tan theta equal to F by N है, देखो यहाँ पे, अब देखो tan theta equal to F by N है, तो tan theta equal to F by N। तो आप जैसे भी चाहे, आप चाहे तो ऐसे भी कर लो सर एफ बाई एन है तो F equal to mu N मेरा होता तो म्यू एन वैल्यू पुट करो, म्यू इंटू एन, नीचे में एन है, एन एन खत्म हुआ तो म्यू बचा। और म्यू इक्वल टू मुझे पता है कि सर म्यू इक्वल टू ही होता है, अगर म्यू इक्वल टू देखूंगा यहाँ देखो म्यू इक्वल टू तो सर एफ बाई एन होता, तो ये भी आपका क्या आ जाएगा घुमा फिरा के एफ बाई एन ही आ जाएगा, है ना, एफ बाई एन। और F by N equal to नीचे में प्रूव कर चुके हैं, F by N equal to आ जाता मेरा टेन थीटा, तो यहाँ पे आ जाता है इक्वल टू टेन थीटा। तो वही घुमा फिरा के आपका टेन थीटा इक्वल टू आ ही जाएगा, वही चीज़ सेम लिख दिया गया, ठीक है, इतना लिख दिया गया। अब मैं यहाँ पे उठाऊंगा इसको, इसको लूंगा sine by cos equal to tan, है ना, टेन अल्फा और टेन थीटा, तो टेन से टेन खत्म हो जाएगा। और जैसे टेन से टेन खत्म होगा, एक सेकंड, जैसे मैंने यहाँ पे टेन से टेन खत्म होगा, बचेगा ओनली क्या, alpha equal to theta. Alpha क्या है, एंगल ऑफ रिपोज है। अब ये एंगल ऑफ रिपोज यहाँ पे मैं ले रहा हूँ, angle of repose equal to angle of friction. क्यों, ये कब कंडीशन लिया गया, क्योंकि ये लिया गया मैक्सिमम फ्रिक्शनल फोर्स में और ये लिया गया when the body tends to move, तो वो उस कंडीशन के लिए बोल रहा हूँ, है ना। इस कंडीशन इसलिए देखो यहाँ पे ब्लैक कलर से लिख दिया गया इसको, when body tends to move, जब टेंड्स टू मूव करेगा तब ये मेरा एंगल ऑफ जो इंक्लिनेशन है वो एंगल ऑफ रिपोज बन जाएगा, एंगल ऑफ रिपोज यहाँ पे बन जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ यहाँ पे आप लोग को एंगल ऑफ रिपोज भी समझ में आ गया होगा, और कब मेरा ये एंगल ऑफ किसके साथ, फ्रिक्शन के साथ कब मैच करता, तब भी आपको समझ में आ गया होगा। नाउ आगे बढ़ता हूं मैं, अब बात करते हैं किसके बारे में, कोन ऑफ फ्रिक्शन के बारे में। किसके बारे में बात करते हैं कि कोन ऑफ फ्रिक्शन मेरा सर क्या होता है। ये भी बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज होता है, इसको भी पहले मैं आपको डेमोन्स्ट्रेशन दूंगा, फिर आपको यहाँ पे मैं डेफिनेशन बताऊंगा, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाओगे, आपको फिर समझ में नहीं आएगा। तो डेमोन्स्ट्रेशन पहले समझ लो कैसे ये चीज मेरा हो जाता है। ये ऐसे समझो, है ना, कि मेरे पास क्या है, ये स्केल है, ये स्केल है, और मैं ऐसे लगा दिया, स्केल लगा दिया, है ना। अब मैं क्या कर रहा हूँ, मान लो ऐसे ऐसे झुक रहा झुक रहा झुक रहा झुक रहा झुक रहा झुक रहा हूँ, यहां तक मैं झुका, लेकिन अभी बॉडी मेरा गिर नहीं रहा, समझ के गिर नहीं रहा। इसके बाद अगर मैं करूंगा ना तो गिर जाऊंगा। तो वो एंगल जब तक मेरा बॉडी झुका नहीं, मेरा गिर नहीं गया, तब तक मैं उसको मार्क कर दिया, मार्क कर लिया। और मार्क में से कैसे करा, मैं नॉर्मल लिया, नॉर्मल फोर्स लिया, सरफेस के नॉर्मल लिया। देखो ये मेरा सरफेस अगर मान लो बॉडी है तो बॉडी के एकदम नॉर्मल में लिया इस एंगल को, और जब मेरा बॉडी ऐसे ऐसे जा रहा तो ये भी नॉर्मल ऐसे ऐसे जाएगा, और जब तक मेरा बॉडी गिरेगा नहीं, झुक मतलब नहीं होता कि ये बॉडी जा रहा जा रहा जा रहा इसका गिर जाएगा, है ना। तो ये मैं यहाँ पे मार्क कर लिया। फिर मैं क्या कर रहा, इधर जा रहा, इधर देखा, इधर कहीं देखा, इधर जहां मेरा बॉडी जिसके बाद आप गिरने लगेगा, जैसे होता ना आप अगर खड़े हो तो खड़े होकर अगर इधर जाता है, जैसे मोनवॉक होता ना, माइकल जैक्सन का मोनवॉक देखो, मोनवॉक क्या करता, आगे करता पीछे करता, एक टाइम पीरियड में बॉडी गिर जाएगा, लेकिन कब तक नहीं गिरेगा वो मार्क कर लिया आपने, इधर मार्क कर लिया, सेम चीज पीछे मैंने मार्क कर लिया, सेम चीज आगे मार्क कर लिया, और इसी तरह चारों तरफ मैं मार्क करा। तो ध्यान दो, जब मैं चारों तरफ ऐसे घुमा रहा हूँ तो एक कोन जैसा नहीं बन रहा, नीचे वाला तो जैसा कहता ऐसा है, ऊपर वाला बस खाली घूम रहा है। पैर जो है अगर कोई मून वॉक करता तो पैर तो उसका जमा हुआ रहता है, लेकिन वो आपस में खाली ऐसे ऐसे घूमते रहता है, ऐसे ऐसे इधर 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 आगे चारों तरफ जाता है। तो चारों तरफ जाता है तो ऐसे करके एक कोन मेरा बन जाता है, एक कोन जैसा बनेगा कि नहीं? बिल्कुल सर, एक कोन जैसा बनेगा। तो देखो ये मैं ऐसे टिका दिया, अभी टिका दिया, और ये ऐसे करके घूम रहा है चारों तरफ, लेकिन कब तक वो एंगल लेंगे, उतना एंगल लेंगे जिसका तो गिर ना जाए, गिर ना जाए, वही मैक्सिमम। जैसे लिमिटेड फ्रिक्शन था फ्रिक्शन में कि उसके बाद बॉडी मेरा मूव ना कर जाए, जस्ट अबाउट टू मूव। अभी हम लोग बात किए थे एंगल ऑफ किसके बारे में, एंगल ऑफ रिपोज के बारे में। उसके बाद बॉडी में आता एंगल ऑफ रिपोज क्या था, जिसके बाद बॉडी मेरा स्लाइड कर जाता, बॉडी स्लाइड कर जाता, वो एंगल हम लोग ले रहे थे। उसी तरह से ये मैं बोल रहा हूं कि जब बॉडी मेरा गिर जाए उसके बाद चारों तरफ लेंगे और चारों तरफ एक कोन बनेगा, उसी जो कोन का रीजन है उसी कोन के रीजन को हम लोग बोलेंगे, उसमें जो फ्रिक्शन लग रहा है उसको बोलते हैं कोन ऑफ फ्रिक्शन। उसको क्या कहते हैं, कोन ऑफ फ्रिक्शन कहते हैं। अब चलो जब इतना आप समझ गए, अब इसको मैं आपको समझाता हूं। एक बार डेफिनेशन पढ़ लेता हूं, इतना मैं आपको समझाया, डेफिनेशन से अगर कुछ समझ नहीं आएगा फिर ग्राफ से समझेंगे, पूरा क्लियर हो जाएगा। कहा गया if the resultant reaction is rotating about the normal reaction force, normal reaction force, जैसे ये मेरा एक बॉडी है, मैं ग्रीन कलर से देखो एक बॉडी को ले लेता हूं, इसका नॉर्मल रिएक्शन कुछ ऊपर में रहेगा, बिल्कुल सर ऊपर में रहेगा एन। अब इस बॉडी को जैसे मैं घुमाऊंगा, रोटेट करवाऊंगा, तो अब मान लो बॉडी मेरा कुछ ऐसे चल गया एक्सिस इसका, अब ये बॉडी मेरा ऐसे पहुंच गया इस तरह से, तो इसका नॉर्मल रिएक्शन कुछ कहीं हो गया, सेंटर से अगर मैं लूंगा तो इधर चल गया एन। अब मैं क्या करूंगा, थोड़ा और मूव कराऊंगा और मान ले मूव करके ऐसे इतना इधर आ गया, अब बॉडी मेरा ऐसे आ गया, इसका नॉर्मल रिएक्शन कैसे आ गया, इधर आ जाएगा एन, है ना। उसी तरह से अगर मैं उधर थोड़ा मूव करवाता हूँ, इधर भी थोड़ा ऐसे मूव कर जाता है, तो बॉडी मेरा कुछ ऐसे चल जाएगा, इसका नॉर्मल रिएक्शन सरफेस के नॉर्मल इधर जाएगा इस तरह से एन। और अगर मेरा बॉडी मूव करता है और बॉडी मूव करके कुछ मेरा यहाँ तक आ जाता है, ऐसे कर जाता है, बॉडी ऐसे हो जाता है, तो इसका नॉर्मल रिएक्शन जाता कुछ एन। तो ये सब एन को अगर मैं मिलाता हूँ तो कहीं ना कहीं क्या हो जाता है, इस तरह से करके, है ना, इस तरह से करके मेरा एक बनता है कोन।
और ये जो मेरा कोन बनता है ना, जिस देखो यहाँ पे बहुत अच्छे से बनाया गया है, ये जो मेरा कोन यहाँ बन रहा है, the region of the common normal, जो कॉमन नॉर्मल से कोन फॉर्म बना है, कोन फॉर्म बना है, है ना, वो क्या होता है, उस कोन को हम लोग कोन ऑफ फ्रिक्शन कहते हैं। वही कहा गया if the resultant reaction, reaction का जो आता था, रिएक्शन का जो रिजल्टेंट आता है उसको अगर रोटेट कराते हैं, है ना, जैसे अगर मान लेते हैं ना यहाँ पे दो फोर्स लिए है ना, इस दो फोर्स लिए, दो फोर्स का रिजल्टेंट आया है, इस रिजल्ट को चारों ओर अगर इस बॉडी को घुमाते हैं, है ना, कोई बॉडी को मैं घुमाना चाह रहा हूँ, जैसे मान लेते हैं मेरे पास ये पिस्टन है, अब देखो पिस्टन है, अभी ऐसे ऐसे है, ऐसे ऐसे ऐसे, लेकिन इसके बाद देखो अभी अटका हुआ है, इसके बाद ऐसे अगर करेंगे तो गिर जाएगा, लेकिन जहां तक ये नहीं गिर रहा उस तरह से मैं चारों तरफ से अगर मैं ऐसे ऐसे करके कोन बना लेता हूँ, है ना, कोन बना लेता हूँ, तो रिजल्टेंट ही तो रहेगा जो आपका नॉर्मल और जो मेरा यहाँ पे फ्रिक्शनल फोर्स लग रहा है उसके बीच का रिजल्टेंट आएगा। उस रिजल्टेंट को चारों ओर अगर घुमा रहा हूँ तो कोन मेरा जो जनरेट होता है वो कोन ऑफ फ्रिक्शन कहलाएगा। फ्रिक्शन की वजह से ही तो मेरा वो अटका हुआ है, नहीं तो गिर जाएगा। तो वही कहा गया यहाँ पे कि if resultant reaction is rotate about the normal reaction force it will form a cone, और उसी को हम लोग कोन ऑफ फ्रिक्शन कहते हैं। वेयर एन, यहाँ का एन क्या आता है, आपका कॉमन नॉर्मल है when body rotate, जब रोटेट करता है तो कॉमन नॉर्मल है, समझ गए। तो this is your cone of friction. चलिए यहाँ पे बात करा गया एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज किसका, फ्रिक्शन का। फ्रिक्शन का एडवांटेज क्या है और डिसएडवांटेज क्या है, इसके बारे में यहाँ पे बात करा गया। तो चलिए देखते हैं एडवांटेज क्या, डिसएडवांटेज क्या हो जाता है। ठीक है, देखो सबसे पहले बात करते हैं कि एडवांटेज ऑफ फ्रिक्शन में सबसे पहला आ जाता है कि friction provide grip to our feet while walking. जब हम लोग चलते हैं तो हम लोग को जो ग्रिप है ना, ग्रिप रोकता है वो वही प्रोवाइड करता है। अगर ये ग्रिप ना रहे तो फिसल जाएंगे हम लोग कहीं भी, राइट। तो ये बहुत अच्छा चीज़ है, है ना। इसीलिए हम लोग चप्पल पहनते हैं, चप्पल के बीच में भी देखोगे सोल में, तो सोल में ग्रिप रहता है। और जिस सोल में ग्रिप नहीं रहता, चप्पल रहे या शूज रहे, तो फिर उसको कहा जाता है खराब हो गया, इसको पहन के मत चलना, मत दौड़ना, नहीं तो फिसल के गिर जाओगे, है ना। Walking as area of the contact between our feet and the ground produce friction that's help maintain the firm grip to prevent falling and slipping. तो वही कहा गया हमारे पैर और जमीन के बीच में फ्रिक्शन प्रोड्यूस करता है उस कॉन्टैक्ट के बीच में, और उसी की वजह से मुझे ग्रिप मिल पाता है, जिससे हम लोग गिरते नहीं हैं या फिर स्लिपिंग नहीं होता है, राइट। तो ये बहुत ही अच्छा एडवांटेज है, बहुत अच्छा एडवांटेज है। और अगर मैं एडवांटेज का बात करता हूँ, सेकंड एडवांटेज ऑफ फ्रिक्शन, तो जो व्हीकल होता है, गाड़ियां होता है, move on the road, road में इजी तरीके से चलता है due to rolling and friction, है ना, due to rolling and friction. तो फ्रिक्शन जो करता है, फ्रिक्शन की वजह से गाड़ियां चल पाता नहीं तो फिसल जाता ना, आगे बढ़ते ही नहीं। आप बाइक पकड़ते, बाइक ऐसे जैसे आप एक्सेलेटर देते वैसे आपका बाइक का जो चक्का वो रोटेट करने लगता है, लेकिन बढ़ता नहीं, क्योंकि फ्रिक्शन होने लगता है, पूरा चक्का घूमने लगता है। लेकिन चूंकि फ्रिक्शन अगर नहीं रहता, चिकना रहता, तो वहीं घूमते रहता।
ड्यू टू फ्रिक्शन के वजह से क्या कर रहा है कि वो घूमने नहीं दे रहा और आगे बढ़ रहा है, है ना। रोलिंग के वजह से रोलिंग करता, पूरा रोल करता है, क्योंकि रोलिंग अगर ना करे, रोलिंग कौन होता है, ये देखो रोलिंग मेरा कर रहा है, रोल कर रहा है, रोल कर रहा है, इसी की वजह से बाइक चलता है। नहीं तो अगर ये मेरा स्लिप करने लगे तो इसी एक ही जगह में स्लिप कर रहा है तो फिर तो हो नहीं पाएगा। तो भी एक एडवांटेज है बहुत अच्छा। तो ये फ्रिक्शन का ही वरदान बोल सकते हो, ये सभी वरदान है और ये सभी अभिशाप है। तो कहा जाता है कि घर्षण जो होता है, घर्षण फ्रिक्शन का अभिशाप क्या क्या है और वरदान क्या क्या है, ये सभी वरदान में पढ़ रहे हैं। थर्ड नंबर बात करेंगे, जब हम लोग साइकिलिंग करते हैं, ड्राइविंग करते हैं, साइकिलिंग और driving, applying brakes produce friction that makes the vehicle और bicycle stop to avoid accident. Accident से बचाता हम लोग को। जैसे अप्लाई करता है, ब्रेक दबाते हैं तो फ्रिक्शन जनरेट करता है, फ्रिक्शन की वजह से उसको रोकता है मोशन को, और जब चाहे तब हम लोग रोक सकते हैं। कितने स्पीड में जा रहे, कोई आ गया बीच में रोक दिए तो जान बचाते हैं हम लोग, है ना, समझ गए। अपना व्हीकल को भी बचाते हो एक्सीडेंट होने से और लोग की जान को भी बचाते हो, जान माल का हानि होने से बचता है। अगर बात करते हैं आगे, Friction help us to write on a paper. हम लोग पेपर में जो लिखते हैं ना, पेन से लिखते हैं आप, पेन से जो लिखा जाता है हम लोग कॉपी में पढ़ाई वढ़ाई करते हैं, तो हेल्प करता फ्रिक्शन की वजह से। क्यों? As it's enable to pen to write properly instead of slipping. क्योंकि अगर फ्रिक्शन नहीं रहता ना तो स्लिप करने लगता है, और स्लिप करेगा तो फिर कैसे निकलेगा स्याही आपके पेन से, इंक निकलेगा नहीं। तो फ्रिक्शन की वजह से उसको रेजिस्ट करता है और वहां पे क्या होता है, आपका स्याही निकलेगा और रोल करता है। उसके अंदर का भी आप ध्यान दोगे एक बॉल रहता है, बॉल आपका रोल करता है। छोटा सा पेन के अगर नींव में देखोगे तो एक बॉल लगा रहता है, वो जो बॉल होता है वो रोल करता है। जैसे रोलिंग होता है वैसे वैसे आपका क्या होता है, जो इंक होता है वो बाहर निकल जाता है, फ्रिक्शन की वजह से ही होता है। फिर अगर बात करेंगे, friction helps us to light up the माचिस, जो माचिस मेरा माचिस का तिल्ली होता है, as it is produce heat that makes it possible. अगर फ्रिक्शन ना हो, स्लिप कर जाए, तो मेरा जो ये मेरा यहाँ पे दिया गया है ना रेड कलर का जो यहाँ पे रहता है, रेड कलर का आप देख रहे हो, ये क्या है, ये एक तरह से that is call your आपका उसको क्या बोलेंगे, अरे ये होता है that is call your बारूद की तरह रहता है। उसको जैसे फ्रिक्शन जनरेट होता है आग लगता है, फ्रिक्शन जनरेट होता है ड्यू टू फ्रिक्शन, आपका फ्रिक्शन में क्या होता है, घर्षण की वजह से हीट जनरेट होता है, हीट होता है तो फिर वो जल जाता है, तो ये भी हेल्प करता है, माचिस जलाने में हेल्प करता है आपका फ्रिक्शन। और लास्ट आ जाता है friction allow stick nail inside the wall. आप कभी भी क्या करते हो कि वॉल में चिपकता है, इसी के वजह से ही नेल वगैरह पकड़ पाते हैं वॉल में, समझ गए। जितने स्पाइडर वगैरह, स्पाइडर कोई भी देख लो ना, छिपकली देख लो, स्पाइडर देख लो, और कोई चीज देख लो जो जमीन में चलता है, दीवार में भी चल पाता है, ये किसके वजह से, ये फ्रिक्शन के वजह से ही है। तो ये सभी वरदान हो गया। अब बात करते हैं कुछ अभिशाप के बारे में, यानी कि कुछ डिसएडवांटेज के बारे में फ्रिक्शन का। सबसे पहला डिसएडवांटेज क्या आता है, friction required a lot of energy.
बहुत ज़्यादा ही एनर्जी मांगता है। कोई मान लो बॉडी रुका हुआ है, कार रुका हुआ है, आप समझ लो कार को इंजन से स्टार्ट करा जाता है। नॉर्मली अगर कोई बोले ना धक्का लगे 2 किलोमीटर चलो, हालत खराब हो जाएगा उसका, पूरा दिन भर का एनर्जी चल जाएगा। 10 किलोमीटर तो दूर की बात है, उठाई में एक अच्छा खासा अगर इस तरह से उठाए है ना तो हालत उठा नहीं पाओगे, इम्पॉसिबल है। तो सोचो उसको उस क्यों फ्रिक्शन की वजह से, तो फ्रिक्शन को रेजिस्ट करने के लिए लॉट ऑफ एनर्जी मेरा लगता है, है ना। कोई चीज़ रखा हुआ पत्थर, उसको धक्का लगाने का एनर्जी तो लगता है। Therefore waste of energy and common use, तो वेस्ट ऑफ एनर्जी होता है इसमें, और साथ ही साथ वेस्ट ऑफ एनर्जी के साथ साथ वेस्ट ऑफ आपका पावर भी देखने को मिलता है, है ना, ठीक है। क्योंकि भाई आप एक एनर्जी के बाद ही बॉडी मूव करता है, तो because without applying energy we can't slide the object, और आप एनर्जी अप्लाई नहीं करोगे तो स्लाइड नहीं कर पाओगे, लेकिन जब तक आपका स्लाइड नहीं होता तब तक वेस्ट आपका एनर्जी होता है। पहला आपका एक तरह से क्या होता है, डिसएडवांटेज है फ्रिक्शन का। सेकंड अगर डिसएडवांटेज की बात करेंगे तो friction also increase the fuel consumption for the vehicle to maintain the energy loss due to the friction. मान लो क्या है कि आप गाड़ी चला रहे हो और गाड़ी कहीं इस तरह से पहाड़ी में आपको रोकना है, पहाड़ी में यहाँ रोकना है, है ना, तो आपको वहां पे क्या करना है, या तो ब्रेक दबाओगे या फिर आपको मान लो स्टार्टिंग में ही रखोगे, स्टार्टिंग में ही रखना है तो आपको वहां पे गाड़ी को स्टार्ट रखना पड़ेगा। फ्यूल कंजप्शन भी उसके वजह से बढ़ता है, क्योंकि वो कहीं ना कहीं काम करते रह रहे, तो अगर फ्रिक्शन नहीं दोगे, ब्रेक अप्लाई नहीं करोगे तो वो नीचे आ जाएगा, फिसल जाएगा, है ना, समझ गए, वो चीज़ है। फोर्थ नंबर, थर्ड नंबर क्या है, sometimes excessive production of heat due to the friction damage the machine part. अब भाई जहां पे भी फ्रिक्शन हो रहा है, जब हाथ को रगड़ते हो तो हीट जनरेट होता है, उसी तरह जब मशीन पार्ट रगड़ा जाता है वहां भी हीट जनरेट होता है, तो उसके वजह से मशीन पार्ट आपका डैमेज होता है, हीट होगा तो मेल्ट कर सकता है, टीयर वियर हो सकता है, ठीक है। फिर क्या, friction also encourage noise pollution, और जब जो चीज़ आपस में रगड़ा था तो नॉइज भी, आवाज़ भी बहुत आता है, है ना, तो आवाज़ बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस करता है, जिसकी वजह से नॉइज पोल्यूशन हो जाता है, ध्वनि प्रदूषण होता है। आगे friction destroy the sole of the shoe, tyres and vehicle. जो आपका गाड़ियां होता है उसका टायर का जो फ्रिक्शन होता है, टायर देखते हो ना, टायर का देखते हो जो भी आपका सोल रहता है उसको खराब कर देता है, शूज का सोल को खराब करता है, टायर का खराब करता है, फ्रिक्शन की वजह से ही खराब होता है। एक टाइम पीरियड के बाद देखते हो कार का, बाइक का आपका टायर को चेंज करना पड़ता है। क्यों? क्योंकि उसका जो टायर रहता है उसका ग्रिप वो खत्म हो जाता है। तो एक तरह से ये भी तो आप बोलोगे डिसएडवांटेज ही है, बार बार चेंज करना पड़ता है, है ना। Sometime friction injury our ligament, injures our ligaments and bones as we stuck in the highly friction surface that effort our ligament and bone while running और वॉकिंग। आप देखते हो जैसे बुढ़ापा हो जाता है ना, चलने फिरने में बहुत दिक्कत होता है, है ना, क्योंकि जो आपका पैर होता है, इस तरह जो मेरा पैर रहता है, ठीक है, तो पैर के यहाँ पे क्या रहता है, जॉइंट रहता है, क्योंकि एक जैसा आपका जांग वाला थाई जो हो गया, थाई का बोन और ऊपर नीचे वाला बोन, इसके बीच में क्या रहता है, यहाँ भी आपका फ्रिक्शन ही करता है, क्योंकि जब आप मोड़ते हो पैर को तो वहाँ पे फ्रिक्शन होता है, तो फ्रिक्शन क्या हो जाता है, उसके बीच में लिगामेंट वगैरह रहता है, वो धीरे धीरे खत्म होने लगता है, तो उसके वजह से जॉइंट वगैरह दर्द भी होता है, तो ये भी डिसएडवांटेज है, उसी की वजह से डिसएडवांटेज। फ्रिक्शन ना रहता तो कभी हम लोग को बुढ़ापा हो जाता फिर भी आराम से जाते, क्योंकि फ्रिक्शन नहीं हो पाता, फ्रिक्शन नहीं रहता तो कोई दिक्कत नहीं होता, राइट। लेकिन एडवांटेज भी कुछ है, तो कुछ श्राप भी है और कुछ हम लोग का आपका श्राप या अभिशाप बोल सकते हो, कुछ वरदान भी है।
फ्रिक्शन का। तो कुछ एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज हो गया फ्रिक्शन का। उम्मीद करता हूँ कि चीजें आप लोग समझ गए होंगे, समझे। चलिए नाउ अब बात करते हैं हम लोग किसके बारे में, एप्लीकेशन ऑफ फ्रिक्शन के बारे में, कि फ्रिक्शन का एप्लीकेशन क्या है, है ना, राइट। अभी हम लोग फ्रिक्शन का एप्लीकेशन समझेंगे, then इसका हम लोग कहाँ कहाँ पे यूज करेंगे वो समझेंगे, और लास्ट में एक हम लोग लेडर का समझेंगे एप्लीकेशन क्या होता है, ठीक है। चलिए तब उसके बाद आप लोग का लास्ट क्लास हो जाएगा। चलिए तो समझते हैं कि मेरा फ्रिक्शन का एप्लीकेशन क्या होता है, उसके बारे में समझते हैं। फ्रिक्शन, एप्लीकेशन ऑफ फ्रिक्शन। देखो मैं ये बोल रहा हूं कि ये मेरा ऑब्जेक्ट है या कोई बॉडी है, इसका वेट किधर लगेगा सर, डाउनवर्ड डायरेक्शन में वेट लगेगा, बिल्कुल सर लगेगा, है ना, ऑलवेज डाउनवर्ड डायरेक्शन में लगेगा। नॉर्मल जो रहेगा सरफेस के नॉर्मल के अबाउट ऑलवेज मेरा अपवर्ड डायरेक्शन में नॉर्मल रिएक्शन लगता है, ये भी ऑलवेज होता है। जिधर आप फोर्स अप्लाई कर रहे हो, लोड अप्लाई कर रहे हो, उसके जस्ट अपोजिट में आपका फ्रिक्शन फोर्स लगेगा, ये आपको पता है। और जो मेरा है ना फ्रिक्शन फोर्स होता है वो क्या होता है, ऑलवेज क्या रहता है, ग्राउंड में लगता है। ग्राउंड में जैसे कोई ग्राउंड रहता है उसको ब्लॉक करता है, मोशन को ब्लॉक करता है, ये तो चीज आपको पहले से पता है। नाउ इस चीज को अगर मैं क्या करता हूं, दिखाता हूं एक डायग्राम के थ्रू जिसमें दो बॉडी लगा हुआ है। एक मेरा इधर एक वॉल है, एक मेरा ये क्या है, मेरा वॉल है, दीवार है, और नीचे मेरा फ्लोर है, क्या मेरा फ्लोर है। अब इसके ऊपर मेरा दो बॉडी रखा हुआ है, एक बॉडी ऐसे करके रखा हुआ है, एक बॉडी बी है और उसके ऊपर जस्ट और एक बॉडी है जिसको मैं ए बोल रहा हूं। ये दो बॉडी लगा है और बी बॉडी को क्या करा गया है, एक तार से या स्ट्रिंग से या केबल से बांधा हुआ है। किसके साथ, वॉल के साथ बांधा गया है। अब इसमें और क्या दिया जाता है आपको, ये सभी क्वेश्चन में दिया रहेगा कि ए बॉडी को हम लोग क्या कर रहे हैं, खींच रहे हैं, खींच रहे हैं, P4 से खींच रहे हैं, P4 से खींच रहे हैं। तो बताना है कि बताइए इसका फ्री बॉडी डायग्राम कैसा बनेगा। तो आप कैसे बनाओगे, देखो बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। अगर आपको अच्छा क्वेश्चन पूछा जाएगा तो एक तो इस तरह से पूछा जाता है वॉल वगैरह से, और एक लेडर से पूछा जाता है। पहले इसको समझते हैं, पर पूरा हटा देता हूँ। ये चीज़ आपको समझना पड़ेगा। फ्रिक्शन यहाँ पे दो जगह पहली बात लग रहा है, एक मेरा ए और बी बॉडी के बीच में जो है ना ये सरफेस, इसमें आपका फ्रिक्शन लग रहा है। तो फ्रिक्शन इक्वल टू क्या आ जाता है, फ्रिक्शन मान लेते हैं यहाँ पे मैं बोल रहा हूँ, पहले बात तो कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन आ जाता है। याद करो कोफिशिएंट, जब भी कोई बॉडी, ध्यान रखना कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन म्यू मैं आपको पहले समझा चुका हूं कि क्या हो जाता है। Coefficient of friction is nothing but, मैं आपको समझा रहा हूं, coefficient of friction, where is coefficient of friction, एक सेकंड, Yes, coefficient of friction. Coefficient of friction क्या आ जाता है? Coefficient of friction is nothing but the normal friction force upon the normal reaction, है ना। जो मेरा फ्रिक्शन फोर्स होता है अपॉन नॉर्मल रिएक्शन के रेशियो को हम लोग कोएफिशिएंट फ्रिक्शन कहते हैं। और ये कब आता है? जब दो बॉडी आपस में कांटेक्ट में आता है। जब भी कोई बॉडी मेरा किसी के कांटेक्ट में आएगा वहां मेरा कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन आएगा। तो एक मेरे यहाँ पे फ्रिक्शन आएगा, तो फ्रिक्शन कब आएगा? जब कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन कुछ ना कुछ रहेगा, कांटेक्ट में आ रहा है ना, तो अगर कांटेक्ट में यहाँ पे आया है, कांटेक्ट में आया तो यहाँ पे कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन भी होगा, कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन भी होगा, समझ गए। तो यहाँ पे इसीलिए लग रहा है यहाँ पे क्या, एक मेरा और एक मेरा नीचे में लग रहा है क्योंकि ये मेरा फ्लोर के साथ कनेक्टेड है, इसलिए देखो μ1 और μ2 दो यहाँ पे फ्रिक्शन कोएफिशिएंट फ्रिक्शन लगेगा। अब चलो फ्री बॉडी डायग्राम बनाते हैं। सबसे पहले एक आपको बनाना है, सबसे पहले ए का ले लिए, जो थोड़ा सा इजी रहेगा उसको पहले बनाना ना, कि फ्रिक्शन यहाँ पे केवल एक, क्योंकि बी को देखोगे ऊपर भी आपका फ्रिक्शन लगेगा क्योंकि ऊपर में कोएफिशिएंट फ्रिक्शन आ रहा है, नीचे भी आ रहा है। तो पहले आप ए को बना लो, तो ए को सबसे पहले हम लोग बना रहे हैं, ठीक है। तो this is my body A. अब जैसा आपको पता है नॉर्मल नॉर्मल चीजें, सर एक तो मेरा वजन लगेगा नीचे के डायरेक्शन पे, वेट लगेगा, ए बॉडी है तो वेट ऑफ ए ले लिया गया, सिंपल। वजन सर मेरा लोड इधर लगेगा तो लोड इधर लग गया, मेरा इधर सर फ्रिक्शन फोर्स लगेगा, F equal to मुझे क्या पता है म्यू इंटू एन, तो म्यू एन का आ गया, एन ए ले लिया गया। ये 2 क्यों बोला है? क्योंकि मैं इसको बोल दिया हूँ कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन μ1 और इसको बोल दिया हूँ μ2, तो इसके वजह से जो मेरा कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन आएगा ऑपोजिट डायरेक्शन में, कि फोर्स इधर लग रहा है तो कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन इधर आएगा F equal to mu, तो μ2 आएगा इंटू एन ए, क्योंकि ए बॉडी का बात कर रहा है। और ऊपर में सर इसी वेट को ऊपर में नॉर्मल रिएक्शन मेरा लगेगा, सरफेस के जस्ट नॉर्मल क्या लगेगा एन ए। ये तो हो गया नॉर्मल सिंपल। दिक्कत कहाँ होता है जब आप बी बॉडी का डायग्राम बनाते हो ना, फ्री बॉडी डायग्राम, यहाँ पे कंफ्यूजन हो जाता है। कैसे? पहले आपको समझना पड़ेगा कि ये जो मेरे बॉडी बी है मेरा, पहली बात ये समझो कि मेरा बॉडी बी में एक चीज मेरा टेंशन किधर लग रहा है, तो सर मेरा टेंशन देखो ऊपर वाले में लोड लग रहा था इधर पी इधर पी, लेकिन इस वाले में टेंशन मेरा इधर टी लग रहा है, तो टी मेरा इस डायरेक्शन में टेंशन लग रहा है। अब ये टेंशन मेरा लोड की तरह काम करेगा, फोर्स की तरह काम करेगा जो इसको खींच रहा है इधर, ठीक है। तो इसके वजह से आपका फ्रिक्शन किधर लगेगा, आप फ्रिक्शन लगेगा इस डायरेक्शन पे, इस डायरेक्शन फ्रिक्शन। लेकिन इसमें तो दोनों तरफ फ्रिक्शन है, ऊपर में भी फ्रिक्शन है और नीचे में भी है। तो सर बोलेंगे सर ऊपर वाले का फ्रिक्शन जो आपने लिया था वो तो उस डायरेक्शन में लिया था, तो सर वही वाला तो इधर भी होगा, इधर हो जाएगा। नहीं नहीं नहीं, इसके लिए अलग होगा फ्रिक्शन, समझ गए। उस बॉडी के लिए अलग फ्रिक्शन था, इसके लिए अलग लेंगे, इसके लिए भी लेंगे, लेकिन अब इसका डायरेक्शन इधर आ जाएगा। देखो यही था μ2 आपका है यहाँ पे, है ना, μ2 into N है, यहाँ भी आपका μ2 into N है, वो एन ए था, यहाँ पे अलग लेंगे, बी क्यों नहीं मेंशन कराएगा अभी आपको समझा रहे हैं, लेकिन फिलहाल आप ये समझो कि वही है सेम, क्योंकि भाई फ्रिक्शन का वैल्यू तो नहीं होगा चेंज, भाई कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन अगर यहाँ पे μ2 है दोनों ऑब्जेक्ट तो सेम रहेगा, बस ड्यू टू ऑब्जेक्ट की वजह से यहाँ पे ए ओनली था, यहाँ पे बी आ गया, इसीलिए इसका वैल्यू चेंज आ गया। लेकिन डायरेक्शन चेंज क्यों? क्योंकि अप्लाइड फोर्स चेंज हो चुका है।
इसलिए ये भी इधर लगेगा और नीचे वाला तो इधर लगेगा ही, क्योंकि फोर्स के जस्ट अपोजिट दोनों साइड लगेगा, तो इधर इधर। तो अब यहाँ पे क्या आ गया म्यू टू। अच्छा हम लोग एफ इक्वल टू क्या लेते हैं, पहली बात friction force equal to sir mu into normal लेते हैं। ये क्या एन क्या है, that is called your normal reaction, normal reaction. तो जैसे इसका नॉर्मल रिएक्शन एन ए था इसलिए म्यू टू इंटू एन ओ कर दिए। तो पहले आपको समझना पड़ेगा ना कि इसका नॉर्मल रिएक्शन कितना लेंगे, पहले आप ये समझो। तो समझो पहली बात क्या है कि इस बॉडी का नीचे तरफ मेरा वेट लगेगा। अब वेट भी इंपॉर्टेंट है कि पहले तो वेट हम लोग सर डब्ल्यू ए यहाँ ले लिए थे, लेकिन यहाँ पे मेरा इस डब्ल्यू जो बी बॉडी है इसका तो वजन है ही, साथ ही साथ इसके ऊपर मेरा इसके वजन को भी तो झेल रहा है, तो डब्ल्यू ए को भी तो झेल रहा है। तो वेट इक्वल टू जो लेंगे वो W A plus W B दोनों लेंगे। क्या लेंगे, W A plus W B दोनों का वजन लेंगे, तब जाके समेशन करेंगे, वो मेरा वेट रहेगा डाउनवर्ड डायरेक्शन में। पहली बात तो ये चीज है। अब इन दोनों को जो बैलेंस करेगा ना वो नॉर्मल रिएक्शन जाएगा एन, इसीलिए यहाँ पे एन भी नहीं लिखा गया। क्यों, ऊपर में केवल एक बॉडी था तो इसी को बैलेंस कर रहा था तो इसीलिए एन ए कर दिया गया। लेकिन यहाँ पे बेसिकली पता बैलेंस किसको कर रहा है कि जो बैलेंस लिया गया है ये नॉर्मल बैलेंस जो कर रहा है बी को, ये मेरा एन बी को कर भी रहा है और एन ए को भी बैलेंस कर रहा है। ये एन बी बेसिकली क्या है, ये आपका जो बॉडी है, है ना, ये एन ए और एन बी दोनों, मतलब कि बॉडी बी को तो कर ही रहा है लेकिन ए को भी कर रहा वहां पे, क्योंकि उसका वजन आ रहा तो उसको भी बैलेंस कर रहा। समझ गए, इस तरह से समझना ना कि ये मेरा बॉडी ए है और बॉडी मेरा यहाँ पे बी है। तो जैसे मैं यहाँ पे लिया हूँ वजन, वजन जो इसमें लग रहा है इस तरह डब्ल्यू ए बी है, ये है, तो बॉडी बी आ रहा है और इधर मेरा बी का आपका वजन ए का भी आ रहा है, इस तरह से वजन ए का भी आ रहा है, वेट ए का भी यहाँ पे जोड़ दिया गया है। तो जब मैं नॉर्मल रिएक्शन ऊपर डायरेक्शन में लूंगा, इस तरह से लूंगा, तो यहाँ पे मेरा एक तो एन भी जाएगा और प्लस आपका एन ए भी तो जाएगा, उसको भी तो एक्ट करेगा, उसको भी जाएगा, तो एन ए भी जाएगा। यही ऊपर को ऊपर जब लिखा गया इसी एन ए को ऊपर केवल एन ए दिखा गया क्योंकि बी वाला यहीं तक था, इसलिए यहाँ पे एन लिया गया है। N is the summation of A and B both reaction, तो बी लिया गया, इसलिए एन यहाँ लिया गया एन टू टू आपका क्या कर दिया म्यू इंटू टू, और नीचे भी म्यू आपका म्यू इंटू, क्योंकि म्यू वन यहाँ पे कोफिशिएंट था तो इंटू एन, बाकी यहाँ पे टेंशन टी लग रहा है। तो this is the free body diagram for this condition. Clear, ये चीज क्लियर हो गया। अगर ये चीज आप लोगों को क्लियर हो गया, अब बढ़ते हैं और एक इस तरह का क्रिटिकल कंडीशन के लिए जो आपसे पूछा जाता है, लेडर। लेडर भी आपको बहुत बार पूछा जाता है और एक तरह से कॉम्प्लेक्स होता है। इसको अगर आप इक्वेशन समझ गए जो मैं अभी आपको समझाऊंगा, then आप लोग को बिल्कुल दिक्कत नहीं होगा न्यूमेरिकल सॉल्व करने में। बहुत ईजी तरीके से you can solve this question. पहले आप समझो कि आखिर लेडर का इक्वेशन क्या होता है। लेडर मतलब कोई भी सीढ़ी जैसा कोई चीज वॉल में रखा रहता है, उसमें फ्रिक्शन कहाँ कहाँ पे लगता है, रिएक्शन कहाँ कहाँ पे आता है, इसका लंबाई, कभी बोला जाएगा कि कोई वजन है, इंसान है जो एक व्यक्ति है या कोई वेट है जो इस जगह पे चढ़ा हुआ है, कुछ आपको दे देगा इस हाइट तक चढ़ा हुआ है, कोई बोलेगा एकदम बीच में चढ़ा हुआ है, है ना। या अगर ये ना दिया रहेगा तो आपको बोलेगा इसका वजन के चलते इसका वजन कुछ देगा, वजन क्या रहेगा एकदम सेंटर से नीचे क्यों जाएगा, ये दे देगा। उस कंडीशन में कैसे आप निकालोगे पहले वो समझाते हैं, then आपको समझाते हैं इसको कैलकुलेशन कैसे करना। दो तरीके से कैलकुलेशन कर सकते हो, दोनों तरीका मैं आपको बता रहा हूँ। मतलब दो तरीका यूज करोगे इसको सोल्यूशन करने के लिए, दोनों तरीका यूज करोगे। पहला तरीका क्या है, sum of the horizontal vertical forces लेना, और सेकंड तरीका क्या है, मोमेंट लेना। पहला ये तरीका लेंगे, फिर मोमेंट लेंगे, ऑटोमेटिकली आपका सोल्यूशन हो जाएगा, है ना, आपका सॉल्यूशन कंप्लीट हो जाएगा। लेकिन पहले समझो यहाँ पे कंडीशन जानो। सबसे पहले क्या है, इसको आप देखो, ये मेरा एक दीवार है, वॉल लिया गया, this is my wall, ये मेरा क्या एक दीवार है, घर का दीवार जैसा होता है। और नीचे में क्या लिया गया है, नीचे में लिया गया फ्लोर, क्या लिया गया, फ्लोर, नीचे लिया गया मेरा फ्लोर। ये दो चीज क्लियर, क्लियर सर। अच्छा, ये जो मेरा लेडर है ना, इसका वॉल, वॉल का ये अपर एंड कहलाता है, इस वाला, इसको अपर एंड कहते हैं, और इस वाले को कहा जाता है लोअर एंड। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्यों मैं अभी समझा रहा हूँ, जब मैं आपको क्वेश्चन करवाऊंगा ना और जब बताया जाएगा ना reaction towards the upper end, towards the आपका लोअर एंड, या फ्रिक्शन अगेंस्ट the toward, ये सब कहा जाएगा, तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। तो अभी से जान लो, ये लोअर एंड कहलाएगा, ये अपर एंड कहलाएगा, ठीक है, इतना समझ गए। अब यहाँ पे क्या है कि एक मेरा लेडर रखा हुआ है, ये मेरा क्या एक लेडर है, ये मेरा क्या है एक लेडर है। इस तरह से देख रहे हो सीढ़ी के जैसा है कि नहीं, ऐसे तो रहता है घर में जब हम लोग सीढ़ियाँ यूज करते हैं। ये मेरा क्या एक लेडर है, इस तरह से क्या है लेडर रखा हुआ है, ठीक है, एक मेरा लेडर रखा हुआ है। लेडर का लंबाई ले लिया गया एल, लेडर का लंबाई क्या ले लिया गया है एल, इसका लंबाई है। और अभी फिलहाल मान लेते हैं कि इसका वजन जो है ना, हमेशा वजन सेंटर से ही जाएगा, ध्यान रखना, जब तक ये ना कहा जाए कि इसमें कोई व्यक्ति, अगर कहा जाए कि कोई इंसान है जिसको 1/3 में चढ़ा हुआ है यहाँ पे, तो फिर वो अलग बात है, फिर इसको हम लोग इस वजन के चलते नीचे ले लेंगे वेट इसका। लेकिन अगर ये नहीं कहा जाए तो याद रखना कि वेट हमेशा सेंटर से लेंगे डाउनवर्ड डायरेक्शन में, कि वेट हमेशा डाउनवर्ड डायरेक्शन में लेगा, ठीक है। और तब लेंथ क्या आ जाएगा, इससे अगर कहा जाए तो L/2 आ जाएगा, लंबाई पूरा था तो इस वजन तक ले लेंगे L/2 आ जाएगा, ठीक है। और ये एंगल आपको समटाइम दिया रहेगा कि एंगल जो यहाँ दिया गया है ये क्या दिया रहेगा, ये थीटा दिया रहेगा, एंगल आपका थीटा दिया रहेगा, किसके साथ, हॉरिजॉन्टल के साथ। जो लेडल मेरा है वे एंगल क्या बना रहा है मेरा, थीटा बना रहा है, ये देख सकते हो थीटा बना रहा है। अब आपको पता है रिजोल्यूशन कैसे करोगे, sum of the horizontal sum of the vertical में, तो इसका रिजोल्यूशन कैसे करोगे, इसका रिजोल्यूशन करोगे एक आपका इधर जाएगा और एक आपका एंगल इधर जाएगा, क्योंकि इसके साथ थीटा बना हुआ है और मैं यहां से वजन का देख रहा हूं, यहां से अगर लूंगा तो क्या दूंगा, अगर मैं पूरा निकालता हूं तो क्या आ जाएगा, आ जाएगा पूरा एल, पूरा लेंथ आपका एल है, यहां से लेकर यहां तक दूंगा तो एल, और क्या आ जाएगा cos theta, simple cos theta. और इधर जाऊंगा तो क्या आ जाएगा, ये यहां से लेकर यहां तक अगर बात करा जाए यहां तक तो क्या आ जाएगा एल साइन थीटा, पहला। दूसरा, अगर आपको यहां तक निकालना, वेट तक निकालना तो वेट तक का लंबाई क्या था मेरा L/2 था, तो इस केस में ये क्या चल जाएगा L/2 into sine theta, और ये क्या आ जाएगा, देखो यहां लिख दिया गया L/2 into cos theta, यहां से लेकर यहीं तक। और L/2 sine theta को आप चाहो तो यहां भी ले सकते हो, कि बात तो एक ही है, यहाँ शिफ्ट कर दो ये वाला, क्योंकि ये वेट आ जाएगा। और जो मैं लिया था एल साइन थीटा, ये यहाँ से लेकर यहाँ तक का ले सकते हो, यहाँ से यहाँ तक क्या आ जाएगा मेरा एल साइन थीटा आ जाता है, एल साइन थीटा आ जाएगा। क्लियर, इतना चीज समझ गए। अब लास्ट बात करते हैं कि आखिर ये स्लिप किस तरह से करता है, कैसे मेरा स्लिप करता है, ये थोड़ा जान जाते हैं, है ना। देखो अगर मैं बात करता हूँ कि लेडल जब भी आप रखोगे, है ना, जैसे मैं इसको भी आपको समझाना पड़ेगा कुछ ऐसे तरीके से ताकि आप बेहतर तरीके से इसको समझ पाओ। हाँ एक सेकेंड, तरीका मैं कुछ ना कुछ तो अपना ही लेता हूँ, है ना। देखो ओके, ये रहा, ये मेरा क्या है, वॉल है, और ये मेरा फ्लोर है, ये मेरा वॉल एंड फ्लोर है, समझे। चलिए इससे भी समझो। अब इसमें मैं क्या रखना हूँ, कोई भी रख रहा हूँ इस तरह करके लेडल। ये फोन मेरा क्या अभी लेडल है, थोड़ा बड़ा हो जा रहा, कोई छोटा चीज़ नहीं है क्या, कोई छोटा चीज़ अगर हो जाएगा, हाँ ये सही है। ये समझो ये क्या है मेरा एक वॉल है, I mean एक लेडर है, लेडर है। एक चीज़ मेरा बताओ, हमेशा लेडर जो है किधर मोशन करेगा, देखो ऐसे ही तो लेडर गिरेगा, ऐसे गिरेगा लेडर, ऐसे गिरेगा, यानी कि ये नीचे वाला जो पोर्शन है ये इधर जाएगा, इधर की ओर जाएगा, नीचे वाला पोर्शन ऐसे गिर रहा है ऐसे, यानी ये इधर भाग रहा है और ऊपर वाला नीचे की ओर जा रहा है, मोशन कर रहा है नीचे की ओर, नीचे की ओर, समझ रहे हो। यानी अगर मैं बोलूंगा कि लेडर मेरा मूव किधर किधर करेगा तो मोशन करेगा सर इस डायरेक्शन पे, नीचे की ओर, नीचे की ओर इधर मोशन करेगा, और ये सर इधर मोशन कर रहा है। कोई दिक्कत सर? कोई दिक्कत नहीं है, ये चीज समझ गए होंगे। अच्छा, और आपको पता है जिधर मोशन कर रहा उसके अगर अब देखो ये मोशन करना चाहे, लेकिन ऐसा थोड़ा ना कि गिर जाएगा, गिर जाएगा। जैसे होता है ना कभी कभार देखो सीढ़ी में कोई चढ़ रहा तो कोई आके बोला अरे यार सीढ़ी को थोड़ा पकड़ा करो, आके लेडर को कोई पकड़ता है ताकि स्लिप करना जाए। तो आप इधर से क्या हो रहा क्योंकि इधर से कोई ना कोई फ्रिक्शन लगेगा, जस्ट अपोजिट में फ्रिक्शन तो लगेगा ही, वो बेसिकली आके धक्का लगा है, फ्रिक्शन ही लगा रहा है। अगर नहीं आप ऐसे रख के चढ़ जा रहे हो, it mean friction कहीं ना कहीं अपोजिट लग रहा है, मोशन के अपोजिट, यानी फ्रिक्शन किधर लग रहा है, अगर मैं फ्रिक्शन का बात करूँ फ्रिक्शन इधर लगेगा, फ्रिक्शन इधर लगेगा, और इसमें फ्रिक्शन ऊपर डायरेक्शन में लगेगा, फ्रिक्शन लगेगा ना, बिल्कुल सर फ्रिक्शन लगेगा, फ्रिक्शन ऊपर डायरेक्शन लगेगा। और फ्रिक्शन इक्वल टू क्या आता है sir, F equal to mu into N होता है, म्यू इंटू एन आ जाता है। यहाँ भी क्या आएगा, F equal to mu into N आ जाएगा। एन क्या आ जाता है, नॉर्मल हो जाता है, नॉर्मल, है ना। अच्छा नॉर्मल कहाँ लगता है आप ये समझो, नॉर्मल अगर मैं बात करता हूँ नॉर्मल रिएक्शन, मैं आपको हमें बोला कि नॉर्मल, हमेशा बोला कि नॉर्मल रिएक्शन हमेशा सरफेस के परपेंडिकुलर लगता है। मैं आपको बताया हूं ना, परपेंडिकुलर लगता है। और देख लो कहीं भी जब बताया हूं, जब भी बताया हूं तो मैं आपको ये बताया कि नॉर्मल देखो always perpendicular to the surface मेरा नॉर्मल रिएक्शन लगता है। तो आप देखो यहाँ पे सरफेस कौन सा है, अगर आप लेडल के केस में देखोगे तो लेडल के केस में सरफेस तो आपका ये वाला है और ये वाला है, ये वाला, ये सरफेस है और ये सरफेस है, तो इसके लिए नॉर्मल ये वाला नॉर्मल हो जाएगा और इसके लिए नॉर्मल ये वाला नॉर्मल हो जाएगा। नॉर्मल फिर 90 degree, clear my point out. अगर मैं इसको हटा दूं सबको, फिर हटा देता हूं, तो ये वाला अगर मेरा सरफेस है, फ्लोर है, तो फ्लोर का नॉर्मल कौन सा जाएगा, ये नॉर्मल रहेगा। नॉर्मल जैसे मैं यहाँ पे ले लिया हूँ RA, RA ले, जैसे मैं इसको अगर B point बोल लेता हूँ, इसको A point बोल लेता हूँ, तो एक और नॉर्मल लग रहा था, RA ले लिया, R है, R मान नॉर्मल, और यहाँ भी R ही आएगा इसलिए RB कर दिया कि यहाँ पे R, क्योंकि इसके लिए नॉर्मल 90 डिग्री, इधर 90 डिग्री आ गया, इधर आपका ये 90 डिग्री आ गया, तो इधर आ गया RB normal. तो यानी कि अब यहाँ पे फ्रिक्शन जो ऊपर डायरेक्शन में चल रहा था, क्योंकि मेरा यहाँ पे स्लिप कर रहा था नीचे की ओर, तो फ्रिक्शन लगेगा ऊपर की ओर, तो F equal to क्या लेंगे, म्यू इंटू नॉर्मल क्या RB, इसलिए देखो ऊपर तरफ लिया गया म्यू इंटू RB। और ये मोशन मेरा इधर मेरा मोशन कर रहा है, जो अपोजिट डायरेक्शन में F लग रहा है वो क्या आ जाएगा, mu into RA, mu into RA आ जाएगा। फ्रिक्शन फोर्स इक्वल टू आएगा, बिल्कुल आएगा, बिल्कुल आएगा, ये आ गया, तो यही आपका खत्म। और लास्ट यहाँ पे देखो आपका लिया गया म्यू, ये म्यू यहाँ पे भी लिया गया और इसको मान लेते ए है ना, तो इसको म्यू ए बोल सकते हैं। यहाँ पे इस पॉइंट पे, किस पॉइंट पे, जहां पे मेरा लेडल और फ्लोर आके मिल रहा है, क्योंकि मैंने कहा था कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन कब आता है, जब टच करता है मेरा फ्लोर को, और ये मेरा वॉल को टच कर रहा है, इसलिए यहाँ भी आपका फ्रिक्शन कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन आएगा म्यू ए। तो म्यू म्यू आ रहा है इसलिए तो म्यू आया, समझ गए। म्यू जब भी कोई टच करेगा ना, तो यहाँ पे दो पार्ट को टच कर रहा है, है ना, ये दोनों पार्ट को टच कर रहा है, यहाँ और यहाँ टच कर रहा है, इसीलिए यहाँ पे क्या आया था इस तरह से, यहाँ पे एक आया था, इस जगह पे एक आएगा म्यू, यहाँ पे एक म्यू आएगा, कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन, उसी की वजह से फ्रिक्शन फोर्स भी आ रहा है। तो दोनों जगह म्यू म्यू आया, यहाँ भी म्यू आया, यहाँ भी म्यू आया। देखो लिखा गया coefficient of friction because ladder touch the floor, और यहाँ पे कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन क्यों आ रहा है, क्योंकि लेडर टच the wall. और नॉर्मल रिएक्शन क्या होता है, लेडर सपोर्ट की वजह से होता है, और लगता है मेरा सरफेस के always normal to the surface, समझ गए। तो ये केस आ जाता। तो इस तरह से इसके बाद आप क्या करोगे, आप सम ऑफ the horizontal निकालोगे, सम ऑफ the vertical निकालोगे, is equal to 0। Sum of the horizontal अगर आपको यहाँ निकालना है तो क्या करोगे, हॉरिजॉन्टल में क्या आ जाएगा, एक तो आपका आ रहा है RB, तो आप लिखोगे RB है ना, RB आया, और क्या आया भाई, और अगर मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ तो कोई चीज आया है क्या, जैसे इसको अगर मैं देख लेता हूँ ये चीज आ रहा है, है ना, एक मेरा ये जा रहा है इस अपोजिट डायरेक्शन में जा रहा है, म्यू आ रहा है तो अपोजिट डायरेक्शन में जा रहा है, ठीक है, ये दो हो गया। तो इसको मैं चाहता तो क्या is equal to करके उधर लिखूंगा, लेकिन और इधर आया, हाँ अगर ये वेट अगर सेंटर में दिया रहता, सेंटर में दिया रहता वेट, तो इसको हम लोग निकाले कैसे थे, इसको निकाले थे W equal to, हाँ एक आ रहा था इधर, L/2 अगर लिए थे या फिर L पूरा ले लेते, चलो L/2 ही लेते, L/2 cos theta, तो ये इस डायरेक्शन में जा रहा था, ठीक है, तो इस डायरेक्शन में जा रहा था तो ऐसा is equal to आ जाएगा ना then, तो is equal to क्या आ जाएगा L/2 of cos theta and plus आ जाएगा आपका म्यू इंटू RA। तो एक पहला क्वेश्चन ये निकल गया। सम ऑफ the vertical, अगर वर्टिकल करेंगे तो वर्टिकल ऊपर डायरेक्शन में जा रहा था म्यू RB, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, और म्यू RA ऊपर जा रहा था, दोनों ऊपर जा रहा था, तो RA क्योंकि ये भी ऊपर जा रहा था वो भी ऊपर जा रहा था, प्लस आ जाएगा म्यू RB, है ना, RB equal to क्या आ जाएगा, नीचे डायरेक्शन में कुछ है, हाँ वेट है आपका W है, देखो W नीचे डायरेक्शन में जा रहा है ना, तो W आ गए एक, और दूसरा अगर मैं बात करूंगा तो एक आपका हम लोग लिए ना हाफ, ये जाएगा इधर जाएगा L/2 sine theta, ये ऊपर डायरेक्शन में जाएगा, तो ऊपर जा रहा तो ऊपर वाले को पॉजिटिव लेके चले हैं ना, तो इसमें भी यहाँ पे भी जुड़ जाएगा L/2 sine theta equal to W, बस ये दो इक्वेशन मिल गया। अब इसके अलावा पहला इससे आपका निकल जाएगा RN RB का इक्वेशन निकल गया, और इसके बाद आपको निकालना मोमेंट, क्या निकालना, मोमेंट निकालना। Moment about point A low, B लो, सी दो, कहीं से भी लो, आप ए के अबाउट ले लो, बी के अबाउट ले लो, सी के अबाउट ले लो। अधिकतर हम लोग ट्राई करते हैं ए या बी के अबाउट, क्योंकि बाकी चीज़ें थोड़ा जीरो हो जाए, है ना, क्योंकि आपको पता है moment equal force into perpendicular direction, तो अगर बी के अबाउट लेते हैं तो फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डायरेक्शन इसी पॉइंट में जीरो हो जाता है, इसीलिए तो बी के अबाउट ले सकते हो, ए के अबाउट अधिकतर लिया जाता है, बी और ए के अबाउट। इसके ऊपर हम लोग न्यूमेरिकल करेंगे, सॉल्व करेंगे, आप बिल्कुल टेंशन ना लो, बहुत आसान लगेगा, लेकिन आप समझ लो इस तरह से करते हैं। जब मैं आपको न्यूमेरिकल बताऊंगा तो आपको और मजा आएगा कि अच्छा अच्छा सर समझ में आ गया। तो इस तरह से क्या करा जाता है, इस क्वेश्चन को डील करा जाता है। अच्छा क्वेश्चन पूछा जाता है इन सभी को, तो इसका भी आपको प्रैक्टिस करके जाना है। आपको देखो ये सभी कंडीशन अच्छा कंडीशन होता है, तो आपको कंडीशन वो करके जाना, और कोई लेंदी नहीं होता, लेंदी होता सॉरी, टफ नहीं होता है। ये सभी जो मैं आपको बताया ना, लेडर वाला बताया अभी आपको, एंड इससे पहले आपको ये वाला बताया, ये टफ नहीं होता है, ये लेंदी होता है, थोड़ा लंबा चलेगा लेकिन इजी होता है, सॉल्यूशन इजी होता है, टफ नहीं होता, बस लंबा ज़्यादा लगेगा, टाइम ज़्यादा लग जाएगा, लेकिन आपको प्रिपरेशन कुछ ना कुछ क्वेश्चन करके जाना है, 4-5 क्वेश्चन करके जाना, ताकि अगर आ जाए तो आप बना लो। हो सकता है बाकी के लिए आपको टाइम ही ना मिले, है ना, टाइम आपके पास है लेकिन आपके बन नहीं रहा, तो इसको बना लो जो बन रहा है, ठीक है। और मैं ऐसा बता दूंगा कि आप लोग कभी भी दिक्कत नहीं होगा, आप एक बार में जो है ना आप कर लोगे, आप एक बार में सॉल्यूशन कर लेंगे। मैं इस तरह से आप लोग को बताऊंगा, तो बिल्कुल आप टेंशन ना लो, हर एक चीज को मैं क्वेश्चन करवा दूंगा, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में हम लोग क्वेश्चन ही डिस्कस करेंगे। इसके बाद जो दो लेक्चर आएगा वो क्वेश्चन के ऊपर आएगा, न्यूमेरिकल के ऊपर आएगा। पहला जो रहेगा वो बेसिक बेसिक क्वेश्चन में क्वेश्चन करवा दूंगा, एंड सेकंड जो आपका न्यूमेरिकल सेशन आएगा उसमें थोड़ा अच्छा लेवल कर दूंगा, then आपका फ्रिक्शन कंप्लीट हो जाएगा। चलिए डियर स्टूडेंट, मिलते हैं उन्होंने नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए good bye and God bless you all. Thank you so much for watching.